अध्याय इकतालीस, शक्तिशाली और प्रभुत्वशाली क्यों ये चेन लड़ना जारी रखेगा। ये चेन को फिर से युद्ध के लिए तैयार देखकर नीचे आश्चर्य की लहरें आश्चर्य से भरी थीं। क्रोध कैद है और निश्चित रूप से पराजित होगा। लगता है आप संघर्ष कर रहे हैं। ये सब व्यर्थ है। मैं देखता हूँ कि तुम इसे कितनी देर तक रोक कर रख सकते हो। मंच पर क्यू ई हाउ जंगली हो गए और वॉली ने एक तेज तलवार तोड़ दी। ये चेन पहले ही पीछे हट गया था। जब वह पीछे हट गया तो उसने तियानजियान एपी को बाहर निकाला जिसे युद्ध मंच में डाला गया था। पाउंड क्यू ई हाउ की तलवार क्यू ई ने आकाश को फाड़ दिया और चमक उठी। शरीर की कोई वास्तविक सुरक्षा न होने के कारण झटके से ये चेन की बाहों में चोट लगी, फिर मीठा गला और थूक से खून निकला। मरना। क्यू ई हाओ का शरीर उड़ रहा था और पलक झपकते ही एक तलवार फिर से हवा में घुस गई। हैरानी की बात यह है कि ये चेन शर्माए नहीं। उड़ा दिया। खून फिर बिखरा और ये चेन के शरीर में छेद हो गया। और इसी क्षण उसने एक बार फिर मांस और रक्त को मारने वाली तलवार पकड़ ली और उसकी दाहिनी मुट्ठी फिर से उठ गई। केवल इस बार क्यूई हाओ ने अच्छी तैयारी की थी, उसने धीरे से अपनी हथेली उठाए और ये चेन की मुट्ठी पकड़ ली। ये चेन, जो वास्तव में कैद था, उसकी नज़र में हमले की कोई शक्ति नहीं थी। ये बहुत कमज़ोर है। क्यू ई हाओ मुस्कुराए और ये चेन ने हथेली हिलाई और पीछे हट गए। क्या आप इस बार भी मर चुके हैं? जेन ये चेन से पीछे हट गया और क्यू ई हाओ अपनी तारांकन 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 तलवार से मारने वाला था। हालाँकि जैसे ही उसने एक कदम उठाया, उसकी अभिव्यक्ति अचानक बदल गई। यह उसने स्पष्ट रूप से महसूस किया कि उसके शरीर में एक शक्तिशाली शक्ति फूट पड़ी है, जिसने उसे कसकर कैद कर लिया है। वह कैसे संभव है? वह उस स्वर्गीय आकर्षण को देखता रहा जो अविश्वास के साथ उसके शरीर में प्रवेश करेगा। ये चेन के पास भी तियानलिंग अभिशाप है। तियानलिंग अभिशाप बेहद कीमती है। क्या वह इसे संभाल सकता है? ये खत्म हो गया है, क्यू ई हाओ भी तियानलिंग अभिशाप की चपेट में आ गया है। ये खूबसूरत है। जियोंगेर कराहने के अलावा कुछ नहीं कर सका और उत्तेजित छोटी मांस की मुट्ठी कसकर भींच ली। वह तियानलिंग श्राप कहाँ से आया? सु जिन्यू भयभीत था और ज़ाहिर तौर पर ये चेन के पास तियानलिंग अभिशाप भी था, जो पूरी तरह से उसकी अपेक्षाओं से अधिक था। यह असंभव है। क्यू ई हाओ मंच पर गरजे। मैंने कहा, कोई नहीं जानता कि कौन पैदा हुआ और कौन मरा। कुछ मीटर की दूरी पर ये चेनइन खड़े हुए और क्यू ई हाओ को व्यंग्य से देखा। आपको तियानलिंग श्राप कैसे मिल सकता है? ये चेन को देखते हुए क्यू ई हाओ की आँखें खून से लाल हो गईं। क्या यह महत्वपूर्ण है? ये चेन ने धीरे से उपहास किया, महत्वपूर्ण बात यह है कि यह अभी आप ही है ना, आप क्रोधित नहीं है। मैं क्रोधित नहीं हूँ, असली लड़ाई अभी शुरू हुई है। ये सुनकर क्यू ई हाओ अवचेतन रूप से पीछे हट गया। हाँ, वह क्रोधित नहीं था। तो क्या वह अभी भी ये चेन का प्रतिद्वंद्वी है? ये चेन की हावी हाथापाई की लड़ाई के बारे में सोचते हुए क्यू ई हाओ की आँखों में अभी भी घबराहट है। उसने हाल के वर्षों में क्यू ई पर बहुत अधिक भरोसा किया है।
उसने सबसे बुनियादी लड़ाई रणनीति का अभ्यास किया है। क्यूई के बिना उसका प्रतिद्वंद्वी कहाँ है? युद्ध। ये चेन ज़ोर से चिल्लाया, बाहर आया और एक प्रक्षेप्य की तरह गोली मार दी। देखकर ये क्यू ई हाओ जल्दी से पीछे हट गया। क्या आप बच सकते हैं? ठंडी आवाज़ ने हवा का पीछा किया, ये चेन ने पहले ही उसे मार डाला था और उसने अपनी मुट्ठी घुमा ली। मानव शरीर की प्रवृत्ति क्यू ई हाओ को अवरुद्ध करने की अनुमति देती है। हालाँकि वह फिर से ये चेन की भीषण लड़ाई के दमन से बच नहीं सका। क्या इससे उसके कराहने में मदद नहीं मिलती है? हालाँकि जब ये चेन ने अपनी शक्तिशाली आवाज़ में शक्ति प्रदर्शित की तो रेन यानफेंग का एक सफ़ेद वस्त्रधारी शिष्य अचानक मंच पर आ गया। सफ़ेद लबादे वाला शिष्य ऊँचा नहीं है, लेकिन उसके पास एक अच्छी योजना है, ये जानते हुए कि ये चेन वास्तव में इस समय कैद है और उसकी ताकत बहुत कम हो गई है। वह इस अवसर का उपयोग ये चेन को नष्ट करने के लिए करना चाहता है। मृत सफ़ेद कपड़ों में चेले गंभीर लग रहे थे और उन्हें हथेली से चलाया जा रहा था, उन्होंने कभी कुछ भी पीछे नहीं छोड़ा। चार लड़के, क्या तुम इसके लायक हो? ठंडी आह के साथ ये चेन ने क्यूई हाओजो को बाहर धकेल दिया, फिर अचानक पलटा, एक बंदर कूद गया और सफ़ेद शिष्य की शक्ति से बच गया। सफ़ेद रंग के एक शिष्य द्वारा चलाई गई छड़ी। यह नीचे के शिष्य कुछ देर के लिए अचंभित रह गए। भले ही उन्हें कैद कर लिया गया हो, ये चेन अभी भी जंगली और असामान्य था। क्या सदमे में ये चेन ने पहले ही सफ़ेद कपड़े पहने शिष्य का एक पैर खींच लिया था और उसे युद्ध मंच पर जोरदार पटक दिया था। ये चेन का दिमाग, जिस क्षण क्यूई को कैद किया गया था, वह रेन यानफेंग के शिष्यों से एक आश्चर्यजनक हमला करने की उम्मीद कर रहा था। सौभाग्य से यान फैंग शिष्य जो इस बार फैंग युनताई की मदद के लिए आए थे, सुजिन्यू को छोड़कर निनकी का नौवां वज़न था और उनमें से अधिकांश का वज़न पाँच से कम था, जो पूरी तरह से उस सीमा के भीतर है जिसे ये चेन संभाल सकते हैं। पतला ऊँट घोड़े से बड़ा होता है। ये चेन इसी समूह के लोगों में से हैं। हालाँकि वह वास्तव में एक कैदी है, उसकी लड़ने की क्षमता अभी भी कायम है और उसके प्रभावशाली शरीर के कारण हर कोई उसे नीची नज़र से नहीं देख सकता। आखिरकार पशिष्य क्यों ही हाव नहीं है। क्या एक और चीख थी। सफ़ेद कपड़े पहने शिष्य को युद्ध मंच पर ये चेन द्वारा फिर से मारा गया। शरीर के सभी आंतरिक अंग और आंतरिक अंग विस्थापित हो गए, जिससे कि ठोस युद्ध मंच एक मानव आकृति में टूट गया। कोई गुस्सा नहीं है, साथ आओ। ज़ोर से चिल्लाने के साथ नीचे रेन यांगफे के शिष्य सु जिन्यू को छोड़कर युद्ध के मैदान में भाग गए। मेरा चरवाहा। मंच पर मौजूद भालू ने उसे तुरंत देखा और क्रोधित हो गया। वह अपनी गदा छोड़कर मंच की ओर दौड़ा। उसने बस अपने पैर उठाए और जानबूझकर उसे पीछे ले लिया, क्योंकि युद्ध मंच पर यह चेन शक्ति से लड़ रही है। उसने श्वेत मूर्छित शिष्य के एक पैर को हथियार के रूप में प्रयोग करते हुए एक हाथ से पकड़ लिया और ज़ोर से धड़काया।
जिसने भी आगे आए यांगफेंग शिष्य को अस्वीकार कर दिया, वह देश से बाहर भाग गया। घटनास्थल पर ऐसा नज़ारा सामने आया है। रेन यानफेंग के शिष्य रेत की बोरियों की तरह मंच से उड़ गए। बहुत खूब, जियोंगेर चिल्लाया। यह बहुत कठोर है। आसपास के शिष्यों ने अनजाने में गटक लिया। क्या बाद की दहाड़ के साथ यांग फैंग के एक शिष्य को ये चेन ने मौके पर ही डैनतियान से बाहर निकाल दिया। ये चेन मंच के नीचे सुजिन्यू ने सख्ती से कहा, क्या आप जीलुतान के पापों से नहीं डरते हैं यदि आप उन्हीं शिष्यों को चोट पहुंचाते हैं? वही शिष्यों को चुप कराओ। ये चेन खून से लथपथ था, उसकी आँखें लाल थीं और वह शराब पीते समय सुजिन्यू को घूर रहा था। एक दूसरे के खिलाफ लड़ना, लड़ाई के दोनों पक्षों को छोड़कर कोई तीसरा व्यक्ति शामिल नहीं है। ये दरवाजे का एक ऐतिहासिक नियम है। मैंने उन्हें मौके पर ही मार डाला और ऑर्डर चर्च को मेरे पाप पर शासन करने का कोई अधिकार नहीं है। आप को फिर से डांटा गया, सू जिन्यू का चेहरा लाल हो गया। यह आपका आदमी है, यांग फैंग, जो सबसे पहले दरवाजे के नियमों का उल्लंघन करता है, और वह मुझे दोष नहीं दे सकता। ये चेन की आवाज़ कांप रही थी, बेहद ठंडी। कहा, ये चेन अचानक घूम गया, और क्यू ई हाओ, जो अभी अभी ऊपर चढ़ा था, एक हथेली से स्तब्ध रह गया। ये देखकर सु जिन्यू की आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी, और वह मंच की ओर भागने वाली थी। मुकदमा शिन्यू सही है। मैं तुम्हें आज्ञाकारी होने की सलाह देता हूँ, अन्यथा हवा का तीर किसी को नहीं पहचान पाएगा। जियोंगेर की आवाज़ गूंजी। थिडोरा में गदा का स्थान लंबे धनुष ने ले लिया है। इस समय धनुष पूर्णिमा की तरह है और एक भयानक क्यूई तीर है जो चिल्लाता है। जैसे ही सुजिन्यू ने कार्यभार संभालने की हिम्मत की, ये क्यूई तीर होगा शिकार करने का भी प्राइम टाइम। ये देखने के बाद सुजिन्यू ने क्यूई तीर से ठंडी हवा को महसूस करते हुए एक पल के लिए घूर कर देखा। उसने निश्चय किया कि यदि उसने जल्दबाजी की तो उसे तीर से घायल कर दिया जाएगा। अपने दिल में इस तरह सोचते हुए उसने एक गहरी सांस ली और वही कदम उठाए जो उसने अभी उठाए थे। ये सही है। जियोंगेर ने व्यंग्य किया और फिर नीचे के शिष्यों पर नजर डालना नहीं भूला और डांटा, मैं किसी को निशाना नहीं बनाना चाहता, मैं ईमानदार हूं, अन्यथा मुझे क्रूर होने के लिए दोषी मत ठहराओ। जैसे ही यह टिप्पणी सामने आई, जो शिष्य आगे बढ़ने को उत्सुक थे वे सभी क्रोधित हो गए और जल्दबाजी करने का साहस नहीं किया। घटनास्थल पर ये चेन ने पहले ही क्यू ई हाओ के भंडारण बैग एकत्र कर लिए थे और फिर हर जगह तलाशी ली, लेकिन न सभी मूल्यवान खजाने उससे छीन लिए गए। उसने अभी भी क्यू ई हाओ के लिए थोड़ा सा चेहरा छोड़ा है, अन्यथा अपने पिछले स्वभाव से क्यू ई हाओ निश्चित रूप से उसके पूरे शरीर को मिटा देगा। ऐसा करने के बाद ये चेन्यू मंच से उतर गए और बाहर चले गए। सु जिन्यू के पास से गुजरते हुए ये चेन ने उसके जमे हुए गाल पर नजर डाली और उपहास किया, सिस्टर सु, आप प्रयास को काले और सफेद रंग में नहीं छिपा रही हैं। मुझे अपने भाई पर शर्म आती है। आप। सु जिन्यू बस कुछ कहना चाहती थी, लेकिन ये चेन जा चुकी थी। सामने और दोनों ओर के शिष्यों ने ये चेन के लिए रास्ता बनाने के लिए मौन सहमति दी।
आज की लड़ाई चरमोत्कर्ष समाप्त हो गया है और चौंकाने वाली बात यह है कि मानव क्षेत्र में क्यू ई हाओ एक मज़बूत ताकत से हार गया था। यहाँ तक कि यांग फैन के शिष्य भी जो मदद के लिए आए थे, सु जिन्यू को छोड़कर सभी लेटे हुए थे। आज के बाद मुझे डर है कि कोई भी ये चेन को हठपूर्वक शिष्य बनाने की हिम्मत नहीं करेगा। जाना। ये चेन के चले जाने के बाद जियोंगेर ने भी सभी दांव लगाए, अपने बट को थपथपाया और गायब हो गया। उनके जाने के बाद वे शिष्यहीन शिष्य स्वप्न की भांति जाग उठे, हमेशा कुछ कम महसूस करते थे। क्या जल्द ही फेंगयुनताई ने भूतों के रोने की आवाज सुनी। लाओ तजू का आत्मा पत्थर, ये सब मेरी संपत्ति है। दस साल की कड़ी मेहनत मुक्ति की ओर लौटने से एक साल पहले। अध्याय बयालीस, फेंगयुनताई की लड़ाई में छाया हजार गति, ये चेन दरवाजे के बाहर प्रसिद्ध हो गई। निनकिजिंग में एक इंटर्नशिप छात्र ने जनवरी में लगातार तीन शीर्ष छात्रों को खो दिया, जिसमें एक व्यक्ति का क्षेत्र भी शामिल था, जो एक लंबे समय तक चलने वाली किंवदंती बन जाएगी। रात में तियान्यांग चोटी झोंग लाओदाओ ने अपने दिल को कसकर पकड़ रखा था और उसके पास एक प्रतिभाशाली शिष्य की कमी थी, जिससे उसे दुख हुआ। तुम्हारा दिल। डीएन शिखर जी होन के मुंह से व्यंग्य निकला। क्विंग यांग लाओए, मेरे डी यांगफेंग की तुलना में आपका यांगफेंग और भी अधिक हो गया है। यांग फैंग लोग क्यू ई हाओ जाग गया और पागल कुत्ते की तरह गुर्राने लगा, मारो मारो, मैं उसे मारना चाहता हूँ। शोर। किंगयांग का असली आदमी चिल्लाया, उसका चेहरा नीला था और वह उदास और डरावना था। मैं किसी भी कंडेंसेट को हरा नहीं सकता, मैं वास्तव में आपको कुछ भी नहीं सिखाता। मास्टर, ये ये चेन है जो बहुत दुष्ट है, सु जिन्यू ने गुस्से में कहा। और मत कहो, अगले महीने तुम सब शांत पहाड़ में होगे, दरवाजे के बाहर तुम मेरी शर्म को रोक सकते हो। छोटी आत्मा का बगीचा। ये चेन छह घंटे से अधिक समय से बाहर काम कर रहे हैं। इस द्वंद्व में वह आसानी से घायल नहीं हुआ था और उसका शरीर घावों से भरा था, विशेषकर बाएं कंधे और दाहिनी छाती पर दो खून के छेद। हालांकि ये चोटें कमांड हॉल में आग की सीटी की तुलना में कुछ भी नहीं है। बंजर शोधन शरीर के अल्प संचालन से उसके घाव बहुत जल्दी ठीक हो गए। जब वह दरवाजे से बाहर निकला तो वह पहले से ही जीवित और स्वस्थ था। मैं लटका। जैसे ही वह दरवाजे से बाहर निकला, ये चेन ने एक कर्कश आवाज सुनी। ये चेन ने पाया कि जियाओलिंग गार्डन में बेबी टाइगर और झांग फैंगियन के अलावा वसा का ढेर भी था। अरे नहीं, यह एक व्यक्ति होना चाहिए। कहने की जरूरत नहीं है कि यह व्यक्ति जियोंगेर है। क्या आपका बच्चा एक जानवर है? जियोंगेर ने दौड़कर ये चेन के शरीर का निरीक्षण किया और पाया कि कोई घाव नहीं था और वह सदमे से स्तब्ध रह गया। यहाँ ये चेन ने अपनी हथेली बढ़ा दी। चिंता मत करो, तुम इसके बिना नहीं रह सकते। जियोंगेर ने ये चेन को एक खाली नजर दी, ये जानते हुए कि ये चेन उस स्पिरिट स्टोन की तलाश में था जिसे उसने जीता था। इस बार आखिरकार यह कोई छोटी संख्या नहीं है, जियोंगेर इसे पूरा नहीं निगल पाएगी।
इसका एक हिस्सा ये चेन का योगदान है। पुराने नियम, पाँच या पाँच मिनट, एक चालीस हज़ार। जियोंगेर ने ये चेन को एक स्टोरेज बैग सौंपा। भंडारण बैग उठाने के बाद ये चेन ने अंदर देखा, बिल्कुल चालीस हज़ार से अधिक नहीं, और उसे अपनी बाहों में रख लिया। टकराव के इस समय ने वास्तव में उसे एक भाग्य, चालीस हज़ार आत्माएँ अर्जित की और हेंग योयजोव के शिष्यों के बीच वह निश्चित रूप से अमीर लोगों की सूची में हो सकता है। बगल में जियोंगेर आगे बढ़ा, जाहिरा तौर पर जाने का इरादा नहीं था और फुसफुसाया, लड़के, क्या तुम कभी नीदरलैंड के काले बाज़ार में गए हो? नहीं, ये चेन ने धीरे से सिर हिलाया। क्या तुम मेरे साथ वहाँ चलना चाहोगी? जियोंगेर ने भौहें चढ़ा ली और ये चेन की ओर देखा। कुछ ही दिनों में नौवें ब्लैक मार्केट की त्रैवार्षिक नीलामी शुरू होगी। मैंने सुना है कि वहाँ कई खजाने नीलाम किए जाएँगे। बोलते हुए चाचा ने भी अपनी गदा निकाली और कहा, देखा। नहीं, ये गदा पिछली यूडू ब्लैक मार्केट नीलामी से ली गई है, हर तीन साल में एक बार। यदि आप इसे चूक जाते हैं तो तीन साल फिर से प्रतीक्षा करें। पर मैं क्यों सुनता हूँ कि देश शांत नहीं है? ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ। धन के लिए प्रार्थना। जियोंगेर ने जल्दी से कहा। इसके अलावा नीलामी के दौरान हत्या निषिद्ध है। बस जाओ और देखो। यदि आप इसे पूरा नहीं कर सकते तो चले जाओ। कैसा रहेगा? जियोंगेर के शब्दों को सुनकर ये चेन ने फिर से उसकी ठुड्डी को छुआ, जाओ और देखो। ठीक है, बस इतना ही। मैं फिर से कुछ स्नो मैग्नोलिया फूल लेने जा रहा हूँ। मैं तुम्हें कल पुरानी जगह पर मिलूँगा। जियोंगेर उछला, अपने तारांकन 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 को थपथपाया और लिटिल स्पिरिट गार्डन से बाहर भाग गया। जियोंगेर के चले जाने के बाद ये चेन ने खुद को फिर से घर में बंद कर लिया। सबसे पहले उसने स्वर्ग और पृथ्वी को निगलने के लिए जिजिन लौकी को बिस्तर के बगल में रखा और फिर क्यू ई हा का भंडारण बैग निकाला। स्टोरेज बैग खोलते हुए राव ये चेन की निरंतर ताकत थे और फुसफुसाए बिना नहीं रह सके। क्यू ई हाओ कोई युवा प्रतिभा नहीं है जो परिवार को आगे बढ़ाती है। उसे परिवार से बहुत उम्मीदें हैं और असली क्विनयांग लोगों द्वारा उसकी खेती की जाती है। इस भंडारण बैग में मौजूद खजाने कोई सामान्य धन नहीं है। सबसे पहले, भंडारण बैग में केवल तीस हज़ार स्पिरिट पत्थर हैं। दूसरा, भंडारण बैगों में सभी प्रकार के मानसिक तरल पदार्थ होते हैं। पोषण संबंधी मेरिडियन, दीर्घायु मेरिडियन और शारीरिक क्षमता मेरिडियन है। वे सचमुच अमीर हैं। इसके अलावा, भंडारण बैग में कई आध्यात्मिक जड़ी बूटियाँ और वस्तुएँ हैं। उनमें से कई को पहले कभी नहीं देखा गया है। वे निश्चित रूप से अनमोल हैं। जहाँ तक वस्तुओं की बात है, वे सभी अच्छी गुणवत्ता की हैं और कुछ तो सीटी बजाने के बराबर भी हैं। चिक्सियाओ तलवार। अंत में, भंडारण बैग में केवल एक टूटा हुआ कछुए का खोल था। ये कछुआ, मोमबत्ती की रोशनी में ये चेन ने ध्यान से अपने हाथ में कछुए के खोल को देखा। कछुए के खोल की सतह चिकनी होती है और आकार केवल एक थप्पड़ के बराबर होता है।
इस पर कुछ अस्पष्ट रून्स दिखाई दे रहे हैं। पूरे शरीर में अभी भी एक अवर्णनीय अनुभूति होती है, जैसे प्राचीन वातावरण का उलटफेर। ये वह प्राचीन भावना थी जिसने ये चेन को आकर्षित किया। गुंजन, लेकिन जैसे ही ये चेन गुप्त रूप से सोच रही थी, बिस्तर के बगल में बैंगनी सोने की लौकी कांपने लगी। ये चे से पहले जवाब में प्राचीन कछुए के खोल को उसने चूस लिया, सुनहरे लौकी के मुँह का भंवर फैल गया और कछुए के खोल को सीधे निगल लिया गया। आपकी क्या स्थिति है? ये चेन ने जल्दी से जिजन स्मॉल लौकी को पकड़ लिया और अंदर देखा। ये चेन को ये जानकर आश्चर्य हुआ कि जिजिन लौकी द्वारा निगलने के बाद कछुए का खोल एक अजीब बल से लौकी में पिघल गया और अंत में एक सांस में बदल गया। इस दृश्य ने ये चेन को स्तब्ध कर दिया। अचानक बैंगनी सोने की लौकी फिर से हिल गई और कछुए के खोल में बदल गई गैस उसके मस्तिष्क से बाहर निकली और बिना किसी पूर्वाग्रह के ये चेन की आँखों में डाल दी गई। बहुत खूब। ये चेन को केवल उसकी काली आँखें और उसका सिर गरजता हुआ महसूस हुआ। मुझे नहीं पता कि ये चेन ने सिर हिलाया और अपनी आँखें खोलने में कितनी देर की। हालाँकि उसकी आँखें अजीब हो गईं, अगर आप ध्यान से देखें तो उसकी आँखों में छोटे छोटे शब्दों की रेखाएँ देखी जा सकती हैं। एक हज़ार मंत्रों की छाया। गति अनंत है, छाया जैसी है, अनंत है, कल्पना है। ये चेन के बड़बड़ाने के साथ उसने फिर से अपनी आँखें बंद कर ली और एक अद्भुत स्थिति में आ गया। कमरे में सन्नाटा था, केवल टिमटिमाती मोमबत्ती की रोशनी थी। मुझे नहीं पता कि कब ये चेन ज़मीन पर खड़ा हो गया और धीरे से एक कदम उठाया। हालाँकि यह चरण सामान्य है, अंत में कुछ और भी है। बाहर निकलने के बाद ये चेन नहीं रुका। वह एक नींद में सोने वाले व्यक्ति की तरह था, धीमी गति से लगातार घर के चक्कर लगा रहा था, कभी आगे बढ़ रहा था, कभी बेवजह पीछे झुक रहा था। मुझे नहीं पता कि कितनी देर तक उसके पैरों के नीचे हवा का तेज प्रवाह था और उसकी चलने की गति उसी हिसाब से तेज हो गई थी और उसके पीछे अभी भी एक दर्रा था। समय अनायास ही उड़ गया। ये चेन रात में कमरे से बाहर चली गई। जब भोर हुई तो अचानक दरवाज़ा खुलते ही ये चेन बाहर आ गई, बगीचे में लापरवाही से टहलती हुई, कभी कभी जुआनवू धोलू की तरह स्थिर कदमों से, कभी कभी हवा की तरह आती और जाती रहती थी। उनके हर कदम में एक अवर्णनीय आत्मा है और शरीर का रहस्य लोगों को समझने में असमर्थ बनाता है। गति बहुत तेज है और लोगों को गति बनाए रखने में असमर्थ बनाती है। मुझे नहीं पता कि ये चेन कब रुका, उसकी आँखें धीरे धीरे खुली, लेकिन उसकी आँखें परमानंद से चमक उठी। वादे की गति छाया की तरह है, अनंत अनंत है, कल्पना काल्पनिक है, ठीक है, एक अच्छी गति और जादू है। अध्याय तैतालीस, तीन हिंदू आकर्षण एक सांस लेते हुए, ये चेन घर वापस भाग गया। जब वह बिस्तर पर वापस आया तो ये चेन ने बैंगनी सोने की लौकी को अपनी बाहों में ले लिया और ये बार बार हटाया गया। पिताजी, क्या बच्चा है? ये चेन ने मुस्कुराते हुए अपना मुँह बंद कर लिया और चुपके से कहा कि उस दिन उसके एक हज़ार से अधिक स्पिरिट स्टोन फूल वास्तव में इसके लायक थे।
उन्होंने महसूस किया कि प्राचीन कछुए के खोल में शॉयन कियानहुआन के शरीर का रहस्यमय जादू है, जिसे जिजिन लौकी ने पकड़ लिया है, इसलिए कछुए के खोल को इसमें निगल लिया गया है और रहस्य को परिष्कृत किया गया है। आप क्या बकवास कर रहे हैं? आपके पास अभी भी यह क्षमता है। छोटी जिजिन लौकी को पकड़े हुए, ये चेन इसे और अधिक पसंद करने लगती है और अधिक खुशी से सोचती है। बैंगनी सोने की लौकी न केवल आकाश और पृथ्वी को आभा तरल में निगल सकती है, बल्कि अज्ञात में छिपे रहस्य को भी पकड़ सकती है, जिससे ये चेन को इस बैंगनी सोने की लौकी की अद्भुत उत्पत्ति का और भी अधिक एहसास हुआ। मुझे कैसा महसूस हो रहा है कि मैं भाग्य कमा रहा हूँ। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ, मेरी सच्ची आग बच्चे को महसूस कर सकती है, और यह बैंगनी सोने की लौकी बच्चे में छिपे रहस्य को पकड़ सकती है, यह उसे भेजने वाली है। अपने दिल में इस बारे में सोचते हुए, ये चेन ने स्टोरेज बैग से एक असामान्य दिखने वाला सोल बीड निकाला और फिर उसे बैंगनी सोने के लौकी में डाल दिया, ये देखने के लिए कि क्या बैंगनी सोने के लौकी को सोल मोतियों में से कुछ मिल सकता है। गुंजन। अचानक एक स्पिरिट बीड से भरकर बैंगनी सोने की लौकी ने गुनगुनाया और उसे वहीं उगल दिया। यह एक साधारण स्पिरिट बीड जैसा दिखता है। ये चेन कराह उठी, फिर एक छोटा खंजर निकाला और छोटी लौकी में डाल दिया। पहली बार उसने इसे वहीं उगल दिया। इनमें से कोई नहीं। छोटे खंजर को उठाने के बाद ये चेन ने एक एक करके वस्तुओं को बाहर निकाला, या तो सोल जेड या सोल टूल, और एक एक करके प्रयास किया। अंत में ये चेन ने उसमें चमकती हुई जेड की एक छोटी बोतल भर दी। क्लिक करें। अचानक बैंगनी सोने की लौकी ने छोटी जेड बोतल को सीधे उड़ती हुई राख में दबा दिया और फिर सीधे राख का छिड़काव किया। ये चेन अचानक लड़खड़ा गई। गुंजन। पागोर जिजिन हिंसक रूप से कांप गया, मानो फिर से विरोध कर रहा हो, मानो कह रहा हो, तुम बकवास करते हो, एक और कोशिश करो। ये देखकर ये चेन कांपने से खुद को नहीं रोक सकी। वह इसे स्पष्ट रूप से देख सकता है। पागोर जिजिन में बच्चे के रहस्य को पकड़ने की क्षमता है, लेकिन केवल वे चीजें जिन्हें वह सक्रिय रूप से निगलता है, ठीक उन बेकार चीजों की तरह जो सफेद चीजों में भरी होती हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी देखा कि छोटी जिजिन लौकी आध्यात्मिक है। उसे यकीन था कि अगर मेस में और सामान नहीं होगा तो उसकी जगह एक छोटी लौकी से उसे कुचल दिया जाएगा। छोटी सी बात, जेओ खराब मूड। हालांकि ये चेन ने उसे डांटा, लेकिन उसने छोटी लौकी को अपनी बाहों में ले लिया। यह एक खजाना है। एक साधारण नाश्ते के बाद ये चेन ने जल्दी से जियाओलिंग युआन को छोड़ दिया। जब दोनों होशान की गुफा में पहुंचे तो जियोंग एर सो रहा था और फर्श पर गिरा हुआ था, पूरी बड़ी आकृति, पूरा शरीर वसा से भरा हुआ था, एक कुदाल था। के के ये चेन को खांसी हुई और जियोंग एर ने बिल्कुल भी जवाब नहीं दिया। ये देखकर ये चेन ऊपर चली गई और उसे लात मारी। मोटा छोटा आदमी, उठो और काम करो। पहली बार चाचा अभी भी जाग रहे थे। हो, ये चेन फुसफुसाए, वो महिला नग्न क्यों है? जैसे ही शब्द निकले, दोनों सो रहे जियोंगेर, एक आत्मा बाहर कूद गई। कहा?
कहा, ये चाल वास्तव में काम करती है। ये चेन ने अर्थपूर्ण ढंग से कहा, तुम बकवास कर रहे हो। ये जा नते हुए कि वह खेल रहा था, जियोंगेर ने ये चेन को कठोर शाप के साथ देखा। इस बकवास को ठीक मत करो, जल्दी करो, स्पिरिट घास यहाँ नहीं है, हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है। मैं काम करता हूँ, आप निश्चिंत हो सकते हैं। जियोंगेर ने अपनी क्रॉच को जगह में फैलाया और फिर एक भंडारण बैग निकाला। लाओ तजू ने इसे पाने के लिए नौ मवेशियों और दो बाघों को लिया। कट। ये चेन असहमत थे, लेकिन जब उन्होंने खोला तो ये चेन सहमत नहीं थे। भंडारण बैग वह मौके पर ही दंग रह गया। अंदर स्प्रिट जड़ी बूटी की संख्या पिछली बार की तुलना में तीन गुना अधिक थी। आपका बच्चा निर्दयी है। ये चेन ने आह भरी और जियोंगेरी की ओर देखा, आप इतना लेते हैं, आपके बूढ़े चाचा सहमत हैं। सहमत नहीं, फिर आपको ये कैसे मिला? मैंने अपनी चाची को ढूंढ लिया। जियोंगेर ने अपनी नाक पर चुटकी ली और उनके भोजन में कुछ जोड़ा। कुछ जोड़ने के लिए ये चेन ने भौं उठाए। क्या बबूल घुल जाता है? जैसे ही जैसे ही यह बयान दिया गया, राव ये चेन की निरंतर ताकत थे और वह अपने मुँह के कोनों को मुड़ने से खुद को नहीं रोक सके। उसे जियोंगेर को अंगूठा दिखाना पड़ा। न्यूटी। एक एपिसोड बीता और दोनों फिर से शुरू हो गए। ये चेन अभी भी रिफाइनिंग के प्रभारी हैं, जबकि जियोंगेर हत्या में व्यस्त हैं। जल्द ही गुफा से ताज़ा औषधीय सुगंध आने लगी। ये चेन ने स्वाभाविक रूप से इन मज़बूत औषधीय सुगंधों को नहीं छोड़ा। जैसे ही उसने आयताकार जेड जूस को संसाधित करना शुरू किया, उसने छोटी जिजिन लौकी को बाहर निकाला। ये बच्चा कैसा तारांकन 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 है और वह अपनी ही आभा को निगल सकता है। जियोंगेर जमीन पर बैठ गया, उसकी दोनों आँखें धीरे धीरे घूम गईं। देखो मत, आओ और मदद करो। क्योंकि जेड जूस को परिष्कृत करने की ये चेन की विधि अधिक से अधिक कुशल होती जा रही थी, इस बार जेड जूस को पिछली बार की तुलना में तीन गुना अधिक परिष्कृत किया गया और इसमें केवल उन दोनों की आवश्यकता थी। छह दिन। रात को वे दोनों मरे हुए सुअरों की भांति भूमि पर पड़े रहते थे। छह दिनों के पागलपन भरे शोधन के बाद दोनों बहुत थक गए थे। कल निकल रहे हैं, कुछ उपयोगी पाने के लिए पहले से वानबाओ मंडप में जाएँ, समझे। जियोंगेर ने अपने स्टोरेज बैग में यूलिंग लिक्विड की एक बोतल भरते हुए ये चेन को ऑर्डर दिया। उपयोगी सामान। ये चेन उसकी ओर देखने से खुद को नहीं रोक सकी और अस्थायी रूप से पूछा, तुम्हारा मतलब है? स्वर्गीय जादू, स्वर्गीय जादू और स्वर्गीय जादू। ये नाम सुनते ही ये चेन की आँखें चमक उठी। हेंग यूयजोव के तीन मुख्य आकर्षण, तियानलिंग आकर्षण, तियानेक्सिंग आकर्षण और तियानलेई आकर्षण। तियानलिंग का अभिशाप मुख्य मुहर है, जो भिक्षु के क्रोध को थोड़े समय के लिए कैद कर सकता है। तियानेक्सिंग अभिशाप बच जाता है, जो उपयोगकर्ता की गति को तुरंत बढ़ा सकता है। तियान लेई ने मुख्य हमले को शाप दिया, शक्ति बहुत मज़बूत है, विस्फोट पर्वतों की शक्ति है।
हेंग यूजोंग के तीन मुख्य आकर्षणों के अपने फायदे हैं और एक दूसरे के पूरक हैं। अप्रत्याशित लाभ होगा। इनकी कीमत भी हैरान करने वाली है। वानबाओ मंडप भी इन तीन सुंदरियों को बेचता है। ये चेन ने जियोंगेर की ओर देखते हुए पूछा। निश्चित रूप से बिक्री के लिए। तियानलिंग ने दस हजार स्पिरिट पत्थरों को श्राप दिया, तियानजिंग ने तीस हजार स्पिरिट पत्थरों को श्राप दिया। जहां तक वज्र श्राप की बात है, नब्बे हजार स्पिरिट पत्थरों की आवश्यकता है, लेकिन आज वज्र श्राप बहुत शक्तिशाली है और हेंगयुएजोग में इसकी मनाही है। लेकिन यह बाहर काम करता है। मेरी माँ आज्ञाकारी है, इसे कौन सहन कर सकता है? ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन चुपचाप इसे निगल लिया। हेंगयू जोवाईमैन में झुके हुए बाघ और छुपे हुए ड्रैगन असंख्य हैं और उनमें से कई खेती करने वाले परिवार से हैं। वे अमीर हैं। यहाँ तक कि ये चेन ने भी इसके बारे में सोचा। कल ही उन्होंने क्यूई हाओ के भंडारण बैग में तीस हजार स्पिरिट पत्थर भी खोजे। परिवार के अन्य शिष्य जो पहाड़ों और पानी के संपर्क में नहीं आते, उन्हें तेल से भरपूर होना चाहिए। हालांकि ये मंत्र महंगे हैं, लेकिन ये बहुत व्यावहारिक हैं। जियोंगेर ने कहा, बाहर जाना जरूरी है। महत्वपूर्ण क्षण मेरी जान बचाने का है। मुझे स्पिरिट स्टोन से ज्यादा अपनी जिंदगी की परवाह है। ये सच है। ये चेन जियोंगेर के दृष्टिकोण से सहमत थे। चाहे उसके पास कितने भी स्पिरिट स्टोन हो, उसका जीवन चला गया। नीदरलैंड ब्लैक मार्केट में जाने से पहले ही उन्होंने गुप्त रूप से फिर से वानबाओ पवेलियन जाने का फैसला कर लिया था। वह स्काई थंडर कज और सभी डी के अभिशाप को सहन नहीं कर सका। वाई स्काई स्पिरिट कज और स्काई मूवमेंट कज अभी भी ठीक रहेंगे। रात में दोनों होशान से चले गए। जियोंग एयर लिनकाओ गार्डन गए और ये चेन वानबाओ पवेलियन गए। अध्याय चौवालीस, अदरक पुराना और मसालेदार है। रात का आकाश गहरा है, टूटे हुए बादल धूल की तरह हैं। ये चेन वानबाओ मंडप में वापस आए और पाया कि हाइजेंग अकेले क्वेर गुनगुना रहा था और छोटी शराब पी रहा था। नहीं, कोई सचमुच आधी रात को सामान खरीदने आता है। व्यवसाय को देखकर बड़ा समुद्री अर्चिन खड़ा हो गया, उसकी आंखें हमेशा की तरह उज्जवल थीं। बुजुर्गों को बहुत दिलचस्पी है। ये चेन मुस्कुराए और एक भंडारण बैग उठाया। बुजुर्ग मुझे मूल्यांकन करने और ये देखने में मदद करते हैं कि सामग्री में कितना दम है। बड़े समुद्र ने भंडारण बैग उठाया, उसे खोला और अंदर देखा और ये चेन को फिर से देखा। ये सब क्यू ई हाओ द्वारा चुराया गया है। ये चेन को खांसी हुई, उसने अपनी नाक की नोक को छुआ और सिर हिलाया। पीछे मुड़कर देखने पर विशाल समुद्र ने अपनी बाहों से एक छोटा सा अबेकस निकाला और फिर भंडारण बैग में प्रत्येक वस्तु को गिना। अंत में उसने अबेकस नीचे किया और कराहने के लिए अपनी मूंछें भींच ली। फिर तीन उंगलियां उठी। तीस हजार तो बहुत छोटा है। ये चेन ने अपने होठों को सिकोड़ लिया, चुपचाप पैसे का तत्काल उपयोग नहीं करते हुए वह इन बच्चों को नहीं बेचेगा। तैंतीस, इससे अधिक नहीं हो सकता। दहाई हाई ने ये चेन पर नजर डालना भूले बिना कहा, लेकिन ये निश्चित रूप से ये चेन के चेहरे पर बेचने का रवैया नहीं था। ये देखकर विशाल समुद्र ने आश्चर्य से पूछा, बत्तीस हजार क्यों नहीं?
अब और नहीं, ये चेन ने तुरंत भंडारण बैग ले लिया। हालाँकि वह कीमत के प्रति बहुत संवेदनशील नहीं था, क्यों ई हाओ का भंडारण बैग बत्तीस हज़ार से अधिक था और केवल असाधारण जादुई उपकरण ही इस कीमत से अधिक थे। ये चेन को जाते हुए देखकर बड़े समुद्र ने झट से ये चेन को पकड़ लिया, मत जाओ। नहीं, चलो इसे जोड़ दें। पाँच हज़ार। ये चेन ने सीधे कीमत उद्धृत की। अड़तीस हज़ार का विशाल समुद्र मांसाहारी और अत्यधिक मितव्ययी है। इसे दो हज़ार अड़तालीस कर दो। चालीस हज़ार और नहीं। बूढ़े आदमी, तुम भी निर्दयी हो। सैंतालीस इस कीमत पर अन्यथा। सौदा। प्रतीक्षा किए बिना विशाल समुद्र ने मौके पर ही ये चेन के शब्दों को बाधित कर दिया। कम होना। ये चेन का मुँह कड़ा हो गया और गुप्त मार्ग को बड़े समुद्र ने धोखा दे दिया। यहाँ आओ, सैंतालीस हज़ार, और नहीं और नहीं, तुम। विशाल समुद्र के चेहरे पर मुस्कान ने एक भंडारण बैग रख दिया चेन की बाहों में, इस डर से कि ये चेन को इसका पछतावा होगा। ये चेन ने बस उसे पीछे धकेल दिया, मुझे तीन तियानलिंग श्राप और एक तियानजिंग श्राप दे दो। ये काम नहीं करेगा, यह अभी भी तीन हज़ार है। दहाई हाई फिर चला गया तो फिर मैं इससे नहीं बेचूँगा। अरे, छोटा खरगोश, विशाल समुद्र फटने ही वाला था, लेकिन फिर भी एक दयनीय मुस्कान के साथ एक दूसरे से लिपटा हुआ था। तो यदि आप दो हज़ार और जोड़ दें तो मैं आपको एक हज़ार मुफ़्त पत्थर दूँगा, क्या? मैं तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ दूँगा। एक बार धोखा खाने के बाद ये चेन ने भी चतुर बनना सीख लिया और मौत का सौदा कर लिया। समापन। अचानक दामहाई ने उससे फिर वादा किया, ओह, मैं जा रहा हूँ। ये चेन मदद नहीं कर सका, लेकिन अपने हाथों को ज़ोर से थप्पड़ मारा। क्या ये फिर से चालू है? अदरक अभी भी पुराना और मसालेदार है। ये चेनमू ने कीमत कम करने के लिए कड़ी मेहनत की, लेकिन वह फिर भी बड़ा समुद्र नहीं खेल सका। ऐसा लगता है कि यह पुरानी चीज वानबाओ मंडप के किसी बूढ़े व्यक्ति की हो सकती है। तियानलिंग श्राप तीन, तियानेक्सिंग श्राप एक, इसे ले लो। इस बार विशाल समुद्र ने चार आध्यात्मिक आकर्षण ये चेन की बाहों में डाल दिए। इसके बाद रामी ने ये चेन के स्टोरेज बैग को स्वाइप किया। काले चेहरे वाले ये चेन ने चार ताबीज एक भंडारण बैग में रख दिए। बूढ़े आदमी, रात को गड्ढे में मत चलो। अरे लानत है। दूसरी ओर विशाल समुद्र फूटने से पहले ये चेन वानबाओ मंडप से बाहर भाग गया। लिटिल स्पिरिट गार्डन लौटने में देर रात हो गई थी। गुंजन गुंजन, उस छोटे से बगीचे में लोहे की सलाखों के हवा से टकराने की आवाजों के बावजूद शिशु बाघ को नींद नहीं आई और वह अभी भी कड़ी मेहनत कर रहा था। उसके हाथों में लोहे की काली सलाखें खूब चलती थीं, हालाँकि वह अनाड़ी था, लेकिन धीरे धीरे उसमें पारंगत होता जा रहा था। जो शिहू इतना प्रशिक्षित था कि वह अनजाने में ही पलट गया। ये चेन परेशान नहीं था, वह चुपचाप अपने कमरे की ओर चला गया।
जब वह घर में दाखिल हुआ तो उसकी नज़र पसीने से लथपथ बाघ के बच्चे पर भी पड़ी। छड़ी, बाघ का बच्चा उसके साथ आने के लिए तैयार हो सकता है। बोलते हुए ये चेन ने दरवाजे में प्रवेश किया। पूरी रात कहने को कुछ नहीं था और फिर सुबह हो गई। अगले दिन भोर के ठीक बाद ये चेन जियाओलिंग गार्डन से बाहर आया। पहाड़ की तलहटी में जियोंगेर किसी विशेष रूप में दिखाई नहीं दिया। आज के जियोंगेर के शरीर के निचले हिस्से पर फूलों वाली पैंट और ऊपरी हिस्से पर बनियान के अलावा शरीर पर एक और चीज है जो कि उसकी छाती पर लटका हुआ एक चमकता हुआ चश्मा है, जो संयमित रोशनी से चमकता है। आइए एक स्पिरिट बर्ड किराए पर लें और ऊपर उड़ें। ये चेन ने आसमान की ओर देखा। ऐसा नहीं होता काम करने के लिए। जियोंगेर ने तुरंत वीटो कर दिया। मजबूत सभी लोग आकाश में उड़ते हैं। आकाश में उड़ते आध्यात्मिक पक्षी पर बैठना बहुत असुरक्षित है। मेरी बात सुनो, ये स्वर्ग की तुलना में पृथ्वी पर अधिक सुरक्षित है। बोलते हुए जियोंगेर ने अपने क्रॉच से दो ताबीज निकाले। हजारों रून। ये चेन की आंखें चमक उठी, जैसे कि वह ताबीज जानता हो, यहाँ तक कि ताबीज की क्षमता भी जानता हो। एक बार इसका उपयोग करने के बाद वह एक दिन में हजारों किलोमीटर की यात्रा कर सकता था। ओह, आप जिंग जिंगफू को जानते हैं। जियोंगेर थोड़ा आश्चर्यचकित हुआ। आपने सुना? जियोंगेर ने दोबारा नहीं पूछा और ये चेन को एक हजार पंक्तियां दे दी। खच्चर ये, उन्हें अपने पैरों पर रखें और उन्हें जीवन शक्ति से भरें। सुनिश्चित करें कि आपको दिशा मिल जाए। ये ताबीज बहुत तेज है। पहाड़ से मत टकराओ। आपने जो कहा उसे देखो। ये चेन ने अपना हाथ लहराया और आकर्षण को अपने पैर से जोड़ लिया। तुरंत वह उसमें डालने के लिए क्यूई की एक धारा में विभाजित हो गया और लिंगफू तुरंत चमक गया और रेखाएं डूब गईं। हूँ, ये चेन्यू की उड़ान जो अंतिम क्षण में अभी भी अपनी जगह पर थी, बाहर निकल गई। जियोंग एयरबुला के बाद चांगहोंग ने ये चेन के नक्शे कदम पर चांगहोंग का अनुसरण किया। गति में अचानक वृद्धि ने ये चेन को थोड़ा खुश कर दिया और यह पहली बार था कि वह एक हजार पंक्तियों का उपयोग किया। हजारों पंक्तियों वाला ये चरित्र बहुत अच्छा है। जैसे ही उन्होंने नेतृत्व किया, ये चेन ने मुस्कुराते हुए कहा। उनके कान सीटी बजाते हुए सुनाई दे रहे थे। हालांकि आकर्षण की इन हजारों पंक्तियों की गति सु यंग कियान जादू जितनी तेज नहीं थी, लेकिन खपत की गई ऊर्जा सु यंग कियान जादू की तुलना में बहुत कम थी। हो, अरे, दोनों की परछाइयां पूरे रास्ते गायब होती रहीं और उनके पीछे धूल का गुबार था। रात भर सरपट दौड़ते हुए दोनों एक बंजर भूमि में पहुंच गए। जंगल, अभी एक घंटा और लगेगा, जियोंगेर ने समय और दूरी के बारे में पूछा। मुझे तारांकन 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 गैस की गंध आ रही थी। ये चेन कराह उठी। आराम करो, ठीक है, कोई भाई है। जियोंगेर के गोल मटोल छोटे हाथ ने ये चेन को सहलाया।
ध्यान से, ये चेन की अचानक आवाज़ सुनकर उसने जियोंगेर को एक हाथ से पकड़ लिया और फिर तेज़ी से पीछे हट गया। उछाल, दोनों अभी अभी निकले थे और जिस क्षेत्र में वे अभी अभी दाखिल हुए थे वहाँ विस्फोट हो गया था। अचानक खंडहर ढह गए और आसपास के विशाल और घने पेड़ गिर गए और यहाँ तक कि ज़मीन पर तीन फीट आकार का गहरा गड्ढा हो गया। मैं बार, ये देखकर जियोंगेर तुरंत चिल्लाया। यदि ये चेन ने पहले तुरंत प्रतिक्रिया नहीं दी होती तो उन्हें मौके पर ही उड़ा दिया गया होता। उसकी माँ, जिसने कियांदाओ को मारा, उसने यहाँ जाल बिछाया। जियोंगेर चिल्लाया और चिल्लाया। जियोंगेर के साथ कंधे से कंधा मिलाकर ये चेन की आँखें सिकुड़ गईं और उसने सतर्कता से चारों ओर देखा। बाहर निकलने के कुछ देर बाद ही वह परेशानी में पड़ गया और यात्रा की सुरक्षा के बारे में चिंता किए बिना नहीं रह सका। सरसराहट सरसराहट, देखते ही देखते अंधेरी रात में घरघराहट की आवाज़ आने लगी, ठंडी हवा चलने लगी और खून गिरने लगा। मैं जाल संरचनाओं के जाल से बच सकता हूँ और आप पर नज़र रख सकता हूँ। हँसी के साथ एक बड़ा आदमी एक प्रेत तलवार के साथ बाहर आया। वह आदमी नंगा था, उसकी भुजाएँ फैली हुई थीं, उसके बाल कटे हुए थे, उसकी आँखें धंसी हुई थीं, उसकी आँखें खून से लाल थीं और उसके चेहरे पर एक चोट का निशान था। अत्याचारी गैस से भरा हुआ था, साथ ही कठोर चेहरा, पहली नज़र में यह अच्छा नहीं लग रहा था। सच्चा सूरज, बड़े आदमी द्वारा प्रकट की गई भावना को महसूस करते हुए, ये चेन और जियोनगेर के चेहरे एक पल के लिए बदसूरत हो गए। स्टोरेज बैग लाओ, मैं तुम्हें और अधिक खुश कर सकता हूँ। बड़ा आदमी अपने बड़े चाकू के साथ धीरे धीरे आया और उसकी अत्याचारी भावना और भी बेहतर थी। बड़ा, भारी चाकू कमज़ोर और ठंडा था। ये देखकर जियोनगेर ने ये चेन की ओर देखा, ऐसा करो। अध्याय 45 दो जानवर, जाओ। जियोनगेर के बारे में पूछे जाने पर ये चेन ने धीरे से पुष्टि की। यह अजीब होगा अगर इसे बिना चौंके सुना जाए। दोनों वस्तुओं में एक सघन वातावरण है, प्रति व्यक्ति एक युवान और एक राज्य, और उन्हें झेन्यांग से लड़ना है। यदि यह एक वास्तविक उच्च स्तरीय सौर वातावरण है तो दोनों सामान जल्द से जल्द खोले जाएँगे। हालाँकि, भले ही बड़े आदमी की आत्मा मज़बूत है, ये बहुत अस्थिर है। पहली नज़र में, वो बस झेन्यांग में घुस गई। ये चेन और जियोंगेर स्वाभाविक रूप से उस वास्तविक दुनिया से डरते नहीं हैं जो अभी अभी सामने आई है। डकैती, जियोंगेर के चिल्लाने के साथ किक गेंद की तरह ज़मीन से उछल गई। डाकू, ये चेन ने भी एक भयानक सीटी बजाई, जियोंगेर का पीछा किया और उसे मार डाला। ये देखकर बेगहान अचानक झिझक गए। गुंजन, अचानक जियोंगेर की गदा लिंगटियन के पास आई। मौत की तलाश में हान हान का चेहरा उदास हो गया और उसने उसे अपनी हथेलियों से थपथपाया। हालाँकि उसकी नज़र में लिंग तियान ने जो गदा तोड़ दी थी, वह अचानक पाँच गुना बड़ी हो गई, ये जानते हुए कि यह एक गदा थी, लेकिन उसे नहीं पता था कि लिंग तियान ने एक बड़ा पेड़ तोड़ दिया था।
उछाल, क्योंकि मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि गदा अचानक बड़ी हो जाएगी, और जियोंगेर सिर्फ़ एक मानव क्षेत्र था, जिससे बड़े आदमी को बहुत कम आंका गया था, इसलिए क्षत विक्षत शरीर क्षत विक्षत हो गया और पूरी हथेली खून से लथपथ हो गई। हालाँकि, बड़े आदमी को चोट पहुँचाने के बावजूद जियोंगेर भी स्तब्ध रह गया और पीछे हट गया। बड़ा आदमी क्रोधित हो गया और जैसे ही वह गोली चलाने वाला था, ये चेन ने उसे मार डाला। मौत की तलाश करो। गुस्से में ऐसा लगा, दहन ने उसे बाहर धकेल दिया। ये चेन ने ठंडे स्वर में गुनगुनाया, उसके हाथों में अचानक सच्ची आग भड़क उठी, जो आग की लपटों में बदल गई और उसने जमकर प्रहार किया। ये टूट गया। ऐसी आवाज़ सुनी, दहन के स्थान पर गहरा खून का निशान था। वास्तव में, चीख। जब बड़ा आदमी आश्चर्यचकित हुआ तो बाघ की दहाड़ सुनाई दी। ये चेन ने रहस्यमय जानवर के गुस्से पर बाघ का हमला किया और तुरंत बड़े आदमी के सामने उसे धमकाया। वह पहाड़ से उतरने वाले जानवर की तरह है और बाड़े से बाहर निकलने का रास्ता भी अजीब है। कभी बाघ की तरह, कभी जंगली बंदर की तरह, कभी शेर की तरह, कभी भेड़िए की तरह, पकड़ना, सहलाना, फाड़ना, हाथ, पैर, घुटने, कंधे, प्रत्येक गांठ सभी जंगली हथियार हैं। क्योंकि उन्होंने कभी भी यह उम्मीद नहीं की थी कि इतनी प्रभावशाली हाथापाई युद्ध तकनीक एक संक्षिप्त अवस्था में घटित होगी, दहन को हराया गया था। हाँ, जियोंग एर चिल्लाया, गदा लेकर आया और हान के खिलाफ लड़ने के लिए ये चेन के साथ काम किया, जो गुस्से में था। हालाँकि आखिरकार वह सूर्य के साम्राज्य में है। जल्द ही उसने खींचना बंद कर दिया और उसे बाहर खींच लिया। बेन ले पाम, ड्रैगन टाइगर बॉक्सिंग। ये चेन और जियोंग एर एक के बाद एक बाहर आए। उछाल, मुट्ठियाँ टकराईं और गड़गड़ाईं। झेन्यांग की हथेली वास्तव में भयानक थी और उसने ये चेन और जियोंग एडा से खून की उल्टी की। अंतर इतना बड़ा नहीं है। ये चेन ने आह भरी और उसके दिल में आह भरी। हालाँकि उसके पास छलांग लगाने की ताकत थी, फिर भी उसे घोर अत्याचार का सामना करना पड़ रहा था। तुम सब मरने वाले हो। बिग हान उस अजीब बच्चे से इतना शर्मिंदा हुआ कि बिग हान अचानक क्रोधित हो गया। किसे नहीं मरना चाहिए? जे चेन ने व्यंग्य किया। लड़का, ये सुंदर है। एक तरफ़ जियोंगेर और ये चेन एक साथ खड़े थे और ये चेन को थम्स अप दे रहे थे। तुम बुरे नहीं हो, ये कैसा है? बड़े आदमी का झटका तुरंत घटनास्थल पर सुना गया, उसकी शक्तिशाली गति तुरंत खत्म हो गई और क्रोध से भरा उसका शरीर शांति में लौट आया। तभी उसे पता चला कि उस पर एक जादू कर दिया गया था और उसके पास अभी भी दो जादू थे। तियान लिंग मंत्र। बड़ा आदमी झेप गया, मानो वह तियान लिंग मंत्र जानता हो। वह सूर्य लोक में है और दो तियानलिंग श्राप। उसे केवल एक मिनट के लिए ही कैद कर सकते हैं। जियोंगेर ने ये चेन से कहा, तो जब वह है तब उसकी जान ले लो बीमार। टोपी के बिना बड़ा आदमी। प्रफुल्लित। जब खून चमका तो ये चेन ने चिक्सियाओ तलवार घुमाई, जिससे हान हैनशिंग लगभग विभाजित हो गया। बड़े आदमी ने खून की उल्टी की और पीछे हट गया, लेकिन इससे पहले कि वह अपना रूप रोक पाता, जियोंगेर, जिसने आगे छलांग लगाई और उसे तोड़ दिया। हम गदा गिरते ही पाँच गुना बड़ी हो गई, जिससे जियोंगेर की सारी असली ऊर्जा खत्म हो गई।
नहीं नहीं नहीं। गदा को दुर्घटनाग्रस्त होते देखकर बड़ा आदमी भयभीत हो गया। वह ऐसा कैसे सोच सकता था क्योंकि वह एक भिक्षु था। राज्य क्षेत्र, वह एक संपीड़ित आत्मा और एक मानव क्षेत्र द्वारा मारा जाएगा, इसलिए भविष्य में कई रहस्यों को अंजाम नहीं दिया जा सकेगा। हालाँकि, जैसा कि रेन दहन चिल्लाता है, न तो ये चेन और न ही जियोंग एर को इस समय दया आएगी। उल्टी से बाहर निकलो, तुम्हें हमेशा भुगतान करना होगा। शत्रु के प्रति दयालु होना स्वयं के प्रति क्रूर होने के समान है। यदि वे बड़े आदमी को नहीं मारेंगे तो जेल तोड़ने के बाद बड़ा आदमी निश्चित रूप से उन्हें मार डालेगा। ये साधुओं का संसार है, क्रूर। उछाल, गदा गिरते ही सारी पृथ्वी हिल गई। जब धुएँ के बादल गायब हो गए, ये चेन और जी एर एक साथ आगे बढ़े और वास्तविक सूर्य अवस्था में महान व्यक्ति लगभग एक ढेर में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। ये जगह लंबे समय तक नहीं टिकनी चाहिए। दोनों ने बड़े हान के भंडारण बैग को हटाना शुरू कर दिया और सभी कीमती सामानों की तलाशी ली गई और उन्हें साफ किया गया। ऐसा करने के बाद दोनों गायब हो गए और गायब हो गए। उन दोनों के जाने के बाद अंधेरी रात में बैंगनी रंग का लबादा पहने एक बूढ़ा आदमी बाहर आया। वहां सचमुच आग है। ये चेन और जियोंग एर जिस दिशा में गए, उसे देखते हुए उसने धीरे से अपनी ठुड्डी खुजाई। ये चेन और जियोंग एर फिर से बंजर जंगल में दिखाई दिए। उन दोनों को अपनी चोटों से उबरने में एक घंटा लग गया और फिर उन्होंने हान हान के भंडारण बैग और उसके बच्चे को बाहर निकाला। ओह, मैं जा रहा हूँ। अचानक दोनों लोगों के बीच आश्चर्य की आवाज सुनाई देने लगी। यह एक वास्तविक सूर्य होने के लायक है। ये समृद्ध है। दो स्वर्गीय श्राप व्यर्थ नहीं है। पुराने नियम पांच या पांच। दोनों सिर ऊपर थे, जमीन पर बैठे थे और लूट को बांट रहे थे। हान के भंडारण बैग में सौ शून्य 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 से अधिक स्पिरिट पत्थर हैं। ऐसा लगता है कि वह नीलामी में भाग लेने के लिए अंधेरे बाजार में जा रहा है। उसने एक छोटे से अंतराल के बारे में कभी नहीं सोचा था जो नाव को उलट देगा। ये चेन और जियोंग एर द्वारा स्पिरिट स्टोन, स्पिरिट जूस और स्पिरिट जड़ी बूटी को अलग करने के बाद जमीन पर केवल एक भूत चाकू, दो स्क्रॉल और एक बच्चे की मुट्ठी के आकार का एक छोटा तिपाई था। हम इस समय असली आग गिर गई। ये चेन की आंखों में चमक आ गई। उसने दो स्क्रॉल और भूत सिर वाली तलवार को अपनी चपेट में ले लिया और अंततः उसकी नजर उस छोटे से तिपाई पर पड़ी। ये बच्चा है। ये चेन की आंखों में एक शानदार रोशनी चमक उठी। मुझे ये तलवार चाहिए। मुझे ये छोटा तिपाई चाहिए। दोनों के शब्द किसी विशेष क्रम में नहीं थे। बोलने के बाद दोनों ने एक दूसरे की ओर देखा, ठीक है भाई। अंत में केवल दो स्क्रॉल बचे थे और उनमें से प्रत्येक ने एक ले लिया। पहाड़ की मुट्ठी हिलाओ। जियोंग एर ने स्क्रॉल पर नाम पर नजर डाली और फिर ये चेन के हाथ में मौजूद कॉपी को देखकर दंग रह गए और पूछा, कौन सी आपकी है?
यह क्या है? ये चेन अपने हाथ में प्राचीन स्क्रॉल को देखकर मुस्कुराया। अध्याय छियालीस, फैंटम ब्लैक मार्केट कामोत्तेजक धोखा दे रहा है, ये चेन ने कहा, उसके होंठ कांप रहे थे। कामोत्तेजक टोटके, जियोंग एरी ने सुना, उसकी आंखें अचानक चमक उठी। यहाँ आओ, बदल लेते हैं। जियोंग एर ने इसे मौके पर ही पकड़ लिया और फिर अपनी कॉपी ये चेन में डाल दी। ये चेन का मुंह फिर कड़ा हो गया। अरे, ये तो बढ़िया है। जियोंग एर ने नीचे देखा और प्रसन्नता से उसकी ओर देखा। वह ये देखते हुए हंसा, लेकिन ये चेन की आंखों में घृणित भाव पर कभी ध्यान नहीं दिया। आश्चर्यजनक, ये चेन ने अपनी भौहें रगड़ी और शेकिंग माउंटेन बॉक्सिंग के रहस्य पर ध्यान केंद्रित किया। एक सरसरी नजर के बाद ये चेन को पता चला कि इस हिलती हुई पहाड़ी मुक्केबाजी और बेन लेई पाम का एक ही उद्देश्य है। ये दोनों मुख्य हमले के रहस्य हैं और उच्च शारीरिक आवश्यकताएं हैं, अन्यथा प्रचलित आंतरिक शक्ति अनिवार्य रूप से उन्हें खा जाएगी। आधे घंटे के छोटे ब्रेक के बाद दोनों फिर सड़क पर उतरे। इस बार दोनों का काम आसानी से हो गया। जब आकाश भर गया तो दोनों एक विशाल अंधेरी भूमि के सामने खड़े हो गए। ठीक है, ये भूतिया काला बाजार है। जियोंगेर ने आगे की ओर इशारा किया। जियोंगेर कहने की जरूरत नहीं है, ये चेन पहले से ही दूर से काली धरती को देख रहा है। निचला काला बाजार दसियों मील के क्षेत्र को झुलसी हुई धरती की तरह पूरे क्षेत्र को कवर करता है, अंधकार में डूबा हुआ। प्रवेश करने से पहले वह खून, क्रूरता और आने वाली ठंडक को सूंघ सकता है। गया। जियोंगेर ने ये चेन को काले बाजार में खींच लिया था। जैसे ही उसने प्रवेश किया, ये चेन को एक अजीब और शक्तिशाली शक्ति महसूस हुई, इतनी मजबूत कि वह उस शक्ति से कुचल गया। परिस्थिति क्या है? ये चेन जियोंगेर को देखने से खुद को रोक नहीं सकी। उपद्रव करने की कोई आवश्यकता नहीं है, जियोंगेर ने कहा, हर नीलामी आती है, यहाँ एक मजबूत प्रतिबंध लगाया जाएगा, और जो कोई भी यहाँ प्रवेश करेगा उसे संक्षेपण के बिंदु तक कुचल दिया जाएगा। अपराध की मजबूत दुनिया भी कुचल दी जाएगी। ये चेन ने अस्थायी रूप से जियोंगेर की ओर देखा। कोई अपवाद नहीं, ये बहुत शक्तिशाली है। ये गुआंग ने पलक झपकाई, ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन चौंक गया। कौन है भाई? तियान हुआन मेन, जियोंगेर ने नीदरलैंड के काले बाजार पक्ष को इंगित करना नहीं भूलते हुए कहा। ये चेन ने स्थिति को देखा और पाया कि निचले काले बाजार का सबसे केंद्रीय स्थान, हवा में लटका हुआ एक और मंडप, जमीन से दसियों मीटर की दूरी पर, मंडप का राजसी वातावरण एक प्रतीक की तरह किसी भी आक्रमण को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। इतनी लंबी दूरी पर ये चेन को एक भयानक दबाव महसूस हो रहा था। उस दिन जुआनमेन की उत्पत्ति क्या थी, मैंने दाचू और ऐसी ताकत के बारे में कभी कैसे नहीं सुना।
ये चेन ने जियोंगेर को आश्चर्य से देखा। जियोंगेर, जो हमेशा सर्वज्ञ रहे हैं, ने इस बार थोड़ा सिर हिलाया, मेरे बूढ़े आदमी की बात सुनो, हेंग यू जोंग जियान से पहले तियानिक्सु अनमिन गुट था। वे किसी भी मार्शल आर्ट से संबंधित नहीं हैं, लेकिन पो गेट के सदस्य रहस्यमय और शक्तिशाली हैं, और मैंने सुना है कि उनका गुरु एक मूक भिक्षु है। तियान जिंग जिंग, ये चेन आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके। भिक्षुओं के छह स्तर निंगकी, रेन्युवान, झेन्यांग, लिंगक्सु, नेदरवर्ल्ड, हेवनली साइलेंस कदम दर कदम आकाश पर चढ़ते हुए। यहाँ तक कि तीन मुख्य द्वारों और सबसे शक्तिशाली रक्त मंदिर में भी कोई स्वर्गीय भिक्षु नहीं है, ये चेन को झटका न लगे। भले ही वे काले बाजार में हैं, वे कभी भी इस भूमि की लड़ाई में शामिल नहीं होते हैं और हर तीन साल में नीलामी में यहाँ हत्या करना बंद कर देंगे। जियोंगेर ने फिर कहा, पौराणिक कथा के अनुसार खून के प्यासे मंदिर के लोग यहाँ परेशानी खड़ी करने आए थे, लेकिन वे हार गए और घर लौट गए। तियानेक सुआनमिन इस भूमि के प्रतीक की तरह है। चाहे वह मार्शल आर्ट हो या पारिवारिक खेती, वे उनकी महिमा को चुनौती देने की हिम्मत नहीं करते। ये चेन ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उस दिन केवल जुवानमेन की ओर देखा, उसकी आंखें भय से भरी थीं। दोनों मन ही मन सोचते हुए गहराई में जाते रहे। वाई चेन ने पाया कि जो भिक्षु यहाँ आए और गए, उनकी भावना भले ही शानदार थी, लेकिन मरम्मत को घनीभूत करने के लिए दबा दिया गया था, जिससे उसे आह निकलनी चाहिए, चाहे आप बाहर कितने भी मजबूत क्यों न हो, आप यहाँ पड़े हैं। वह जितना गहराई में गया, ये चेन उतनी ही अधिक चिल्लाई। ये प्रेत काला बाजार किंवदंती की तरह ही अराजक है। वह इस ओर आया और कई मंडप और मंडप देखे, लेकिन वहां और भी घर थे जो ढह गए थे। कई स्थानों पर अभी भी खून पड़ा था जो सूखा नहीं था, और युद्ध के कारण गंदगी बची हुई थी। इसके अलावा यहाँ के लोग जंगली आत्माओं, रक्त लाल आंखों और क्रूरता के साथ बहादुर हैं। यहाँ आओ, देखो, और लिंग शी लिंग ये बिक्री के लिए है। क्या तुम्हें कोई जादुई हथियार चाहिए, दाओयू? ये सब अच्छी बातें हैं। दोनों शोर शराबे वाली जगह पर आ गए और हर तरफ बिकाऊ की चीख पुकार मच गई। हर जगह हर तरह की चीजें बेचने वाले स्टॉल लगे हुए थे। अच्छा और पतला। ये चेन ने एक बूथ में रखे खजाने को देखा, उसकी आंखें तेज रोशनी से चमक रही थीं। रंगीन रक्त क्रिस्टल, रक्त लाल कमल। रास्ते में ये चेन देखता रहा। कैसा है? एकदम ताज़ा। जियोंगेर ने अपने मोटे शरीर को मोड़ा और एक छोटे मैत्रेय बुद्ध की तरह आगे बढ़ गया। नीमा मजाकिया लग रही थी और उसने अपने चारों ओर कई लोगों की निगाहें आकर्षित की। ये बहुत अच्छा है, यू चेन ने फुसफुसाया। यहाँ हर स्टॉल मालिक को कम मत समझो। जियोंगेर ने फुसफुसाते हुए कहा, उनमें से अधिकांश को सहन करना आसान है। हो सकता है कि उनमें से एक उठ का बुजुर्ग हो या परिवार को पालने वाला मजबूत व्यक्ति हो। वह, मुझे विश्वास है कल नीलामी शुरू होगी। हम अभी वापस जाएंगे और यहाँ रात बहुत जीवंत होगी। जियोंगेर ने कहा। उसके स्तन से मुर्गे की टांग निकली और उसने बिना चेहरे और त्वचा के खाया।
हूँ। फिर एक हल्की सी फुसफुसाहट के साथ उसकी आंखें साफ हो गईं और उसे ऐसा लगा जैसे उसने देख लिया है कि उसे क्या पसंद है। आप वापस आ सकते हैं, मैं वहां देखूंगा, जियोंगेर ने कहा और बचे हुए चिकन पैर को वापस अपने क्रॉच में डाल दिया और फिर एक दिशा में देखा। ये चेन ने चारों ओर देखा और अपनी भौहें रगड़ने से खुद को नहीं रोक सका। उस जगह पर बहुत सारे लोग थे, अंदर और बाहर बहुत जीवंत थे। वहां एक चिन्ह खड़ा था, नपुंसकता का बाघ का कोड़ा। अजीब। ये चेन ने अपनी जीभ सिकोड़ ली और चुपके से कहा कि यह काला बाजार वास्तव में सब कुछ खरीदता है। जियोंगेर चला गया और ये चेन स्टालों के चारों ओर घूम रहा था। वह अंत तक चुनता है और चुनता है, लेकिन अपने दिल में वह उम्मीद करता है कि असली आग उसे कुछ याद दिलाएगी, अन्यथा वह वास्तव में नहीं देख पाएगा कि बच्चा क्या है और जो एक समानांतर है। मेरे दोस्त, मैं बिल्कुल बच्चा हूँ। नहीं खरीदने का अफसोस मत करो। इस गांव के पीछे ऐसा कोई स्टॉल नहीं है। जू चेन इन झींगुरों की आवाज पूरे रास्ते सुन सकती थी। वह केबिन में मौजूद चीजों को देखकर आश्चर्यचकित रह गया। बहुत सी चीजें उसने पहले कभी नहीं देखी थी और बहुत सी चीजें जो वह नहीं देख सका। अचानक ये चेन रुक गई और दूर देखने लगी। सफेद कपड़े पहने एक महिला नीले रेशम के कपड़े तैरते हुए वहां से गुजरी। उसके कपड़े खिले हुए कमल के फूल की तरह लहरा रहे थे। वह एक परी की तरह है जो नौ दिन दुनिया में रहती है और दुनिया के संपर्क में नहीं आती। इस व्यक्ति पर करीब से नजर डालें, क्या जी निंगशुंग हिंग यूयजोव से नहीं है? अध्याय सैंतालीस, तिपाई। वह भी यहाँ आई थी। उसे दूर से देखकर ये चेन बुदबुदाया, उसका धड़कता हुआ दिल थोड़ा दर्द कर रहा था। यहाँ पूर्व प्रेमी से मुलाकात हुई तो उसे जिंदा होने का एहसास नहीं होना चाहिए। जी निंगशुन के लिए वह अब प्यार नहीं करेगा, लेकिन वह नफरत नहीं करेगा। उसके दिल में जो दर्द है वो बस कुछ ही पल का है। अचानक ये चेन को अपनी बाहों से एक भूत के सिर का मुखौटा मिला जो उसके चेहरे को ढक रहा था। आकृति का आग्रह किया गया। जी निंगशुंग लोगों के प्रवाह के साथ आए। वह अकेली नहीं है और उसके पीछे एक सुंदर युवक है जो वास्तव में सुंदर है और जेड पेड़ हवा में है जो उसकी कृपा और अनुग्रह दिखा रहा है। ये चेन ने इस व्यक्ति को हुआ यून शिष्य संख्या के रूप में पहचाना। झेंग यांग जोव का एक सच। बहन जी, कहीं और देखो। हुआ यूं ने धीरे से फोल्डिंग पंखा हिलाया, मुस्कुराते हुए मानो वसंत की हवा आ रही हो, बहुत आरामदायक लग रहा था। जी निंगशुन शांत दिखे, लेकिन उन्होंने मना नहीं किया। अचानक वह और ये चेन चले और पूर्व प्रेमी का पुनर्मिलन वही था। ये चेन धीरे धीरे आगे बढ़ा, उसके कदम स्थिर और शक्तिशाली थे और वह पीछे नहीं मुड़ा। मुझे नहीं पता कि जियोंगेर को ये कब मिला। आप नकाब में क्या कर रहे हैं? जियोंगेर ने ये चेन को गुस्से से देखा। मैंने इसे अभी खरीदा है, बहुत अच्छा। ये चेन ने अपना मुखौटा उतार दिया। पैसा बहुत जलता है। जियोंगेर ने शाप दिया, मैं भाग गया। मुझे रहने के लिए जगह मिल गई। आइए पहले आराम करें। दोनों एक के बाद एक आए और डच ब्लैक मार्केट में गहराई तक आ गए। इसके सामने मंडपों की कतारें हैं, जो वे स्थान हैं जहां नीलामी के दौरान लोग रुकते हैं।
एक स्वीट में प्रवेश करते हुए जियोनगेर ने खुद को अपने कमरे में बंद कर लिया और ऐसा लग रहा था जैसे वह कामोत्तेजक का अध्ययन कर रहा हो। इसकी भरपाई मत करो, ये चेन ने शाप दिया और अपने कमरे में लौट आया। कमरे का दरवाज़ा कसकर बंद करके ये चेन ने वह छोटा तिपाई निकाला। ऐसा लग रहा था कि जियोडिन को कुछ समय के लिए ज़मीन के नीचे दफनाया गया था। लंबा, पूरे शरीर पर धब्बेदार शरीर और आगे की ओर आती हुई प्राचीन आत्माओं के विस्फोट। मुझे नहीं पता कि अंदर क्या रहस्य होगा। फिर ये चेन ने जिजी छोट लौकी निकाली और लौकी का कॉप बाहर निकाला। गुंजन, अचानक लौकी जिजिन कांप उठी। फिर छोटा भंवर फिर से प्रकट हुआ और जिजिन लौकी ने जियाओडिन की एक बोतल को वहीं निगल लिया। गुंजन गुंजन, छोटे तिपाई को निगलने के बाद बैंगनी सोने की लौकी गुनगुनाती रही और हिंसक रूप से हिलती रही। ये देखकर ये चेन की आँखें उज्ज्वल और स्पष्ट हो गईं, यहाँ तक कि बैंगनी सोने की लौकी की भी इतनी बड़ी प्रतिक्रिया थी, उस छोटे से तिपाई में छिपा रहस्य अविश्वसनीय होना चाहिए। आखिर यह रहस्य क्या है? अपने हाथों को आपस में रगड़ते हुए ये चेन छोटी लौकी को देखने से खुद को नहीं रोक सका। बैंगनी सोने की लौकी ताजगी भरी स्पिरिट से भरी हुई थी और छोटा तिपाई स्पिरिट तरल के ऊपर लटका हुआ था, बिना हिलाए, बिना प्रकाश की चमक के, एक शांतिपूर्ण निलंबन की तरह। ये चेन थोड़ा घबरा गया और इंतजार करता रहा। केवल एक घंटे बाद जिजिन लौकी ने गुनगुनाया और छोटे तिपाई को उगल दिया। ये सिर्फ इतना है कि ये चेन को पता नहीं चला कि जियोडिन के थूकने से एक क्षण पहले डिंग से खून की एक बूंद टपकी और छोटी लौकी में स्पिरिट तरल में पिघल गई। वो वो चला गया। ये चेन को डिंगजोव का रहस्य समझ में नहीं आया। ये चेन ने एक पल के लिए छोटे जिजिन लौकी को देखा। ये चेन को देखते हुए छोटी लौकी जिजिन हर किसी के समान है, फिर भी स्वर्ग और पृथ्वी की आभा ले रही है। उसने अपना सुनहरा बैंगनी लौकी लहराया और ये चेन ने जमीन से छोटा तिपाई उठा लिया। जियो डिंग अभी भी वैसा ही दिखता है जैसा निगलने से पहले था। मुझे विश्वास नहीं हो रहा। ये चेन ने शाप दिया, उसका आत्मविश्वास बढ़ गया और उसने तुरंत सच्ची अग्नि अर्पित की और जियाओडिन को कवर कर लिया। एक घंटे बाद ये चेन ने असली आग ली, एक मशरूम के साथ जमीन पर बैठकर जोर से हौंफते हुए, और छोटा डिंग अभी भी बरकरार था और ये चेन द्वारा लंबे समय तक बिना पिघले जला दिया गया था। तुमने ऐसा क्या किया कि तुमने जलने वाली असली आग को नजरअंदाज कर दिया? ये चेन ने जियोडिन को पकड़ लिया और आह भरी, सच्ची आग भी उसे पिघला नहीं सकी, वह वास्तव में धैर्यवान था। हाँ, उसके हृदय में एक और अभिशाप था। ये चेन ने छोटी बैंगनी लौकी को पकड़ लिया और स्पिरिट जूस के कुछ कौर लेकर अपना सिर उठाया। ठीक है, स्पिरिट जूस उसके शरीर में वैसे ही प्रवाहित हुआ जैसे वान क्विनक्वान पहले की तरह उसके शरीर में प्रवाहित होता था, लेकिन जिस बात ने ये चेन को अस्पष्ट बना दिया वह थी स्पिरिट जूस निगलना। इस बार यह सामान्य से थोड़ा अलग था और वह अंतर नहीं बता सका। अजीब एहसास कैसे हो सकता है? थोड़ा गर्म महसूस करते हुए ये चेन ने अपना कॉलर फाड़ दिया।
जल्द ही उसके शरीर में रक्त का संचार तेज हो गया, यहाँ तक कि थोड़ा उबलने लगा, जिससे उसका शरीर और भी अधिक जला हुआ महसूस हुआ। अपने सूखे होठों को चाटते हुए उसने बैंगनी सुनहरे लौकी को फिर से उठाया और अपना सिर फिर से थोड़ा ऊपर उठाया। जल्द ही जलन तेज हो गई। उसने सिर हिलाया, ये चेन थोड़ा चकित हो गया और उसका मुंह फिर से सूखने लगा। वह बैंगनी सुनहरी लौकी में और अधिक स्प्रिट जूस डाल रहा था, लेकिन जितना अधिक वह प्यासा था, उतना ही अधिक वह पीना चाहता था। अनजाने में जिजिन लौकी का अधिकांश स्पिरिट तरल उसके द्वारा पी लिया गया था। ये किस बारे में है? ये चेन की आंखें धुंधली हो गईं, यहाँ तक कि चीजें देखना भी थोड़ा धुंधला हो गया था। इस हद तक कि उसने बहुत सारा आध्यात्मिक तरल पदार्थ पी लिया, वह छठे संक्षेपण स्तर तक अपनी प्रगति से अनभिज्ञ था। क्या उसे पता ही नहीं चला कि कब वह चिल्लाया और अपने कपड़े फाड़ दिए। उसे लगा जैसे उसके शरीर में आग लग गई हो, यहाँ तक कि उसके पूरे शरीर का हर छोटा छोटा रोम भी जल रहा था। पानी। अनजाने में बैंगनी सुनहरे लौकी को पकड़ते हुए ये चेन ने पानी के एक और झोंके के लिए अपना सिर उठाया और लंबे समय तक नहीं रुका। हूँ। जल्द ही उसके शरीर में ऐसी आवाज सुनाई दी। वह थोड़े समय के लिए ही आगे बढ़ा था और छठे कंडेंसेट से सातवें कंडेंसेट तक अभ्यास किया और सातवें कंडेंसेट पर छलांग लगा दी। अगर ऐसा ही चलता रहा तो आठवें स्थान पर पहुंचना असंभव नहीं है। क्या? एक और कराह के साथ ये चेन का रूप बदल गया। उसकी आंखें खून से लथपथ थीं और माथा सूजा हुआ था। ये खत्म नहीं हुआ। उसके शरीर पर एक अस्पष्ट काली धुंध है और पूरे शरीर का हर छिद्र काले जादू की भावना से भरा हुआ है और लंबे काले बाल नग्न आंखों को दिखाई देने वाली गति से रक्त लाल हो जाते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसकी भौहों में एक जादुई रोशनी चमक रही थी और एक अजीब जादुई पैटर्न टिमटिमा रहा था। कुआं। उसने अपना सिर पकड़ लिया और जमीन पर झुक गया, केवल यह महसूस करते हुए कि उसका सिर गरजा और उसका सिर फट गया। उसे पता ही नहीं चला कि वह कब जमीन पर गिर पड़ा और बेहोश हो गया। कमरे में सन्नाटा था। मुझे नहीं पता कि वह कितने समय पहले ठीक हुआ था। पूरी रात कहने को कुछ नहीं था और फिर सुबह हो गई। जैसे ही डूबते सूरज की किरण खिड़की से उसके चेहरे पर पड़ी, वह अचानक बैठ गया। थोड़ी देर रुकने के बाद उसने जल्दी से शव का निरीक्षण किया जब उसे पता चला कि उसकी कमीज फट गई है। मेरी खेती है। उसे अपने शरीर में बड़ी ताकत महसूस हुई। वह चौंके बिना नहीं रह सका। राज्य तीसरे स्तर तक बढ़ गया और संघनित गैस के आठवें स्तर तक पहुंच गया। पिछली रात क्या हुआ? एक पल के दुख के बाद उसे याद आया कि कल रात क्या हुआ था। बैंगनी लौकी की ओर इशारा करते हुए ये चेन की आंखें धुंधली हो गईं। कल रात उसने अंदर का आध्यात्मिक तरल पदार्थ पी लिया और फिर सभी प्रकार की अजीब चीजें हुई। उसका शरीर जलती हुई आग की तरह था और उसका मस्तिष्क इतना तेज था कि वह फट गया। क्या इस तरल में कोई समस्या है? ये चेन ने लौकी के कॉक को तोड़ दिया और उसमें देखा, लेकिन जियोंगेर की लात से कमरे का दरवाजा खुल गया।
जाओ, नीलामी शुरू होने वाली है। आउच। ये चेन ने जवाब दिया, लौकी के कॉक को ढक दिया, फिर बैंगनी लौकी को बंद कर दिया और जियोंगेर के साथ बाहर चला गया। अध्याय 48 पूरे जोश में जब दोनों नीचे गए तो उन्होंने देखा कि सड़क लोगों से भरी हुई थी, बिना किसी अपवाद के सभी काले बाजार के केंद्र की ओर जा रहे थे। ये दृश्य सामान्य और विशाल नहीं है, ये चेन ने कहा और अपना भूत वाला मुखौटा वापस पहन लिया। ये यीरोंग वान और बियान शेंग वान है। एक को निगल लो। जियोंगेर ने अपने सीने से दो गोलियां निकाली और ये चेन को दी। वह लोगों की शक्ल और आवाज बदल सकती है और दस हजार साल के जहाज को चलाने से सावधान रह सकती है। ये चेन मूल रूप से कार्यभार संभालना चाहता था, लेकिन उसे याद आया कि जियोंगेर उसकी गोद से उतर गया था और सूखी खांसी से बोला, तुम इसे रखो, मैं मास्क पहनूंगा। इसके बाद उन्होंने अपनी बाहों से मास्क हटाकर अपने चेहरे पर लगा लिया। इसे मत खींचो। जियोंगेर चेहराविहीन और त्वचाहीन था और उसने ये चेन की घृणित आंखों के बावजूद ब्यानशिन गोली और यिरोन गोली निगल ली। आपके भंडारण बैग आपके क्रॉच में क्यों है? सुरक्षा। डच ब्लैक मार्केट के केंद्र के पास एक मचान है जो बादलों में उभरा हुआ और अद्भुत है। इस मचान को हिडन ड्रैगन पवेलियन कहा जाता है और यहीं पर यूडू वर्षों से नीलामी करता है। इस समय हवा से देखने पर चौकड़ी के लोगों का प्रवाह शामिल हो गया है। वे सभी सरल नहीं हैं और उनके कार्य अपेक्षाकृत निम्न स्तर के हैं। कुछ ही समय बाद तिब्बती ड्रैगन मंडप के सामने भीड़ थी। तुम दरवाजा क्यों नहीं खोलते? कुछ लोग पहले से ही अधीर थे। समय खत्म हो गया, जल्दी क्या है? मुझे नहीं पता कि इस बार तियानिक सुअनमेन में क्या नीलाम किया जाएगा। तियान जुआनमेन द्वारा आयोजित नीलामी वास्तव में उत्कृष्ट है। भीड़ के पीछे ये चेन बड़बड़ाने के अलावा कुछ नहीं कर सका चोरी चुपके। जल्द ही हिडन ड्रैगन पवेलियन का गेट गुनगुनाया और धीरे से खुल गया। जैसे ही दरवाजा खुला, सबसे पहले काले रंग का एक बूढ़ा आदमी नीली ड्रैगन छड़ी के साथ अंदर आया। ये व्यक्ति कौन है? ये बहुत बड़ा है। तुम्हें ये भी नहीं पता, यह मोंटेनेग्रो का बूढ़ा आदमी है। हावी हो जाओ, यह मेरी दृष्टि है। मोंटेनेग्रिन बुजुर्गों के पीछे कई बूढ़े लोग दौड़कर अंदर आए। इसके तुरंत बाद लोग ड्रैगन पवेलियन में धड़धड़ाते हुए अंदर आए। चल दर। जियोंगेर भीड़ के पीछे पीछे चला, उसके ताजे छोटे मांस का ढेर लगभग एक मांस पाई में निचोड़ा हुआ था। जब संख्या कम थी तो ये चेन ने कदम बढ़ाया और प्रवेश किया। प्रवेश करने पर ये चेन ने पाया कि ड्रैगन मंडप स्वतंत्र था और वर्ग बहुत बड़ा था। हॉल में नक्काशीदार जेड स्तंभ, जादुई उड़ने वाले फूल और यहाँ तक कि सजावटी जड़ी बूटियां और फूल असाधारण हैं। कितनी बड़ी बात है, यू चेन ने फुसफुसाया। जिन लोगों ने प्रवेश किया उन्हें शीघ्रता से अपना स्थान मिल गया।
पहली बार नीलामी में आए अधिकांश भिक्षुओं की आँखों में नई रोशनी थी। जहाँ तक उन भिक्षुओं का सवाल है जो पहले आ चुके थे, वे बहुत आसान लग रहे थे। बस यही है, यही है। जियोंगेर ने ये चेन को एक कोने वाली जेड टेबल पर खींच लिया। ये शिष्टाचार नहीं है कि मेज पर रखे आध्यात्मिक फल को पकड़कर अपने मुँह में डाल लें, जब आप उसे भर लें तो कुछ अपनी बाहों में डालना न भूलें। मैं तुम पर भरोसा कर रहा हूँ कि तुम मुझे अकेला छोड़ दोगे। ये चेन शाप देने के अलावा कुछ नहीं कर सका। आपके पास मास्क है और आप इसे नहीं खा सकते। मैं इसे आपके लिए खाऊँगा। तुम मर रहे हो। मुझे नहीं पता कि कितनी देर तक एक बूढ़ा आदमी इस मेज के पास बैठा रहा और ध्यान से देखा, क्या ये बंजर जंगल में कल दिखाई देने वाला बैंगनी बूढ़ा आदमी नहीं था। बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े आदमी पर एक नज़र डालने पर यह चेन उसे चौंका देने से खुद को रोक नहीं सका। हालाँकि जियुवेई को कुचल दिया गया था, बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति ने उसे यह आभास दिया कि विशाल पर्वत सबसे ऊँचा था। ये चेन ने दूर देखा और बैंगनी रंग के बूढ़े व्यक्ति ने भी हल्के से ये चेन की ओर देखा, लेकिन उसकी आँखें आश्चर्य से चमक उठी। नानजियांग में क्यूई परिवार के लोग यहाँ हैं। मुझे नहीं पता कि कौन चिल्लाया। दरवाजे पर भूरे वस्त्र पहने तीन बूढ़े पहले ही प्रवेश कर चुके थे और सीधे दूसरी मंजिल पर बने खूबसूरत कमरे में चले गए। सितु का घर जिसु में आ गया है। क्या वह बेचुआन का शाही परिवार है? ऐसा भी हुआ। डोंग्यू में शांगुआन का घर। उनमें से अधिकांश किसान परिवार से आए थे और लड़ाई छोटी नहीं थी। मंडप में सभी भिक्षुओं ने अतीत को खींच लिया। क्या आपका कोई भालू नहीं आ रहा है? दाशी के परिवार पर नजर डालते हुए, जो दरवाजे की ओर चल रहा था, ये चेन मदद नहीं कर सका। जियोंगेर ने उसकी ओर देखा। यहाँ आओ। जियोंगेर, जो लिंगुओ को चाकू मार रहा था, ने एक तरफ मोटे कान वाले एक मजबूत व्यक्ति की ओर इशारा किया। ठीक है, यह मेरा दूसरा चाचा है। तुम्हारा दूसरा चाचा एक यादृच्छिक दृश्य जैसा दिखता है। यह जरूरी है। हेंग यूयजोंग भी यहाँ है। दूसरा चिल्लाया। ये सुनकर कि ये चेन और जियोंगेर अतीत में आश्चर्यचकित थे, एक नकारात्मक तलवार वाला एक मध्यम आयु वर्ग का व्यक्ति दरवाजे में प्रवेश कर गया है, जो भयंकर लोकप्रियता की भावना दिखाते हुए लंबा और सीधा खड़ा है। ये व्यक्ति हिंग यूयजोंग का है। मैंने उसे नहीं देखा है। ये चेन ने जियोंगेर की ओर देखा, क्या तुमने उसे देखा है? यूजियानफेंग इनर गेट के मालिक झेंगयांग संप्रदाय के लोग आ गए हैं। जैसे ही उसने कहा, नीचे से एक आवाज आई, लेकिन वह भूरे बालों वाला एक बूढ़ा आदमी था। वो चांग क्विंग। ये चेन ने उस आदमी को एक नज़र में पहचान लिया, लेकिन क्या वह झेंगयांग जोंग कार्यान्वयन हॉल का बुजुर्ग नहीं था? जिस व्यक्ति ने उस दिन उसे झेंगयांग जोंग से बाहर निकाला था वह वू चांग किंग था। किंग यूनजोंग ने भी किसी को भेजा था। उसके बाद तसिंगी में एक बूढ़ा आदमी बेत के साथ दाखिल हुआ, उसके पीछे एक बूढ़ा आदमी और बैंगनी रंग का एक जवान आदमी था।
जब उसने ये चेन की ओर देखा तो उसकी आँखें एक पल में ठिठक गईं, खासकर जब उसने उस युवक को सफ़ेद कपड़े में देखा और उसकी आँखों में अभी भी ठंडी रोशनी थी। क्या वह आदमी उस दिन बैंगनी रंग के कपड़े में नहीं था, जिस दिन उसने अपना डेंटियन रद्द किया था? ये चेन ने पहचान लिया और ग्रे हो गया, और ये लूजी था, जो किंग यूनिजोव की नौवीं सच्ची जीवनी का दूसरा सच्चा शिष्य था। इस प्रतिशोध की सूचना दी जानी चाहिए। ये चेन की मुट्ठी अनजाने में हिल गई। सानजोग पहुँचे लोग एक एक करके दूसरी मंजिल पर चढ़ गए, और तीन जलपरियाँ दरवाजे पर आई, भूरे बालों वाला एक बूढ़ा आदमी, बैंगनी बागे में एक अधेड़ उम्र का आदमी, और सफ़ेद बागे में एक जवान आदमी। ये देखकर ये चेन की आँखें फिर से सिकुड़ गईं, क्या ये तीन लोग वही तीन लोग नहीं थे जो उस दिन राक्षस जंगल में चू लिंगर का पीछा कर रहे थे? ये चेन ने कभी उम्मीद नहीं की थी कि वे उनसे दोबारा यहाँ मिलेंगे। खून के प्यासे मंदिर पुरुष। ये दृश्य अधिकतर आश्चर्य की ध्वनि वाला था। तीन महान चू संप्रदाय रक्तपिपासु महल उत्तरी चू पर हावी हैं, लेकिन वे सच्चे दिग्गज हैं और तीन संप्रदाय उन्हें आसानी से उकसाने की हिम्मत नहीं करते हैं। यह अब जीवित है। मैं एक बच्चे को गोली मारना चाहता हूँ, मुझे डर है कि यह इतना आसान नहीं है। नीचे एक ऊँचे मंच पर एक पुरानी आकृति खड़ी है। यहाँ के लोग इसे यांगगे लाओ कहते हैं। आपको यहाँ के नियम पता होने चाहिए और मुझे नहीं पता मैं बकवास करना बंद कर दूँगा। यांगगे ने हमेशा सख्ती से कहा, अखद, शुरू करो। तुरंत मंच पर कोई स्पिरिट तलवार लिए हुए दिखाई दिया। वह स्पिरिट तलवार बैंगनी रोशनी में खड़ी है, तेज तलवार भयानक है और कभी कभी यह भिनभिनाने वाली आवाज़ भी निकालती है, जो निश्चित रूप से एक भयानक हत्या करने वाली तलवार है। जियांग तलवार पचास हज़ार स्पिरिट पत्थरों का आधार मूल्य उच्चतम कीमत इसे लेगी। बुज़ुर्ग यांग जी ने हल्के से कहा, मैं पाँच हज़ार और एक हज़ार हूँ। जल्द ही कई लोगों ने साइन पकड़ लिया। पाँच हज़ार, तीन हज़ार, साठ हज़ार, बस एक सांस दूर एक स्पिरिट तलवार की कीमत बढ़ गई। जैसे जैसे कीमत बढ़ती गई, नीलामी गर्म हो गई। ये भी महँगा है। ये चेन अपनी जीभ को हकलाने से नहीं रोक सका। पहली नीलामी वस्तु की कीमत इतनी अधिक थी, इसलिए जी उनको उन स्पिरिट पत्थरों पर शर्मा रही थी। क्या आपने एक बड़ी शुरुआत के बारे में सुना है? एर ने कहा, पहली बिक्री जीवित है और पीछे सस्ते वाले हैं। आठ आत्माएँ, पचासी हज़ार, नौ हज़ार, नीचे प्रतियोगिता अभी भी भयंकर है। जियांग तलवार पाने के लिए एक एक करके बेतहाशा कीमत बढ़ाई, शर्माए और मोटी गर्दन। एक लाख। इस समय दूसरी मंजिल से एक आवाज़ आई और बोली लगाने वाला झेंग्यांगजो वो चांदकिंग था। इस बार नीचे के लोग बस मर गए। अगर कोई कीमत नहीं बढ़ाता है तो यह जियांग तलवार झेंग्यांग संप्रदाय है। ऊँचे मंच पर यांग जी ने नीचे नज़र डाली और देखा कि किसी ने कीमत नहीं बढ़ाई, फिर अपनी आस्तीन में जियांग तलवार लहराई। तुरंत कोई हाथ में भट्टी का एक छोटा सा टुकड़ा पकड़े हुए घटनास्थल से बाहर आया। छोटी तांबे की भट्टी पर सड़क के पैटर्न की नक्काशी की गई थी और वह रोशनी से चमक रही थी। हालाँकि यह एक थप्पड़ के आकार का था, इसने एक शक्तिशाली आत्मा को प्रकट किया।
तीस हज़ार युआन की शुरुआती कीमत वाली जियांग कॉपर फर्नेस की नीलामी अब शुरू हो रही है। जल्द ही किसी के लिए भेद देना सुविधाजनक हो गया और हज़ारों आत्माओं का जीवित जुड़ना संभव हो गया। पचास हज़ार, सत्तर हज़ार, मेरे पास नब्बे हज़ार हैं। सौदेबाजी की आवाज़ें आती रहीं और चली गईं। इस छोटी सी तांबे की भट्टी के पीछे एक नज़र टिकी रही जो इसे पाने के लिए कृतसंकल्प थी। ये छोटा तांबे का ओवन भी अच्छा है। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ। यदि आप चाहें तो कीमत बढ़ा दें, जियोंगेर ने कहा। पैसे नहीं हैं, रहने भी दो। पलक झपकते ही नीचे की छोटी तांबे की भट्टी पहले ही 150 शून्य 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 की ऊँची कीमत पर बेची जा चुकी थी और यह निर्भर करता है खड़े होने पर छोटी तांबे की भट्टी हासिल करना अभी भी मुश्किल था। सोलह हज़ार, मैं क्विंगयुनेजोव हूँ। ऊपर बुज़ुर्ग किंगयुनेजोव की आवाज़ आई। अचानक बैनर का निचला हिस्सा उड़ गया, जिससे केवल 160 शून्य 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 स्पिरिट पत्थर रह गए। उल्लेख करने की ज़रूरत नहीं है, किंग यूनेजोव का ये विशालकाय हिस्सा कुछ ऐसा नहीं है जिसे आम लोग भड़काने की हिम्मत करते हैं। चूँकि किसी ने कीमत नहीं बढ़ाई है, इसलिए इस किंगलोव का स्वामित्व किंग यूनजोव के पास है। यांगगे ने एक सप्ताह तक चारों ओर देखा और देखा कि किसी ने कोई प्रस्ताव नहीं दिया। अगली चीज जो उसने निकाली वह अभी भी एक जादुई हथियार था। यह एक अफवाह दर्पण था। जैसे ही उसे बाहर निकाला गया, एक गर्म रोशनी चमकी। शुरुआती कीमत सौ शून्य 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 युआन है। ग्यारह हज़ार। नीचे बैंगनी रंग का एक आदमी, पहली भेंट। जो कैंग, तुम बहुत छोटे हो, लेकिन तुम ये गपशप दर्पण नहीं ले सकते। दूसरी ओर एक गंभीर चेहरे वाला सफेद बालों वाला बूढ़ा आदमी व्यंग्य कर रहा था। मेरे पास एक सौ बीस शून्य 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 है। सफेद बालों वाला बूढ़ा यिन यिन मुस्कुराया। जो कांग ठंडे दिखे और दहाड़ते हुए बोले, आप दस हजार, एक सौ तीस हजार हैं। डेढ़ लाख। मेरे पास एक सौ सत्तर शून्य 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 है। पूरे हिडन ड्रैगन पवेलियन में दो लोगों के बोली लगाने की आवाजें सुनी जा सकती थीं। ऐसा लग रहा था कि दोनों कुछ समय से नाराज थे और कतार में रुखापन और दुश्मनी थी। बेशक यह अंधेरे बाजार की नीलामी उतनी शांत नहीं है जितनी लगती है। वास्तव में ये लोग गुप्त रूप से लड़ रहे हैं। बीस हजार, आप दस हजार, इक्कीस हजार। बगुआ दर्पण बेहद प्रतिस्पर्धी था और दोनों ने फ्लश और मोटी गर्दन अर्जित की। संतुलन तब तक नहीं टूटा जब तक तीसरा व्यक्ति, उसके बाद चौथा और पांचवां शामिल नहीं हो गया। प्रतिस्पर्धियों की संख्या बढ़ने के साथ ही इन गॉसिप मिरर की कीमत तीन सौ शून्य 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 तक बढ़ गई है। नीमा, मैं अभी अंदर आने के लिए तैयार हूँ। जियोंगेर चिल्लाया, ये जानवरों का झुंड है जो कीमत इतनी अधिक बढ़ा रहा है। मैं कैसे मां न लूं कि इस नीलामी का हम दोनों से कोई लेना देना नहीं है। पैसे नहीं है, सच में परेशान हूँ। नीचे आठ आरेखों के दर्पण की बोली समाप्त हो गई है और यह एक बंदर की तरह पतला बूढ़ा आदमी निकला। हम्फ हम्फ। जिन भिक्षुओं ने गपशप दर्पण के कारण अपनी नफरत बुझा ली थी, वे ठंडी रोशनी में सूंघने लगे।
अध्याय उनचास, घर खोना इस बिंदु पर चौथी नीलामी वस्तु यांगगे द्वारा पहले ही निकाल ली गई है, और यह अभी भी एक जादुई कलाकृति है। यह एक शानदार मीनार है, जो बहुरंगी रोशनी से जगमगा रही है और इसके चारों ओर ड्रैगन की तरह बहुरंगी रोशनी चमक रही है। वे चलते हैं। एक रंगीन और पतला टॉवर अस्सी हज़ार का आरक्षित मूल्य। प्रतियोगिता के लिए इस तिब्बती ड्रैगन मंडप में बिखरे हुए बारूद की तीव्र गंध है और सभी रोशनी ठंडी है। यदि यहाँ इसे प्रतिबंधित नहीं किया गया है तो मुझे डर है कि ये मार्शल आर्ट लड़ाई से बाहर आ गए हैं। इस भूमि में अभ्यास करने वाले परिवारों की एक अंतहीन धारा है और सभी प्रकार की शिकायतों का एक लंबा इतिहास है। इस समय गोस्ट ब्लैक मार्केट नीलामी उन्हें यहाँ ले आई, जिससे उन्हें एक मंच मिल गया। भले ही वे खून से नहीं लड़ सकते, कम से कम वे कीमत के मामले में एक दूसरे से लड़ सकते हैं, लेकिन केवल अगर आपके पास है। पैसा, तीन लाख। नीचे, भूरे बालों वाला एक बूढ़ा आदमी अपने दांत पीस रहा था और अंततः कीमत चिल्लाकर बताए। क्यों, क्या तुम नष्ट होना चाहते हो? ऊपर याजियानजोंग से हँसी की आवाज़ आई, वह ध्यान से सुन रहा था। ये खूनी महल याजियन की आवाज़ थी। ये शब्द बेहद धमकी भरे और डराने वाले थे। यह एक क्षण है। नहीं, मैं नहीं। भूरे बालों वाला बूढ़ा आदमी खून के प्यासे मंदिर को क्रोधित करने और उसके परिवार पर विपत्ति पैदा करने के डर से जल्दी से भाग गया। अपने परिचितों की गिनती करें। नीलामी जारी है और अगली वस्तुएँ जादुई कलाकृतियाँ हैं। नीलामी के चरण समाप्त होने के बाद चरमोत्कर्ष दोहराया गया और भयानक वस्तुओं को हटा दिया गया और नीचे की आवाज़ें सदमे से भरी थीं। जल्द ही एक काली लोहे की रॉड मंच पर भेजी गई। लोहे की सिल्लियाँ आरक्षित मूल्य दस हज़ार युआन है और नीलामी शुरू हो गई है। यांग जी थके हुए लग रहे थे, उन्होंने अपना मुँह बंद कर लिया और लापरवाही से कहा, ठीक है। जैसे ही लोहे की छड़ को बाहर निकाला गया, ये चेन जिसने कोने में अपनी आँखें बंद कर ली थीं, ने अचानक अपनी आँखें खोल दी क्योंकि आग टिमटिमा रही थी। बच्चा, ये चेन की आँखें चमक उठी। उसने इसके बारे में सोचा, वह लोहे की छड़ को छेदे बिना नहीं रह सका, या यूँ कहें कि यह एक लोहे की छड़ थी, ये काली, जंग लगी, असमान और कई स्थानों पर क्षतिग्रस्त थी। मैं नहीं देख सका कि मैं कैसा दिखता था। आश्चर्य की बात है। ये चेन की तरह नीचे के भिक्षुओं ने चौड़ी आँखों से लोहे की छड़ को देखा। यह क्या है? किसी ने यांज लेजली एम को देखा संदेह। क्या ये सही नहीं है? लोहे की छड़। यांगगे हमेशा उस आदमी की ओर देखती रहती थी। बेशक आप इसे जलती हुई छड़ी की तरह भी मान सकते हैं। मैंने सुना कि न केवल वह व्यक्ति, बल्कि हर कोई अपने मुँह के कोने कांपने से नहीं रोक सका। आप बहुत कैजुअल हैं। यांग जी ने इतनी लापरवाही से कहा कि नीचे के भिक्षुओं ने उपहास उड़ाया। यदि आप इसे गंभीरता से नहीं लेते हैं तो यह निश्चित रूप से कोई खजाना नहीं है। बिक्री भी बदसूरत है। अगर आपके पास पैसे हैं तो इसे मत खरीदो। यह कोई नहीं चाहता। उसने नीचे देखा और जब किसी ने उत्तर नहीं दिया तो यांगगे लोहे की छड़ इकट्ठा करने ही वाला था। धीरे से तभी कोने से आवाज़ आई, मुझे ये लोहे की रॉड चाहिए।
एक अप्रत्याशित वाक्य ने दर्शकों को दूसरी ओर देखने पर मजबूर कर दिया। निस्संदेह, ये चेन वास्तव में हिलते हुए बच्चे का सामना करना दुर्लभ है और वह जाने नहीं देगा। वरिष्ठ, दस हज़ार आत्माएँ, मुझे ये पसंद है। क्या आप बीमार हैं? दस हज़ार स्पिरिट स्टोन्स एक टूटी हुई लोहे की छड़ खरीदते हैं। जियोंगेर शाप देने के अलावा कुछ नहीं कर सका। ये निःशुल्क है। मैं लटका। दोनों लोगों के बीच की बातचीत से तुरंत बहुत हँसी आई और वरिष्ठ लोग ये चेन और जियोंगेर से खुश हुए। अगर कोई कीमत नहीं बढ़ाता है तो ये लोहे की छड़ी इस छोटे दोस्त की है। धीरे धीरे यांगे के पुराने शब्द एक आवाज़ से बाधित हो गए। यदि ये लोहे की छड़ी मैं झेंगयांग जोंग ने स्वीकार कर ली। हूँ पूरा कमरा तुच्छ ध्वनियों से भरा था और उन्होंने ध्वनि का स्रोत देखा। झेंगयांग संप्रदाय के बुज़ुर्ग बु जुर्ग वू चांग किंग बोली लगा रहे थे। उनकी मुद्रा ऊँची थी और रेखाओं के बीच का अर्थ यह संकेत दे रहा था कि लोहे की छड़ी उनके अंदर कुछ थी। आस्तीन कोने में ये चेन की आँखें थोड़ी सिकुड़ गईं और फ़ीस फिर से बढ़ गई, मैं तुम्हें बारह हज़ार दूँगा। शब्द सुनकर नीचे एक और तुच्छता थी। ये बच्चा कौन है? झेंगयांगजोग से कुछ छीनने की हिम्मत करो और यह अभी भी एक काली लोहे की छड़ है। बाचेंग के सिर पर पानी है। शोर में वू चाँद किंग मुस्कुराया, लड़का, क्या आप जानते हैं कि आप किससे चोरी कर रहे हैं? बूढ़े आदमी, क्या तुम मुझे डरा रहे हो? ये चेन नज़र दूसरी मंजिल पर याजेन में। बहुत अच्छा हड्डी। वो चांदकिंग ने हँसते हुए कहा, लंबे समय तक किसी ने भी मेरे झेंगयांगजोग से कुछ चुराने की हिम्मत नहीं की। इस मामले में ये सीट खेलने के लिए आपके साथ होगी, मैं आपको बीस हज़ार स्पिरिट स्टोन दूँगा। दो हज़ार की स्थिति में ये चेन की आवाज़ तुरंत सुनाई दी। तीस हज़ार इकतीस। ये चेन ने तुरंत पीछा किया, उसके मुँह के कोने पर एक व्यंग्य चमक रहा था। उसने पहले से ही सभी से लड़ने की योजना बनाई थी भाग्य और वो चांदकिंग अंत तक। भले ही वह लोहे की छड़ न होती, फिर भी उसे लड़ना पड़ता क्योंकि उस दिन उसे निर्दयतापूर्वक पहाड़ से नीचे उतार दिया गया था। टोनी, बहुत अच्छा, मैं चालीस हज़ार में से हूँ। वो चांदकिंग के शब्द अभी भी अपमानजनक थे और उनकी नज़र में हज़ारों स्पिरिट स्टोन उल्लेख के लायक नहीं थे। एक लाख के के ये चेन ने वास्तव में बात करना बंद नहीं किया, उन्होंने एक शब्द से दर्शकों को लगभग डुबो ही दिया। मैं झुक गया, तुम पागल हो। जियोंगेर ने ये चेन को डांटा। ये चेन ने उसे नजरअंदाज कर दिया, लेकिन खुद को ऊपर देखने से नहीं रोक सकी और दूसरी मंजिल की ओर देखकर मुस्कुराते हुए बोली, बूढ़े आदमी, क्या तुम अब भी इस तरह खेलने का मजा ले सकते हो? ये केवल सौ शून्य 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 है। ज़ाहिर तौर पर वू चांगकिंग को उम्मीद नहीं थी कि ये चेन एक सांस में सौ शून्य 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 तक पहुँच जाएगा, जिससे उसका चेहरा थोड़ा उदास लग रहा था। आपको पता होना चाहिए कि वह एक बूढ़ा आदमी है, लेकिन मुँह मांगी कीमत की हिम्मत को एक जवान आदमी ने कुचल दिया। नाराज़ नहीं है। एक सौ दस हज़ार। वो चांदक्विंग ने उपहास किया, लड़के, तुम्हें मेरे साथ कुछ प्रकार जोड़ना होगा।
बीस हज़ार, उड़ा दिया। मैं, जैसे ही वह शब्द निकला, पानी थूकने की आवाज़ गूंज उठी। बच्चा कौन है? टू हंड्रेड थाउज़ेंड, बड़ा साहस। इस बार, ये चेन को पूरी तरह से फोकस में बुलाया गया था। यहाँ तक कि ऊँचे मंच पर बूढ़ा यांगगे भी आश्चर्य दिखाने से खुद को नहीं रोक सका। एक युवक ने झेंगयांग जोंग से कुछ छीनने की हिम्मत की और वह मदद नहीं कर सका लेकिन ध्यान दिया। इस समय बहुत से लोग चारों ओर देखने से खुद को नहीं रोक सकते। ये चेन बेहतर है, जैसे कुछ भी नहीं, चाय पीना। वह जानता है कि पैसे के लिए कैसे लड़ना है। वह वू चांगकिंग का प्रतिद्वंद्वी होने से बहुत दूर है, लेकिन उस बच्चे के लिए उसने फिर भी वू चांगकिंग से लड़ने का फैसला किया। यहाँ तक कि अगर वह बच्चे को गोली नहीं मार सका तो भी उसे अधिक स्पिरिट स्टोन खर्च करने होंगे। निस्संदेह दो सौ शून्य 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 उसकी सीमा है। यह अभी भी उन जेड जूस से जुड़ा हुआ है। इसका मूल उद्देश्य काला स्टील और काला लोहा खरीदना था। अब ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ पागलपन हो रहा है। वो चांगकिंग को फिर से देखते हुए उसका रंग एकदम नीला हो गया। वो एक जूनियर के बारे में कैसे सोच सकता है, जिसने खुलेआम इस तरह कुछ लूटने की हिम्मत की और झेंगयांगजोग ने दो सौ हज़ार की कीमत भी लगाई। उसके पास पैसे की कमी नहीं है, लेकिन दो सौ शून्य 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 युआन में एक टूटी हुई लोहे की छड़ खरीदना वास्तव में असंभव है। अब उसके लिए बाघ की सवारी करना मुश्किल है, इसे खरीदें, ये लागत प्रभावी नहीं है, इसे न खरीदें, यह उसका चेहरा नहीं है जो खो गया है, पूरा झेंगयांगजोग उपस्थित सभी लोगों के लिए हँसी का पात्र बन जाएगा। इक्कीस हज़ार, यदि तुम कर सको, आप मुझे फिर से जोड़ सकते हैं। मैंने इसे उधार लिया था, मुझे वापस लाना मत भूलना। ये सुनकर ये चेन थोड़ा भ्रमित हो गया, जिसने सोचा था कि महत्वपूर्ण क्षण में जियोंगेर इतना उज्जवल होगा, जिससे उसे एक गर्म कर्ट का एहसास हुआ। अगली बार एक बड़ा काम। जियोंगेर ने अपने हाथ फैलाए। धन्यवाद। ये चेन कृतज्ञतापूर्वक मुस्कुराए। तीन सौ हज़ार। जैसे ही उनकी आवाज़ सुनाई दी, इसने दर्शकों में एक और सनसनी पैदा कर दी। इस समय, यहाँ तक कि जी निंगशुन, जो हमेशा उदासीन रहते थे, मदद नहीं कर सके लेकिन आश्चर्यचकित नज़र नहीं आए। ये चेन को नकाब में देखा, उसकी भौहें थोड़ी सिकुड़ गईं। वो चांगकिंग का चेहरा देखकर ये पहले से ही इतना उदास था कि यह बेहद डरावना था, और उसकी आँखों में ठंडक अचानक दिखाई दी, जो एक हत्या में बदल गई। हत्या को फिर से स्थानांतरित करें, असभ्य होने के लिए मुझे दोष न दें। वो चांगकिंग की हत्या को पकड़ने के बाद यांगगे एक शब्द कहने से खुद को रोक नहीं सका। सार्वजनिक रूप से डांटे जाने पर वू चांगकिंग की मुट्ठी ने उसकी आस्तीन भींच ली, उसके दांत भींच दिए और कहा, मेरे पास तीन लाख हैं। फाइव हंड्रेड थाउज़ेंड। ये छोटा बच्चा भगवान के विरुद्ध जाएगा। अचानक सबकी आँखें ऊपर उठ गईं। किसने सोचा होगा कि जिस लोहे की सिल्ली को टूटा हुआ माना जाता था, उसे पाँच सौ शून्य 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 युआन की कीमत पर बेचा गया था। इस पूरी नीलामी के दौरान मुझे डर है कि केवल इसी वस्तु ने इतनी ऊँची कीमत हासिल की है।
उछाल। जैसे ही उसने झेंगयांग जोग्या कमरे में मेज और कुर्सियों के टूटने की आवाज़ सुनी, वो चांगकिंग पूरी तरह से क्रोधित हो गया। लेकिन आखिरकार उन्होंने कीमत नहीं बढ़ाई। दसियों हज़ार आत्माएँ उल्लेख के लायक नहीं है, लेकिन पाँच लाख आत्माएँ कोई छोटी संख्या नहीं है। हालाँकि वह बूढ़ा है, फिर भी उसमें पाँच लाख आत्माएँ खर्च करके एक टूटी हुई लोहे की छड़ खरीदने का साहस नहीं है। सुर्खियों में वू चांगकिंग का कोई भी शब्द नहीं सुना गया, जिसने ये चेन को गहराई से थूकने पर मजबूर कर दिया। 500,000 मुझे आशा है कि आप मुझे जाने नहीं देंगे। बोलते हुए ये चेन मंच पर लोहे की छड़ को देखना नहीं भूले। चूँकि किसी ने कीमत नहीं बढ़ाई है, ये लोहे की पट्टी उस छोटे दोस्त की है। अनुभवी यांगगे को अंतिम रूप दिया गया। निम्नलिखित में है कुछ वस्तु की नीलामी। हालाँकि कीमत कम नहीं है और नीलामी काफ़ी जीवंत है, उनमें से कोई भी लोहे की पट्टी जितना रोमांचक नहीं है। सूर्यास्त के ठीक बाद आज की नीलामी समाप्त हो गई। आज की नीलामी यही समाप्त होती है। कल भी जारी रहेगी। जिन लोगों ने सामान लिया है, वे पैसे लेकर आए और उन्हें लेने के लिए पिछवाड़े में आए। अध्याय पचास, बैंगनी आदमी जैसा कि यांगगे लाओजहोंग ने कहा कि आज की नीलामी समाप्त हो गई है। जांगलोग में सभी लोग खड़े हो गए और उन्हें लोहे की सलाखों की पिछली पेशकश में कोई दिलचस्पी नहीं थी। परिणामस्वरूप जब हर कोई खड़ा था तो उन्होंने ये चेन पर गहरी नज़र डाली। मैं लेटिस्टिक लाऊँगा, आप पहले वापस आए। ये चेन ने स्टैंड के चारों ओर देखा और फिर दूसरी मंजिल पर खूबसूरत कमरे पर नज़र डाली, फिर जियोनगेर की ओर देखा, जब आप बाहर जाएँ तो अपने पीछे ध्यान दें। ठीक है, क्या वह मेरा दूसरा चाचा है? जियोनगेर ने अपना हाथ लहराया, भीड़ में फिसल गया, एक पल में गायब हो गया। जियोनगेर के चले जाने के बाद ये चेन हिडन ड्रैगन पवेलियन के पिछले हॉल में गए। वो चांगक्विंग सहित कई लोग आते जाते रहते हैं। ये चेन को देखते हुए वू चांगकिंग का चेहरा बेहद उदास था, उसकी आवाज़ ठंडी और हड्डी भरी थी, लड़का, मैं तुम्हें अपनी साजिश की कीमत बताऊँगा। उचित प्रस्ताव वह उच्चतम कीमत के साथ जीतता है और बुज़ुर्ग पैसे खर्च करने के लिए अनिच्छुक हैं, जो मुझे भी दोषी ठहराता है। ये चेन ने उपहास किया। मुझे उम्मीद है कि नीलामी समाप्त होने तक आपका मुँह अभी भी इतना स्मार्ट होगा। वो चांदकिंग ने अपने कपड़े फेंक दिए और चले गए। क्या आपको लगता है कि मैं तुम्हें एक मौका दूँगा? प्रस्थान कर रहे वू चांदकिंग पर उपहास के साथ ये चेन मुड़ी और पीछे के हॉल में चली गई। ये चेन को देखकर दूसरी तरफ़ फ्यूटन पर बैठा बूढ़ा व्यक्ति घूरने से खुद को रोक नहीं सका, छोटे लड़के, आज तुम में बहुत ऊर्जा है। वरिष्ठ वू यांगगे ने कहा, अब और मत पूछो, लेकिन मूंछ के साथ काली लोहे की छड़ निकाल ली, और ये चेन ने पहले ही एक भंडारण बैग निकाल लिया था और उसे बड़े दर्द के साथ दिया था। पाँच लाख आत्मा के पत्थर वास्तव में निष्पक्ष थे। उसे अपना घर खोना चाहिए। धन्यवाद, बूढ़े आदमी। वरिष्ठ, क्या आपको कुछ करना है? मैं ठीक हूँ, लेकिन किसी ने आपसे इतनी मामूली बात पूछी है।
यांग ज्यूस की ओर धीरे से मुस्कुराया और कहा कि वह अपना हाथ फैलाना नहीं भूला है और विनती करते हुए इशारा किया, छोटे दोस्त कृपया अंदर आओ। ये यांग अचानक इतने दयालु हो गए जिससे ये चेन कुछ हद तक प्रसन्न हो गए। अंदर आओ, कोई तुम्हारा इंतजार कर रहा है। यांग जी लाओ एक बार फिर दयालु मुस्कान के साथ मुस्कुराए। हालाँकि गलत था, ये चे न फिर भी यांगगे की पुरानी उंगली की ओर चला गया। वह जानता था कि इस तिब्बती ड्रैगन मंडप में प्रवेश करना या न करना उसका निर्णय नहीं था। पहल करना बेहतर था। वह पीछे वाले हॉल के दरवाजे के पीछे गया और अंदर गया, तभी देखा कि पीछे वाले हॉल के पीछे एक छोटा सा आँगन था। छोटे से आँगन की अपनी सीमाएँ हैं, ये वैभव से भरा है और यह चट्टानी पहाड़ियों से भरा है। यह आध्यात्मिक फूलों और जड़ी बूटियों से भी भरपूर है। बहते पानी की आवाज स्पष्ट और श्रव्य है। ये चेन छुपे हुए ड्रैगन मंडप की असाधारणता पर आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सके। एक खूबसूरत छोटा सा बगीचा। छोटे साथी, कृपया। जैसे ही ये चेन आश्चर्यचकित हुआ, छोटे आँगन में गजेबो से एक धीमी आवाज आई। आवाज सुनकर ये चेन फिर से स्तब्ध रह गई। क्या गजेबो में बैठा बिचौलिया आदमी वही नीलाम करता नहीं था जो आज उसके बगल में बैठा था? वह त्यानिक सुआनमेन से है। ये चेन के दिल में ये पहला विचार था, अन्यथा वह हिडन ड्रैगन मंडप के प्रांगण में प्रकट नहीं होता और यांगगे को हमेशा ऐसी दयालुता दिखाने नहीं देता। चलो भी, बैंगनी कपड़े पहने बुजुर्ग ने ये चेन का अभिवादन किया। ज्यादा सोचे बिना ये चेन गजेबो तक गया और बैंगनी बालों वाले बूढ़े व्यक्ति का सम्मानपूर्वक स्वागत किया। जूनियरों ने वरिष्ठों से मुलाकात की है, तुम्हें विनम्र होने की जरूरत नहीं है, बैठ जाओ। बैंगनी वस्त्रधारी बूढ़ा मुस्कुराया। हालाँकि वह एक मजबूत आदमी था, लेकिन उसके पास कोई सुराग नहीं था, जिससे ये चेनेन को लगा कि वह उसके सामने एक साधारण दादा था। मुझे नहीं पता कि वरिष्ठों ने कनिष्ठों को क्यों भर्ती किया। ये चेन ने बूढ़े आदमी की ओर संदेह से देखा। कृपया मदद करें, कृपया, कृपया मेरी मदद करें। ये चेन फिर से आश्चर्यचकित हो गया और वह इतना आश्चर्यचकित था कि वह उससे मदद मांगेगा। अधिक सटीक होने के लिए मैं आपके शरीर में मौजूद सच्ची अग्नि से मदद मांगना चाहता हूँ। बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति ने ये चेन को बहुत गहराई से देखा। ये सुनकर ये चेन भौचक कर रह गया और उसके पास असली आग जैसी चीज थी। एकमात्र व्यक्ति जो जानता था वह मोटा आदमी जियोंगेर था। उसने सोचा कि वह गहराई में छिपा हुआ है और उसने कभी नहीं सोचा था कि उसे बैंगनी बूढ़े व्यक्ति ने पकड़ लिया है। ये चेन की सतर्कता देखकर लबादा पहने बूढ़ा आदमी पर्पल धीरे से मुस्कुराया, छोटे दोस्तों, सुरक्षित रहो, कृपया मदद करो, बस इतना ही। ये चेन मुस्कुराए बिना नहीं रह सकी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वह ये कैसे कर सकता है। यहाँ उन्हें तनावपूर्ण स्थिति पर भरोसा नहीं था। बैंगनी रंग का वह बूढ़ा व्यक्ति बिना किसी हड़बड़ी के बहुत विनम्र था। बेशक ये व्यर्थ नहीं है, मैं तुम्हें उचित मुआवजा दूँगा या यदि तुम्हारे पास कुछ है जो तुम चाहते हो तो तुम उसे बढ़ा सकते हो।
बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति ने फिर कहा, इस बच्चे के बारे में बोलते हुए, ये चेन स्वाभाविक रूप से इसे नहीं रोकेंगे, हार मत मानो। उसने गहरी सांस लेते हुए सूखी खांसी दी, अपनी नाक की नोक को छुआ और कहा, मुझे पैसे की ज़रूरत है। वह मूल रूप से जुबान स्टील और जुबान आयरन के लिए थे, जो कभी भी लोहे की छड़ और तीन सौ हज़ार जियोनगेर के विदेशी कर्ज के लिए घर खोना चाहता था, अब वह पैसे की अत्यधिक कमी का स्वामी है। बेशक, उन्होंने यह नहीं बताया कि इसकी लागत कितनी होगी। सबसे पहले, वह वास्तव में नहीं जानता कि उसे कितना होना चाहिए। दूसरा, उसने बैंगनी वस्त्रधारी बूढ़े व्यक्ति को फैसला सुनाया। वैसे भी, मैंने पैसे मांगे थे। यदि आप अधिक देना चाहते हैं तो आप अधिक दे सकते हैं, और यदि आप कम देना चाहते हैं तो आप कम दे सकते हैं। यदि नहीं तो मेरी कोई राय रखने की हिम्मत नहीं है। किनारे पर बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति ने चाय का कप पकड़ा और एक चुस्की ली, और जब उसने देखा कि ये चेन अब बोल नहीं रहा है तो वह मदद नहीं कर सका, लेकिन ये चेन को देखा, बस इतना ही। हे हे मुस्कुराया, ये चेन ने सिर हिलाया। बैंगनी चमड़ी वाले बूढ़े व्यक्ति ने थोड़ा मुस्कुराया, एक भंडारण बैग उठाया और ये चेन को सौंप दिया। धन्यवाद, बूढ़े आदमी। ये चेन ने जल्दबाजी में इसे ले लिया, लेकिन वह इसे मौके पर देखने नहीं गया, और यह अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए यदि आपके पास यह नहीं है तो क्या आप और ऑर्डर कर सकते हैं? उसके पास वैसा दिल है और हिम्मत नहीं। बस शुरू करो। अच्छा, ये यान ने कहा, जल्दी से काले लोहे और काले स्टील को भंडारण बैग में डाल दिया। यहाँ बैंगनी रंग के कपड़े पहन बूढ़े व्यक्ति ने अपनी बाईं बांह की आस्तीन ऊपर खींच ली है, जिससे उसकी बांह दिख रही है। ये देखकर ये चेन भौचक्का रह गया, क्योंकि बैंगनी रंग का बूढ़ा आदमी उसी शरीर के साथ काला था। यदि आप बारीकी से देखें तो आप पंखों की सतह पर अजीब रून्स देख सकते हैं। यह क्या है? ये चेन ने बैंगनी रंग के बूढ़े आदमी की ओर देखा। चुड़ैल, चुड़ैलें। ये चेन चुड़ैलों और मंत्रों के बारे में उन शब्दों को याद करने से खुद को नहीं रोक सका जो उसने कुछ साल पहले झेंगयांग जोगशुगे में देखे थे। यह मंत्र एक अत्यंत दुष्ट मंत्र है और इसे केवल पौराणिक चुड़ैलों द्वारा ही प्रयोग किया जा सकता है। यदि मंत्र खो गया हो, यदि उसे समय पर रोका या साफ नहीं किया जा सका, तो वह मंत्र द्वारा मार दी जाएगी। जहां तक वो कबीले की बात है, वह है ये एक बड़ी जनजाति है। यह एक प्राचीन और रहस्यमय जाति है और राक्षस, अमर आत्माएं, पूर्वज, दानव, प्रोटोस, ड्रैगन और बर्बरीक को नौ प्राचीन जातियां भी कहा जाता है। वे अत्यंत शक्तिशाली हैं। यह एक वास्तविक विंटेज इंजन है। ये चेन आश्चर्यचकित था। उसने कभी नहीं सोचा था कि इतने शक्तिशाली भिक्षु के शरीर में वो कबीले का ऐसा अभिशाप होगा। वरिष्ठ, क्या मेरी सच्ची अग्नि आपको इस मंत्र को रोकने में मदद कर सकती है? मंत्र की शक्ति को जानकर ये चेन की सांसें थोड़ी उखड़ गईं। साधारण सच्ची आग काम नहीं करेगी, लेकिन आपका सच्चा देवदार काम कर सकता है।
जैसे ही यह टिप्पणी सामने आई, ये चेन स्तब्ध रह गए और बैंगनी कपड़े पहने बूढ़े आदमी की ओर देखा, वरिष्ठ, क्या ये सच है कि आग अभी भी अलग है? अध्याय इक्यावन, जादू, बेशक। बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़ा व्यक्ति ये चेन के सवालों पर थोड़ा मुस्कुराया। मैंने कई सच्ची आग देखी है, लेकिन आपकी तरह सच्ची सुनहरी आग मैंने वास्तव में इसे पहली बार देखा था। पहली बार, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मेरी असली आग मेरी असली आग है। बहुत शक्तिशाली है। ये चेन ने अपना सिर खुजाया। सच्ची आग स्वर्ग और पृथ्वी से उत्पन्न होती है। वह मूलतः आध्यात्मिक है और स्वाभाविक रूप से ईश्वर की साधना से दबा हुआ है। केवल तभी आप हवा को संघनित कर सकते हैं और आपकी सच्ची आग में केवल वह क्षमता होती है जो आपकी खेती से मेल खाती है। और ये कहने के बाद बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़ा आदमी रुका और ये चेन पर गहरी नजर डाली, और तुम्हारी असली आग अभी तक जागृत नहीं हुई है। जागो मत। ये चेन ने जितना सुना उतना आश्चर्यचकित हुआ। मैं केवल ये कह सकता हूँ कि यह एक सामान्य सच्ची आग नहीं है, कम से कम मेरी राय में यह उन सभी सच्ची आग से अधिक मजबूत है जो मैंने कभी देखी है। बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़ा ऐसा लगता है। छिपाए जाने के लिए ये कहते हुए कि यह वर्तमान ये चेन के लिए बहुत बुरा है। ये चेन के इरादे समाप्त नहीं हुए थे, लेकिन वह जानता था कि कैसे जुटना है और पूछना जारी नहीं रखा। आओ, बैंगनी कपड़े पहने बूढ़े व्यक्ति ने अपना हाथ उठाया और अपनी हथेली ऊपर उठाई। ये चेन बिल्कुल भी पीछे नहीं हटा और तुरंत अपना हाथ उठाया और जी में बूढ़े व्यक्ति की हथेली एक साथ चिपक गई। अचानक उसका दिल हिल गया, इच्छानुसार सच्ची आग भड़क उठी और उसके हाथ की हथेली के माध्यम से बूढ़े व्यक्ति की बाह में डाल दिया, जिससे अनगिनत शब्द बने और कसकर उन शब्दों को लपेट लिया। शैतान का खून। सचमुच ये चेन के शरीर के संपर्क में आने पर बैंगनी बूढ़े व्यक्ति की आंखें अचानक गहरी हो गईं। उसने ये चेन को घूर कर देखा, मानो उसे ये चेन के शरीर में बहता हुआ खून दिख रहा हो, जिसमें से उसने एक खूनी, भयंकर और अहिंसक ढंग से जियाई के बूढ़े व्यक्ति ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और ये चेन की ओर कमजोर दृष्टि से देखा। उसके शरीर में जादुई खून कैसे हो सकता है? बैंगनी रंग पहने बूढ़े आदमी ने बड़बड़ाया और देखा कि ये चेन को स्पष्ट रूप से नहीं पता था कि उसके खून में प्राचीन राक्षस का खून छिपा हुआ था। मेरे दिल में संदेह मेरी बाह में दर्द से बाधित हो गया था। बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति ने अपने विचारों को ये चेन से दूर खींच लिया, अपनी आंखें उसकी बाह पर केंद्रित कर दी और खुद को ये चेन की असली आग में लपेट लिया। मंत्र मंत्र को एक मजबूत खतरा महसूस हुआ, हिंसक रूप से लड़ना। ये देखकर बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति ने इशारा किया और श्राप को पूरी तरह से अपनी बाह पर अंकित कर लिया और इसे अपने शरीर के अन्य हिस्सों में फैलने से रोक दिया। एक घंटा बीत गया, ये चेन को पसीना आ रहा था। उसकी असली आग अभी भी जल रही थी, लेकिन ज दुई मंत्र स्पष्ट रूप से अंतर्निहित था और वह असली अग्निकक्ष का सामना कर सकता था, इसलिए इतने समय के बाद वह केवल मंत्र का थोड़ा सा हिस्सा ही जला सका।
जुबान स्टील और हुआन आयरन को प्राप्त करना आसान नहीं है। ये चेन ने अपना पसीना पोंछा। इस समय सोचो, उसे पछतावा है कि इनाम कम है। बेर टू मेस में यह मंत्र बुरे विचारों से दूर है। इसे रातों रात परिष्कृत नहीं किया जा सकता। इसे पूरी तरह से हटाने में काफी समय लगता है। समय। ये चेन के बीच थोड़ी परेशानी हो रही थी। बैंगनी रंग के कपड़े पहने बूढ़े व्यक्ति ने ये चेन के कंधे पर हल्के से अपनी हथेली रखी और ये चेन के शरीर पर लुढ़क गया। जिंग युआन के शरीर ने ये चेन की आत्मा को झकझोर दिया। आपको केवल मंत्रों में से एक को संसाधित करने की आवश्यकता है, बैंगनी रंग के बूढ़े व्यक्ति ने कहा। मंत्र मंत्रों से बंधे होते हैं। जब एक मंत्र परिष्कृत हो जाता है तो मेरे पास मंत्र को तोड़ने का एक तरीका होता है। ठीक है। ये चेनटुन ने सिर हिलाया, गहरी सांस ली और आग की असली लौ तुरंत उठ गई। छह घंटे बाद वह पहली बार खड़ा हुआ, फिर से असली आग के लिए हौंफ रहा था। इस समय यदि आप बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति की बांह को देखें तो उस पर शाप पैटर्न पहले से ही अस्त व्यस्त है और शाप पैटर्न से जुड़ा जादुई अभिशाप भी बदल गया है। बैंगनी रंग का बूढ़ा व्यक्ति वास्तव में एक अलौकिक व्यक्ति है। वह अपनी उंगलियां पास लाया, उसकी बांह पर दबाया और उसके कंधे से नीचे सरकाने लगा। उसकी बांह में समाया श्राप उससे जबरन लिया गया था। ये चेन ने परेशान नहीं किया, लेकिन धीरे से छोटे से आंगन से बाहर चला गया। जब वह फिर से पिछले हॉल में लौटा तो उसने बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़े व्यक्ति को बाहर निकाला और उसे एक भंडारण बैग दिया। उसने जल्दी से अंदर देखा और आश्चर्यचकित रह गया। पाँच दशमलव पाँच शून्य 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 स्पिरिट स्टोन्स की संख्या को देखते हुए उन्होंने नू के एक गुप्त कटार को निगल नहीं सका। ये बड़ा सौदा है। अपनी जीभ से आह भरते हुए ये चेन का दिल विचारों से भर गया। यह उसकी उम्मीद से परे था कि बैंगनी वस्त्र पहने बूढ़ा आदमी उसे इतने सारे स्पिरिट स्टोन देगा। हूँ। थोड़ी देर के लिए ये चेन को पता चला कि स्टोरेज बैग में पाँच सौ शून्य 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 स्पिरिट पत्थरों के अलावा एक छोटा नोट भी था। एक छोटा सा नोट निकालते हुए ये चेन ने जल्दी से इसे देखा। लोहे की छड़ को जियाओयू को तियान जुबान पुरुषों के उपहार के रूप में गिना गया था। आधा मिलियन स्पिरिट पत्थर और मूल संख्या उसे वापस कर दी गई थी। बेशक तियान जुबान मेन। ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ। यह विचार दिल में लेकर वह आंगन से निकलकर बाहर सड़क पर चला गया। उनकी हालत बहुत अच्छी थी। पांच लाख स्पिरिट स्टोन वापस आ गए, जिससे उसे थोड़ा और आत्मविश्वास मिला और उसके पास नकदी थी। बहुत शांत। देर हो रही है, लेकिन सड़क पर अभी भी कई पैदल यात्री हैं और गड़गड़ाहट अभी भी अंतहीन है। ये चेन तुरंत पीछे नहीं मुड़ा, बल्कि सड़क पर टहलता रहा, दोनों तरफ के स्टालों को देखता रहा और उस काले स्टील और काले लोहे की तलाश करता रहा जिसकी उसे जरूरत थी। आखिरकार वह एक दुखी बूढ़े आदमी के अस्तबल में रुक गया। जुबान गैंग हुआन आयरन। ये चेन बस रुका था और उसकी नज़र दो अनियमित पत्थरों पर पड़ी, एक काला और एक चमकीला, बहुत बड़ा नहीं, केवल एक अंडे के आकार का।
उसके आगमन ने उस महत्वहीन बूढ़े व्यक्ति का ध्यान आकर्षित नहीं किया, जो अब गुजरती हुई महिला को अपनी उज्ज्वल आँखों से देख रहा था। उसे देखते समय वह वह तुच्छ मुस्कान भी दिखा रहा था। किसी तरह जब उसने बूढ़े व्यक्ति को पहली नज़र में देखा तो ये चेनमैन के मन में मजाकिया बनने की इच्छा जागृत हुई। बूढ़े आदमी, मेरी तरफ़ देखो और सामान ले जाओ। क्या? बूढ़े आदमी की आँखें तुरंत लौट आई और उसने खांसते हुए शांति से अपने मुँह से लार पोंछी। 180 डिग्री घुमाने पर उसका चेहरा घूम गया और उसने मुट्ठी भर दाढ़ियाँ देखी और वह एक बूढ़े आदमी की तरह लग रहा था। ये चेन का मुँह कस गया। अंधेरी सड़क पर बूढ़े व्यक्ति के गुप्त प्रदर्शन को कवर नहीं किया गया था। आखिरी क्षण में उसने सुंदरियों को देखा। इस बिंदु पर वह एक शीर्ष विशेषज्ञ बन गए। मुझे नहीं पता था कि यह उत्पाद वास्तव में एक बुज़ुर्ग था। मालिक कहाँ है? ये छोटा भाई, जब आप देखते हैं कि आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो लालसा जानता है, तो मैं यहाँ एक बच्चा हूँ, बस किस्मत में आना है। बूढ़ा फिर से अपनी ठुड्डी खुजा रहा था, लेकिन उसका चेहरा हमेशा महत्वहीन था। काट रहा है। ये चेन असहमत थे। वह कई स्टालों से गुजरा, लगभग सभी ने यही कहा, और वह कोई अजनबी नहीं था। मुझे काले लोहे और काले स्टील का ये टुकड़ा चाहिए। कहा चेन ने स्याही देखी, जिसमें काला लोहा और काला स्टील दिख रहा था। दस हज़ार। बूढ़ी माँ ने उंगली से इशारा किया। पाँच हज़ार। ये चेन ने सीधे पुरस्कार छीन लिया। आप आश्चर्यचकित थे, एक लाख स्पिरिट पत्थर, मैं इसे सीधे चाव ताइफूक से नहीं खरीद सकता, लेकिन मैं भी हज़ारों किलोमीटर तक इस अंधेरे काले बाज़ार में भाग गया। मैंने कहा, जियाओवा, तुमने कीमत बहुत कम कर दी है। तुच्छ बूढ़ा आदमी दाढ़ी से घूरता रहा। मेरे गुरु ने मुझे आधी अधूरी चीज़ें खरीदना सिखाया। ये चेन ने दुखी बूढ़े व्यक्ति को हानिरहित दृष्टि से देखा। मैं दुखी बूढ़ा व्यक्ति मौके पर कूदने ही वाला था, लेकिन फिर भी झिझका, नब्बे हज़ार, ये कम नहीं हो सकता। साठ हज़ार, सौदा। ये चेन को उस महत्वहीन बूढ़े व्यक्ति के साथ सौदेबाजी करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ी, लेकिन वह ये नहीं सोच सका कि बूढ़े व्यक्ति ने इतनी आसानी से वादा किया था, जिससे उसे थोड़ा आश्चर्य हुआ। पैसे पैसे दो, जल्दी करो। बेचारा बूढ़ा आदमी जल्दी में लग रहा था, उसने जुबान टाई और जुबान स्टील को बंद कर दिया और फिर अपने केबिन को साफ करना शुरू कर दिया, घबराहट का भाव, जैसे कि कोई जरूरी बात हो। ये चेन बहुत भ्रमित था, लेकिन फिर भी अपने भंडारण बैग के पास चला गया। झू गेयू, बूढ़े आदमी, तुम एक हज़ार तलवारें मारते हो। स्पिरिट स्टोन को बाहर निकालने से पहले ये चेन ने दूर से आते हुए एक जोरदार शाप सुना। एक नज़र डालने से खुद को रोक नहीं सका, कुछ ही दूरी पर एक मोटा बूढ़ा आदमी है, जो मारने के लिए गुस्से में है। ये देखकर ये चेन को ये बात समझ आ गई। इस केबिन का मालिक इतना परेशान था कि किसी ने उससे बिल चुकाने के लिए कहा। इस तरह से सोचते हुए, लेकिन ये चेन ने फिर भी स्पिरिट स्टोन निकाल लिया और हमेशा खरीदारी के लिए भुगतान किया।
हालाँकि इससे पहले कि वह स्पिरिट स्टोन को पार कर पाता, तुच्छ बूढ़ा आदमी पलट गया और भाग गया और गति को कवर नहीं किया गया। तुम बकवास करते हो। बेचारे बूढ़े आदमी के बाद मोटे बूढ़े आदमी ने हवा की तरह सीटी बजाए और पहले से ही शोरगुल वाली सड़क इन दो अमर शोरों के कारण एक उड़ने वाले कुत्ते में बदल गई। क्या हम चले गए? ये चेन को खांसी हुई, उसने स्टोरेज बैग निकाला जिसमें स्पिरिट स्टोन था और उसे जानबूझकर उसे स्टोरेज बैग में वापस रखने दिया। अध्याय बावन, अनुत्तरदायी आयरन विप चारों ओर मुड़ने के बाद ये देखकर कि खरीदने के लिए कुछ भी नहीं था, ये चेन शोरगुल वाली सड़क से बाहर चला गया। जैसे ही वह सराय में दाखिल हुआ, जियोंगेर ने दौड़कर ये चेन को पकड़ लिया और चिल्लाते हुए कहा, आह, मुझे लगा कि उन्होंने तुम्हें मार डाला। आपने कहा कि नीलामी के दौरान निजी लड़ाई निषिद्ध है, चाहे वो चांग किंग कितना भी बहादुर क्यों न हो, उसने मुझे यहाँ ढूँढने की हिम्मत नहीं की। ये चेन ने कहा, अपनी बाहों से एक भंडारण बैग निकालकर जियोन के हाथ के पीछे रखना नहीं भूला। जी अब आपका स्पिरिट स्टोन तीन सौ शून्य शून्य शून्य, न अधिक न कम। स्टोरेज बैग उठाने के बाद जियोन एर ने अंदर देखा और फिर दो छोटी आँखों ने ये चेन को आश्चर्य से देखा, तुम्हारे पास अभी भी स्पिरिट स्टोन है। चुनना, चुने चुने। जियोंग एर एक शिकारी की तरह ये चेन के पीछे चला गया। जहाँ मैं चुनूँगा, मैं एक टोकरी चुनूँगा। तियान हुआन मेन, एक आकस्मिक प्रतिक्रिया, ये चेन ने अपनी कमर सीधी की और हाथ लहराते हुए अपने कमरे में चला गया। आज बहुत थक गई हूँ, जल्दी आराम कर लो। जियोंगेर कुछ कहना चाहता था, लेकिन ये चेन ने दरवाजा बंद कर दिया था। तियान जुआनमेन ने इसे ले लिया, आपकी बात पर विश्वास करना अजीब है। जियोंगेर ने एक भारी भंडारण बैग लेकर बुदबुदाया और फिर से मुस्कुराया। कमरे में लौटकर ये चेन ने दरवाजा कसकर बंद कर दिया और जिजिन लौकी को बाहर निकाल लिया। उसे अब भी याद है कि उसने कल रात छोटी लौकी का रस पिया था। केवल उसे अपने शरीर में आग की तरह जलने का एहसास हुआ और जो दर्द उसके सिर में फूटने वाला था, वह अभी भी उसे अजीब महसूस करा रहा था। ऐसा लग रहा था कि मेरे शरीर में आग लग गई है और मेरा सिर फटने वाला था, जिसके कारण मेरा अभ्यास संघनित गैस के आठवें भार पर स्थानांतरित हो गया। इस स्प्रिट जूस में जरूर कुछ गड़बड़ है। धीरे से कराहते हुए ये चेन ने छोटी लौकी से स्प्रिट जूस की एक बूंद डाली। स्प्रिट जूस बैंगनी है, एक प्रभामंडल के साथ चमक रहा है और क्रिस्टल स्पष्ट है। ये जेड स्पिरिट जूस और आभा रस का एक मिश्रण है। औषधीय सुगंध समृद्ध और तेज है। जब आप इसे सूंघेंगे तो आप आराम और खुशी महसूस करेंगे। कोई बात नहीं। थोड़ी देर तक घूरने के बाद ये चेन ने अपनी थोड़ी कुछ हुआ। हमेशा की तरह कुछ भी नहीं। फिर उसने स्पिरिट ड्रॉप को अपने मुँह में निगल लिया। हमेशा की तरह ये स्पिरिट तरल शरीर में प्रवेश कर गया और एक मजबूत सार में बदल गया, उसके शरीर में एकीकृत हो गया और कल रात गर्मी की कोई भावना नहीं थी। अजीब, ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन अपना सिर खुजलाया। फिर उसने एक के बाद एक कई स्पिरिट की बूंदें निगल ली।
उसके शरीर में अभी भी पिछली रात की तरह अजीब दर्द नहीं था, लेकिन पूरे शरीर में गर्मी महसूस हुई। यह असामान्य है। वह फिर से बुदबुदाया। ये चेन ने अपने विचार वापस ले लिए और फिर आज नीलामी में मिली काली लोहे की सलाखें निकाल ली। आपकी तस्वीर लेने में पांच लाख स्पिरिट स्टोन लगे, इसलिए मुझे निराश न करें। जैसे ही वह बोला, ये चेन ने लोहे की छड़ को बैंगनी सोने की लौकी के मुंह पर धकेल दिया। गुंजन, लोहे की छड़ घुसेड़ते ही शेर ने हुंकार भरी। ये देखकर ये चेन की आंखें चमक उठी। उसने अपने हाथों को एक साथ रगड़ा और देखा बैंगनी सोने की लौकी को देखा, यह आशा करते हुए कि बैंगनी सोने की लौकी लोहे की छड़ में रहस्य का पता लगा सकती है। हालांकि जैसे ही जिजिन की लौकी कांपने लगी, उसके पास कोई पाठ नहीं था और वह समय समय पर बहने वाली बैंगनी गैस को छोड़कर मेज पर स्थिर खड़ी रही। गया है। चौंका देने वाली नजर से ये चेन ने छोटी जिजिन लौकी को उठाया, उसे अनजाने में हिलाया और फिर लौकी के मुंह के साथ अंदर देखा। उन्होंने पाया कि लोहे की छड़ बैंगनी सोने की लौकी में थी और इसका कोई असामान्य आकार नहीं था और इसे चुपचाप लटका दिया गया था, जैसे कि इसके चारों ओर बहने वाली बैंगनी गैस का इससे कोई लेना देना नहीं था। मुझे नहीं पता कि कितने समय पहले ये चेन इतना चिंतित था कि उसने बैंगनी सोने की लौकी को उसके मूल स्थान पर लौटा दिया। आप आहें भरते हैं, आधे मिलियन स्पिरिट स्टोन और अपनी लोहे की छड़ खरीदी जो गिर नहीं सकती। हुनकार, जिजिन लौकी आध्यात्मिक लग रही थी। जब उसने ये चेन के पेट की बात सुनी तो वह फिर से कांप गया, मानो कह रहा हो, बेनिमा ने मेरे पेट में सब कुछ डाल दिया। हूँ। फिर छोटी जिजिन लौकी ने लोहे की काली छड़ी को बाहर निकाला और जोर से जमीन पर मारा। नहीं, बुरा स्वभाव। अपना मुंह बंद करके ये चेन ने छोटी लौकी पर ध्यान देना बंद कर दिया, लेकिन काली लोहे की छड़ उठा ली। लोहे की छड़ को इतनी करीब से देखने पर उसने पाया कि लोहे की छड़ स्पष्ट रूप से एक लोहे की चाबुक थी, काली और जंग से ढकी हुई थी, लेकिन पोखर भी थी। ये बिल्कुल भी आश्चर्य की बात नहीं थी। ये सच्ची आग का ध्यान आकर्षित कर सकता है। मुझे विश्वास नहीं है कि आप एक साधारण लोहे के चाबुक हैं। गुप्त रूप से अपने दिल में ये चेन ने फिर भी हार नहीं मानी और फिर सच्ची आग की पेशकश की और काले लोहे के चाबुक को लपेट लिया। सुनहरी लपटें जल रही थीं, जिससे कमरे में तापमान तुरंत बढ़ गया। सच्ची आग के कैल्सिनेशन के तहत काले लोहे के चाबुक में अभी भी कोई अंतर नहीं था। उसने सच्ची आग के कैल्सिनेशन को नजरअंदाज कर दिया, इसलिए ये चेन ने भौहें चढ़ा दी। फिर से आओ। एक गहरी कराह के साथ ये चेन ने असली अग्नि कैल्सिनेशन को बढ़ा दिया। हालांकि काले लोहे के चाबुक में अभी भी कोई असामान्यता नहीं है। तीन घंटे बाद ये चेन की सांसें थम गईं। तीन घंटे की सच्ची अग्नि कैल्सिनेशन लोहे के चाबुक को पिघलाने में विफल रही, जिससे वह थक गया। आपने वास्तव में इस पर विश्वास नहीं किया। अपने मुंह में शाप के साथ ये चेनिक्सुआन ने चिक्सियाओ तलवार निकाली, फिर अपने पूरे शरीर को उसमें डाल दिया और लोहे के चाबुक पर जोर से मारा।
पाउंड। धातु के टकराने की आवाज़ असाधारण थी। टी शाप और चीजियाओजियान मौके पर ही स्तब्ध रह गए। यहाँ तक कि ये चेन भी स्तब्ध रह गया और पीछे हट गया। पूरा हाथ सुन्न हो गया था और कुछ समझ में नहीं आ रहा था। सामान्य कठिन नहीं। चिक्सियाओ तलवार उठाते हुए ये चेन ने तलवार में एक छोटा सा छेद देखा। दूसरी ओर ताइशन द्वारा लोहे का चाबुक अभी भी मजबूती से ज़मीन में गड़ा हुआ था। चिक्सियाओ की तेज तलवार उस पर कोई निशान छोड़ने में विफल रही। उस तारांकन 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 ने क्या किया? चिक्सियाओ तलवार उठाने के बाद ये चेन ने लोहे के चाबुक को ऊपर से नीचे तक देखा। आग की असली आग को नजरअंदाज करते हुए यहाँ तक कि चिक्सियाओ भी आधे मिनट तक नहीं हिल सकता। वह कल्पना कर सकते हैं कि इस लोहे के चाबुक को बनाने में इस्तेमाल की गई सामग्री कितनी असाधारण है, लेकिन उन्होंने इसे और अधिक संतुलित बना दिया है। उसने मुट्ठी भर कठोर पत्थर खरीदे। लोहे का चाबुक उतना बेकार नहीं है जितना कोई कल्पना करता है। लोगों को तोड़ना अच्छा है। उसकी ठुड्डी को छूने के बाद ये चेन ने अपना हाथ घुमाया और लोहे का चाबुक बंद कर दिया। जल्द ही उसने भंडारण बैग से काला लोहा और काला स्टील हटा दिया। आध्यात्मिक धातु के ये दो टुकड़े आँखों के सामने रखे जाते हैं, जिससे एक मज़बूत विरोधाभास बनता है। काला लोहा काला और काला होता है और काला स्टील चमकीला और लचीला होता है। ये दोनों सामग्रियाँ मिलकर हथियारों के लिए एक अच्छा विकल्प बनाती हैं। सच्ची आग का बलिदान दें, जियो लाल तलवार को फिर से बाहर निकालें। ये चेन ने उन तीनों को सच्ची आग से ढक दिया, काले लोहे और काले स्टील के सार को शांत किया और इसे जियोलाल तलवार में परिष्कृत किया। यह एक लंबी प्रक्रिया है। भोर होने तक उसे असली पसीना नहीं आया। फूह फूह, कमरा गड़गड़ाती तलवारों से भरा था। इस समय चिक्सियाओ तलवार अधिक से अधिक असाधारण हो गई और वह अभी भी लाल थी। जीवन शक्ति बढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं थी, लेकिन एक विस्तारित तलवार क्यों थी और कभी कभी एक तलवारबाज दिखाई देता था। अच्छी बात है। ये चेन ने प्यार से तलवार चिक्सियाओ को पकड़ रखी थी और ये चेन बहुत खुश थी। मुख्य बात ये थी कि उसने तलवार बनाई। अध्याय तिरपन, टीना क्लब सुबह सुबह नर्म सूरज ने पूरे अंधेरे काले बाज़ार को भर दिया। नीलामी का एक नया दिन शुरू हो गया है। प्रत्येक मचान पर लोग बाहर आ रहे हैं और लोग सभी दिशाओं से आ रहे हैं और केंद्र में छिपे ड्रैगन मंडप की ओर जा रहे हैं। क्या आप इसे पसंद करेंगे? बाहर जाने से पहले जियोंगेर ने अपने क्रॉच से एक आवाज़ बदलने वाली गोली और एक ही रोंद गोली निकाली और ये चेन को दी। जियोंगेर के क्रॉच पर नज़र डालते हुए ये चेन ने खांसते हुए कहा, आप इसे खा सकते हैं। फिर उसने भंडारण बैग से भेड़िए के सिर का मुखौटा निकाला, उसने अपना चेहरा ढक लिया और वह गोली खाना चाहता था जिसे जियोंगेर ने उसके स्तन से निकाला था। वह कैसे कह सकता है कि वह सचमुच इसे अपने मुँह से नहीं निकाल सकता? मत खाओ और नीचे खींचो। जियोंगेर ने असहमति जताई और दो गोलियाँ उसके मुँह में डाल दी।
जल्द ही उसका रूप नाटकीय रूप से बदल गया और वह एक मोटा बूढ़ा आदमी बन गया, जिसके जबड़े पर छोटी सी दाढ़ी थी, जो थोड़ी निचली थी और बूढ़े आदमी की तरह नहीं दिखती थी। लोगों की आमद के साथ दोनों तिब्बती ड्रैगन मंडप में वापस आ गए। यह आज भी देश का सबसे बड़ा कोना है। दोनों ने बैठकर खाना खाया, फिर भी हिडन ड्रैगन पवेलियन के प्रवेश द्वार को नहीं भूले। महान डचेस परिवारों के आवासों में प्रवेश हुआ और वे हिले नहीं। विशेष रूप से दुखी परिवार, शांत चेहरे वाले, इस नीलामी में प्रतिस्पर्धा करने के लिए संघर्ष करते दिख रहे थे। इसके बाद सैन जोंग के लोग पहुँचे और ब्लड थर्स्टी पैलेस का समापन हुआ। ये चेन ने वू चांगकिंग को देखा। उसका बूढ़ा चेहरा सचमुच उदास था और इससे अधिक उदास नहीं हो सकता था। कल उसे हार का सामना करना पड़ा और वह यहाँ का सबसे बड़ा उपहास बन गया। उसे वापस जाने देने के बाद वह क्रोधित हो गया और उसने ये चेन को ज़िंदा मार डालने की धमकी दी। अहंकारी मत बनो, आज फिर से अपना खून मत बहने दो। वो चांगकिंग पर एक नज़र डालने से ये चेन को व्यंग्य का एहसास हुआ। तुम्हें आज ईमानदार रहना होगा। जियोंगेर ने अपने मुँह में कुछ डालते हुए चिल्लाया, सावधान रहे कि नाव गटर में न पलट जाए, फिर वो चांगकिंग इतना उत्तेजक नहीं है। जानना, छायाचित्रों को प्रत्येक स्थान पर हिलाया गया। सबकी निगाहें सामने मंच पर थीं। कल सभी कलाकृतियों की नीलामी हुई, वहीं आज उस रहस्यमय रहस्य की नीलामी हुई, जो अंडरवर्ल्ड का सामान्य नियम है। मुझे नहीं पता कि इस बार मुझे कोई गुप्त तरीका मिल पाएगा या नहीं। नीलामी वास्तव में अभी शुरू नहीं हुई है और सुविधा पहले से ही चर्चा का विषय है। मैंने सुना है कि इस नीलामी के रहस्य असाधारण है। जो असाधारण है वह हमारा नहीं है। बहस में नीलामी कर्ता यांग जी मंच पर आए और चारों ओर देखा और फिर कहा, नीलामी, ये शुरू होती है। उसके बाद उसने एक खर्रा निकाला और एक झटके में अपनी आँखें घुमा ली। यांग का तात्पर्य है। यांगगे के अनुभवी ने कहा कि स्क्रॉल हवा में लटका हुआ है और इस रहस्य का परिचय देना नहीं भूले, सच्ची क्यूई को परिष्कृत करना, एक उंगली इकट्ठा करना, यांग कहा जाता है, और अग्नि विशेषता ताओवादी बिद पर विचार कर सकते हैं। आरक्षित मूल्य पचास हज़ार युआन है और नीलामी अब शुरू होगी। साठ हज़ार। जैसे ही येंज के पुराने शब्द गिरे, कोई एक चिन्ह नीचे रख रहा था। मेरे क्यूई परिवार में दो सौ हज़ार हैं। ऑफ़र दूसरा दक्षिणी शिंजियांग में क्यूई परिवार का एक भूरा बूढ़ा व्यक्ति था। सीट पर फैला हुआ ये घमंडी और नासमझ, उसका रूप और भी मनोरंजक था। उसने 140 000 स्पिरिट पत्थरों की कीमत इतनी बढ़ा दी कि जो लोग बोली लगाने की तैयारी कर रहे थे वे जानबूझकर बैठ गए। इसमें बेयर दो भी शामिल है। धिक्कार है, मैं अब भी भाग लेना चाहता हूँ। जियोंगेर ने उसे हमेशा के लिए डांटा। परिवार की खेती धन संपदा से भरपूर होती है। जे चेन एक तरफ़, उसके चेहरे पर आह भरी। इक्कीस हज़ार। एक अन्य व्यक्ति ने कीमत कम कर दी और बोली लगाने वाली बेचुआन परिवार की लाल वस्त्र पहने एक खूबसूरत मध्यम आयु वर्ग की महिला थी।
वही परिवार, ये वांग परिवार क्यूई परिवार से कमज़ोर नहीं है, कुछ हद तक क्यूई परिवार से बेहतर है। सुंदर मध्यम आयु वर्ग की महिला को भी उस यांग उंगली की असाधारणता दिखाई देती है, वे क्यूई परिवार को आसानी से नहीं देना चाहते हैं। पच्चीस हज़ार युआन। वांग परिवार के बाद जिसु के सीटू परिवार ने भी एक सांस में मूल्य वृद्धि में भाग लिया। तीन लाख। डोंगियो के शांगुआन परिवार ने यांग फिंगर की नीलामी को शीर्ष पर पहुँचाया। तीन हज़ार और एक हज़ार। पैंतीस हज़ार। दाचू के प्रमुख परिवारों ने भेद देने का अभ्यास किया। एक मिनट से भी कम समय में इस पुरुष उंगली की कीमत पाँच सौ शून्य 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 युआन की उच्च कीमत तक पहुँच गई, जिससे आकस्मिक मरम्मत करने वालों के लिए यह एक असहाय दृश्य बन गया। कुछ नहीं। जियोंगेर एक मरे हुए सुअर की तरह कुर्सी पर लेटा हुआ था। ये वास्तव में जानवरों का एक झुंड है। यहाँ तक कि ये चेन भी शर्मिंदा थी। उसकी आभा यांग तक है और उस यांग उंगली का अभ्यास करने के लिए उपयुक्त है। हालाँकि वह इतना शर्मीला है कि खुद को असहाय महसूस करता है। पाँच सौ पचास हज़ार। लेकिन दूसरी आवाज़ के कारण जियोंगेर और ये चेन की आँखें फिर से चमक उठी, क्योंकि जियोंगेर के दूसरे चाचा बोली लगाने वाले थे। वहाँ एक शो है, वहाँ एक शो है। जियोंगेर ने अपने छोटे हाथों को रगड़ा, दो छोटे हाथों से उसने अपनी आँखें केंद्रित की, अपने सामने एक मज़बूत आकृति देखी। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि उनका जियोन परिवार भी नीलामी में भाग लेगा, और उन्होंने उदारतापूर्वक गोलीबारी की और मंच पर सभी परिवारों को कुचल दिया। इस तरह वह पैसे खर्च किए बिना यांग उंगली सीख सकता था। इसी तरह ये चेन ने अपने हाथ रगड़े और जियोंगेर के साथ उसकी दोस्ती के आधार पर इस यांग उंगली को सीखना असंभव नहीं था। दूसरी मंजिल पर क्यूई परिवार के बुज़ुर्ग उदास थे। जियोंगेर के दूसरे चाचा की ओर देखते हुए उन्होंने ठंडे स्वर में कहा, जियोंग दशान, आप बहुत बहादुर हैं। यदि आपके पास एक है तो उसे जोड़ें। जियोंग दशान मज़बूत था और क्यूई जिया की मैं जिसने एक शब्द फुसफुसाया, आह भरी। आपके जियोन परिवार को क्यूई परिवार से द्वेष है। जियोन दशान और क्यूई के माता पिता के शब्दों से ये चेन को कुछ सुराग मिले और वह जियोंगेर पर नजर डालने से खुद को नहीं रोक सका। निश्चित रूप से नाराज़गी है, जियोंगेर ने डांटते हुए चिल्लाया, हम दोनों ने मेरे दादाजी की बेल्ट से एक बीम बनाया, क्योंकि प्राकृतिक स्पिरिट पत्थर की खदान के कारण सप्ताह के दिनों में करने के लिए बहुत कुछ नहीं होता है। आपका क्या मतलब है? पाँच सौ पचास हज़ार, क्या कोई अभी भी कीमत बढ़ा रहा है? मंच पर यांगगे लाओ ने किजिया याजियान पर नजर डाली और फिर से नीचे देखा। आखिरकार सैन जोग और ब्लडथर्स्टी हॉल ने नीलामी में भाग नहीं लिया, जिससे ये चेन और जियोंगेर को राहत मिली। पाउंड। मंच पर यांगगे लाओ ने आखिरकार फैसला कर लिया है। यांग फिंगर स्क्रॉल को उठाने के बाद यांग जी ने अपने हाथ घुमाए और जेड बांस का एक टुकड़ा निकाला। जेड बांस की पर्ची पर तीन महान पात्र स्पष्ट रूप से लिखे गए थे, लिंग युनबू, शेनशु जुआनशु, लिंग युनबू, तीस हज़ार शुरू। यांगगे ने लापरवाही से कहा, उस यांग उंगली की तुलना में इस लिंग युनबू का ग्रेड स्पष्ट रूप से निम्न है, लेकिन ये लुटेरों को नहीं रोक सकता क्योंकि यह त्यानिक सुआनमेन नीलामी का रहस्य है।
पचास हज़ार, मेरे पास सत्तर हज़ार हैं। एक लाख, लिंग। युनबू की नीलामी अभी भी काफ़ी गर्म थी, लेकिन यांग फिंगर नीलामी की तुलना में यह अभी भी बहुत खराब थी। अंत में काले वस्त्र पहने एक व्यक्ति ने एक सौ तीस शून्य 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 की मांग की। नीलामी जारी है। यांगगे लाओ ने लगातार रहस्य के रहस्य को सामने लाया और उनमें से प्रत्येक तिब्बती ड्रैगन मंडप में बहुत शोर पैदा करेगा। नीलामी भी अपने चरम पर पहुँच रही है। महान परिवारों, तीन पूर्वजों, खूनी महल और अंडरवर्ल्ड के बीच प्रतिस्पर्धा भयंकर है। इस अवधि के दौरान ये चेन और जियोंगेर ने भी कुछ शॉट लगाए, लेकिन वे उस दिन कीमत से बहुत परेशान थे। मैं इसे देख सकता हूँ, ये तारांकन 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 जानवरों का एक झुंड है। जियोंगेर उसे हमेशा के लिए डांटते हुए मेज पर लेट गया। वे सभी अमीर स्वामी हैं। ये चेन भी निराश था क्योंकि वह लगातार निराश था। स्टोरेज बैग में सांस ने उसे फिर से बोलने से झिझकने पर मजबूर कर दिया। हर बार जब उसने गोली चलाई तो यह उसके दांत बंद करने के लिए पर्याप्त नहीं थी। बच्चे का तियान्यू क्लब आध्यात्मिक गुरुओं के ताओवादी मित्र विचार कर सकते हैं। मंच पर यांगगे लाओ ने एक स्क्रॉल निकाला। आरक्षित मूल्य तीस हज़ार है और मूल्य वृद्धि एक हज़ार स्पिरिट स्टोन से कम नहीं होनी चाहिए। नीलामी अब शुरू होती है। स्टाफ, ये चेन कॉनमेज पर था, उसने अपना सिर उठाया और चमकती आँखों से दृश्य को देखा। अब आप लाठी का अभ्यास नहीं करते, आप उत्साहित हैं। जियोंगेर ने ये चेन पर नजर डाली। मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है, हुआ इसका उपयोग कर सकता है। अध्याय चौवन, फिर से पागल, मैं इसका उपयोग नहीं कर सकता, मैं इसका उपयोग कर सकता हूँ। फिर ये चेन ने फिर से नीचे देखा। पिछले कुछ रहस्य नीलामियों की तुलना में इस दिन क्लब का प्रतिनिधित्व काफी कम है। बहुत समय पहले यांग जी ने कहा था कि किसी ने भी मोलभाव नहीं किया था। मंच पर यांग जी ने किसी को भी पुरस्कार के लिए शोर मचाते नहीं देखा और थोड़ा भौहें चढ़ा ली। छड़ी विधि की मरम्मत करना कठिन है और बेकार है। अधिकांश लोग चाय के कप ले जाते हैं और क्लबिंग नीलामी में बाधा नहीं डालते हैं। अगर ये तलवार का रहस्य है तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं। वो एक साइड का दरवाजा है, कोई भी उसे नहीं चाहता। नीचे दी गई चर्चा को सुनकर ये चेन ने गुप्त रूप से कम से कम कई प्रतिस्पर्धियों को राहत दी। यह कोई नहीं चाहता। यांगगे ने चारों ओर देखा और नीचे देखा, आखिरकार वह पूछने के अलावा कुछ नहीं कर सका। अंत में देखते हुए चाय पीना और चाय पीना, भाभी की भाभी, जहां तक यांगे का सवाल है, एक गोस की तरह है, जिसका मतलब है कि उन्हें ये छड़ी विधि पसंद नहीं है। ये देखकर हालांकि यांगजे लाओ मनोवैज्ञानिक रूप से तैयार थे, फिर भी उन्हें अजीब महसूस हुआ। चूंकि कोई भी यह नहीं चाहता है तो इस छड़ी विधि को गोली मार दी जाएगी। हम मैं चाहता हूं। यांग जी के अपने शब्द खत्म होने का इंतजार करने के बाद ये चेन ने जल्दी से एक संकेत दिखाया। वरिष्ठ तीस हजार स्पिरिट स्टोन, मैं आज लाठी लूंगा। हूं।
ये चेन की आवाज़ ने बहुत ध्यान आकर्षित किया, जो नीलामी में गुप्त रूप से छड़ी के रहस्य का अभ्यास करने आए थे। वास्तव में यह मत कहिए कि ये चेन की पेशकश के बाद पेशकश करने के लिए घटनास्थल पर कोई नहीं था। ये देखकर यांग जी ने चुपचाप अपनी भौहें रगड़ी, फिर हथौड़े को पकड़कर अपना हाथ उठाया और उसे नीचे गिराने ही वाला था। हालाँकि गिरने से पहले दूसरी मंजिल पर झेंगयांग जोंग के सुरुचिपूर्ण कमरे से एक समय पूर्व आवाज फिर से आई, चालीस हजार, मैंने झेंगयांग जोंग ने इसे ले लिया। कोने में वू चांगकिंग के ऊँचे शब्दों को सुनकर ये चेन ने दूसरी मंजिल पर याजियन पर ठंडी नजर डाली। वू चांगकिंग, ये फिर से आप हैं। जब किसी ने इसे नहीं लिया तो आपको इसकी आवश्यकता नहीं है। अब मैंने इसे गोली मार दी और आप फिर से भाग गए। चालीस हजार, क्या अभी भी कोई कीमत बढ़ा रहा है? अगर कोई नहीं बढ़ा रहा है। एक लाख। यांगे के बोलने का इंतजार करने से पहले कोने में ये चेन ने यांगे के भाषण को फिर से बाधित कर दिया। उसे और एक सांस में एक लाख आत्माओं की कीमत का उल्लेख किया। वो चांगक्विंग से कोई कुछ छीन रहा है। ये कल का लड़का नहीं होगा। मैं नहीं देख सकता। कल उस आदमी ने भूत के सिर का मुखौटा पहना था और आज उसने भेड़िए के सिर का मुखौटा पहना था। याजियन को दूसरी मंजिल पर फिर से देखकर वू चांगकिंग का चेहरा फिर से उदास हो गया। कल उन्होंने झेंगयांगजोव की शक्ति को संभाला और लोहे की छड़ के लिए धीरे से खेला, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उन पर आधे मिलियन लोगों द्वारा अत्याचार किया गया था। उसका चेहरा और झेंगयांगजोव का चेहरा पूरी तरह से गायब हो गया था। आज किसी ने उसकी कोई वस्तु लूट ली और उसे क्रोध से जला डाला। हालाँकि वह चाहता था कि उस दिन क्लब बेकार हो जाए, लेकिन वह दूसरों द्वारा उसकी महिमा का अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकता था। पंद्रह हजार। इस तरह सोचते हुए वू चांग क्विंग मुँह सिकोड़ने के अलावा कुछ नहीं कर सका। दो सौ शून्य शून्य शून्य। जैसे ही उसकी आवाज गूंजी, कोने में बैठे ये चेन ने जवाब दिया, लड़का, तुम यह नहीं कर सकते। जियोंगेर ने ये चेन के सींग खींचे और दूसरे हाथ से उसकी कांख को ढकना नहीं भूला। वह देख सकता था कि ये चेन अगली बार उससे आत्माएँ उधार लेगा। पत्थर बाहर। तीन सौ शून्य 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 स्पिरिट स्टोन तैयार हैं। ये चेन ने जियोंगेर पर नजर डाली। अरे बकवास, मैंने इसे अभी तक कवर नहीं किया है। जियोंगेर मुस्कुराया। लड़के, क्या तुम्हें पता है कि तुम किससे चोरी कर रहे हो? दूसरी मंजिल पर वू चांगकिंग की आवाज ठंडी थी। उचित प्रस्ताव, सबसे अधिक बोली लगाने वाला जीतता है, पूर्ववर्ती को दूसरों को हराना होगा। ये चेन के शब्द विनम्र नहीं थे, लेकिन उसके होठों ने जोर से व्यंग्य किया। वो चांगकिंग से दोबारा लड़ने के लिए उन्होंने पहले ही कड़ी मेहनत की है। भले ही वह अपने परिवार को खो दे, उसे उस दिन हुआ के लिए छड़ी मारनी होगी। लाठी के साथ कुछ तरकीबें हैं और वह उन्हें कभी नहीं चूकेगा। निस्संदेह यह उनमें से केवल एक है। इस समय ये चेन का मन अभी भी उस दिन पहाड़ से गिरने की घटना से परेशान था। यह उनकी शाश्वत पीड़ा थी। वह वू चांगकिंग के श्रेष्ठ रवैये का और भी अधिक आदी था, जिसने उसे कुछ पागलपन करने के लिए प्रेरित किया।
यह एक उचित प्रस्ताव है। दूसरी मंजिल पर वू चांगकिंग की ठंडी हँसी सुनाई दी। मेरे पास झेंगयांग से 250 शून्य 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 है। 500,000। जैसे ही वू चांगकिंग के शब्द गिरे, ये चेन ने अपना संकेत उठाया। उड़ा दिया, उड़ा दिया, उड़ा दिया। अचानक तिब्बती ड्रैगन मंडप चाय थूकने की आवाज से भर गया। ये चेन ने तुरंत कीमत 250 शून्य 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 बढ़ा दी, जिससे वे लगभग मर ही गए। यह क्या है? ड्रैगन मंडप में छिपा हुआ ऐसा लग रहा था कि वह उबल रहा है। छड़ी का रहस्य कितना कीमती है। वह बच्चा बहुत बहादुर है। झेंगयांगजों से कुछ छीनने का साहस करो। सैकड़ों हजारों आत्माएं ये भगवान के पास जा रही हैं। कल ये टूटा हुआ लोहे का चाबुक था, आज ये टूटी हुई छड़ी विधि है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किस चीज पर कम ध्यान दिया जाता है, वह आसमानी कीमतों पर बेची जाएगी। इस दुनिया में क्या हो रहा है? कोने में उत्साही गायक ये चेन दर्शकों में सबसे अधिक फॉलो किए जाने वाले व्यक्ति बन गए। दूसरी मंजिल पर एक के बाद एक खुले मन के पर्दे थे। महान पीढ़ियों के माता पिता क्विंगयुनजो, हेंगयुएजो, पवन रहित पथ और ब्लिथस्टी हॉल के तीन तारांकन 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 पवित्र पावर हाउस सभी आश्चर्य से प्राचीन दिखे। इन लोगों की तुलना में वू चांग किंग का रंग उदास से क्रूर और निर्दयी से अनिच्छुक में बदल गया है। कल का चेहरा छिपाया जा रहा था और आज का दृश्य कल जैसा दिखता है। फिर यदि आप उस छड़ी विधि से शूट नहीं कर सकते हैं तो आप न केवल उसका चेहरा खो देंगे बल्कि झेंगयांगजों का पूरा चेहरा खो देंगे। मैं निश्चित रूप से चाहता हूं कि छड़ी विधि बेकार हो, लेकिन मुझे खत्म करना होगा और देखने का नाटक करना होगा। कांटा विभाजित हो गया है। किसी ने उपहास किया। करीब से देखने पर पता चला कि यह जुगेयू था जिसने ये बेच दिया था चेनिक सुआनटाई और हुआन स्टील कल। उनकी बातें अनसुनी नहीं हुई। पहली नजर में वह गहन साधना का व्यक्ति था और झेंगयांगजो की शक्ति से नहीं डरता था। उनके शब्दों ने वू चांगकिंग के बुरे चेहरे को गर्म कर दिया। उछाल। उसने अपने बगल की मेज और कुर्सियां तोड़ दी और बोली लगाने ही वाला था, लेकिन उसके पीछे हुआ यून और जी निंगशुंग ने उसे रोक दिया। बूढ़े आदमी, हमारा लक्ष्य तियानजी डैन है। बूढ़े आदमी को दो बार सोचने के लिए भी कहें, इस बेकार छड़ी विधि पर बहुत सारे स्पिरिट स्टोन बर्बाद न करें। हुआ यू और जी निंगशुन के शब्दों ने वू चांगकिंग को एक सपने की तरह जगाया और वह धीरे धीरे गुस्से से जाग गया। राव इस तरह है, वू चांगकिंग की आस्तीन अभी भी उनके हाथों को जकड़े हुए है और खोखले में एक ठंडा हत्यारा चमक रहा है। अगर यहाँ निजी तौर पर लड़ने की मनाही नहीं होती तो वह नीचे आता और ये फैन को गोली मार देता। ज चे मेरे लिए जांचें। वो चांगकिंग ने राहत की सांस ली और शेनशेंग ने अपना गुस्सा लौटाया।
मैं देखूँगा कि कौन कितना बहादुर है। मैं चाहता हूँ कि वह मरने के बजाय मर जाए। एक रोमांचक नीलामी समाप्त हो गई है। मंच पर मौजूद बूढ़ा व्यक्ति आहें भरने के अलावा कुछ नहीं कर सका। यह क्या है? कल टूटा हुआ लोहे का चाबुक था, आज ये टूटी हुई छड़ी विधि है, लेकिन ये दो चीजें जो तियानहुआन मेन को सबसे ज्यादा पसंद नहीं थी, यहाँ तक कि पाँच सौ शून्य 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 युआन की कीमत पर बेचा गया। राव उनके वरिष्ठ हैं, जो उनका इंतजार कर रहे थे। खोया हुआ एक भयंकर समापन के साथ ये चेन ने तियानी क्लब समूह को अपनी इच्छानुसार धन्यवाद दिया। हाँ, मैंने अपना परिवार फिर से खो दिया। जियोंगेर ने अपना मोटा सिर हिलाया और मेज पर रख दिया। ऐसा लगता है कि आपको कुछ पैसे मांगने के लिए दूसरा चाचा नहीं मिल रहा है, मैं भगवान हूँ। तीन लाख, मैं भविष्य में तुम्हें ब्याज लौटा दूँगा। ये चेन ने जियोंगेर के कंधे को थपथपाया। ये सुनने के बाद जियोंगेर की आँखें चमक गईं और फिर उसने अपने क्रॉच से एक कलम और कागज निकाला और लॉन्ग फ़ी फैंग वू ने बड़े अक्षरों की एक श्रृंखला लिखी और अपनी नाक पोंछी जो ये चेन के पास चली गई। इस पर हस्ताक्षर करें। से अध्याय पचपन, पुरुषों का निमंत्रण तियान हुआ नीलामी जारी है। अगली नीलामी का रहस्य हालाँकि अभी भी पनप रहा है, हर बार डकैती का कारण बनेगा, लेकिन क्रिकेट टीम की तुलना में यह अभी भी थोड़ा खराब है। अदृश्य रूप से रात आ गई है। आज की नीलामी यह अंत है। तिब्बती ड्रैगन मंडप में यांग की पुरानी आवाज गूंजने के साथ जुआनशु रहस्य नीलामी आज समाप्त हो गई। लोगों की भीड़ अपने पैरों पर खड़ी हो गई, प्रत्येक चिल्ला रहा था और जाने से पहले वे भेड़िए के सिर का मुखौटा पहने हुए ये चेन पर एक नजर डालना नहीं भूले। ये कहा जा सकता है कि यह आज की नीलामी का सबसे गर्म विषय है। ये जियांगशान पीढ़ी का एक प्रतिभाशाली व्यक्ति है। जिसु में सीटू परिवार के सफेद बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने दाढ़ी वाले ये चेन पर नजर डाली। बूढ़े आदमी सीटू, ये छोटा बच्चा जब आप छोटे थे तब की तुलना में बहुत बेहतर है। डोंग्यू शांगगुआन के घर में सफेद कपड़े पहने एक बूढ़ा व्यक्ति हंसा। दो पुरानी चीजों की कल नीलामी की जाएगी और कुछ छोड़ दे प्यार। बेचुआन वान परिवार में लाल बागे में खूबसूरत मध्यम आयु वर्ग की महिला ने सितु और शांगगुआन के घरों में दो बुजुर्गों पर गुस्से भरी नजर डाली। कई विचार हैं और कई कृषक परिवार जब चले जाएँगे तो ये चेन को देखेंगे। लड़का, तुम इस समय बहुत आकर्षक हो। जियोंगेर को कियुआओ के बारे में स्पष्ट रूप से पता था। जब प्रत्येक दल ने ये चेन की ओर देखा तो वह उसकी पकड़ में आ गया। बुराई का निर्माण। ये चेन अपनी भौहें रगड़े बिना नहीं रह सका। दूसरी मंजिल पर किंगयुन संप्रदाय पहले ही उतर चुका था। बुजुर्ग तसिंगाई और बूढ़े व्यक्ति ने बस लापरवाही से ये चेन की ओर देखा, लेकिन लूजी, जिसने उसे छोड़ दिया था, ने फोल्डिंग पंखे को हल्के से देखा और ये चेन की आँखों में थोड़ा उलझा हुआ था। दिलचस्प, लू जिमिन की चंचल गाली। मेरे डेंटियन का बदला ले लो, मैं तुम्हें देर सवेर ढूंढ लूँगा।
से दूर देख रहे हैं एक इच्छा, ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन अपनी मुट्ठी भींच ली। उसी दिन लूजी इतना शरारती स्वभाव का था और वह पूरी तरह से साफ हो गया था। इसके बाद हेंग you Zong you Jianfei की हवा है। उनके पास वास्तव में अपने पूर्ववर्तियों की शैली है। उसके काले बाल घने हैं, झरने की तरह बह रहे हैं, एक लंबी तलवार पकड़े हुए हैं। आदमी की पूरी पीठ पहाड़ जैसी खुरदरी होती है। संपूर्ण व्यक्ति का स्वभाव म्यान से निकली तेज तलवार के समान है। ये चेन की आंखों को देखकर लगता है कि वह लंबा नहीं है, लेकिन वह सौम्य और दयालु है। खून के प्यासे हॉल में मौजूद लोग भी नीचे उतरे, दूर से ये चेन को देखा और भौहें चढ़ा ली। गाओ लाओ, क्या आपने उस आदमी में एक परिचित आभा देखी है? सफेद लबादे वाले युवक ने अपने बगल में भूरे बालों वाले बूढ़े व्यक्ति की ओर देखा। छिपी हुई आत्मा देखी नहीं जा सकती। भूरे बालों वाला बूढ़ा आदमी कैंगलोव पवेलियन से बाहर निकलते ही गुर्राने लगा। उस पर ज्यादा ध्यान दो, हो सकता है हम उससे कहीं मिले हों। खून के प्यासे हॉल के पीछे वे झेंगयांगजो के लोग हैं। उसकी आंखों में ये चेन ने वू चांगकिंग का बेहद उदास बूढ़ा चेहरा देखा। लड़का, तुम बुरी तरह मरोगे। दूरी से परे ये चेन अभी भी वू चांगकिंग की जानलेवा आंखों को देख सकता था। वू चांगकिंग की आंखें गायब थीं, हालांकि ये चेन बेहद अनिच्छुक थी, लेकिन फिर भी जी निंगशुन की खूबसूरत आंखों से जुड़ी हुई थी। पिछले प्रेमियों ने एक पल के लिए एक दूसरे को देखा, इसलिए ये चेनिक्सिन मदद नहीं कर सके, लेकिन आहत हुए। ये जी निंगशुन थे जिन्होंने थोड़ा सा भौहें चढ़ा ली। ऐसा लग रहा था कि ये चेन की आंखों में एक परिचित भावना महसूस हो रही थी और कुछ अजीब थे सुंदर आंखों में चमक। साथ ही ये चेन अब दिखाई नहीं दे रहा था और उसने अपना सिर घुमा लिया। नीलामी में आए लोग एक के बाद एक पीछे हट गए और ये चेन तिब्बती ड्रैगन मंडप के पिछले हॉल में आ गए। आप लोग, आज दृश्य अंतहीन है। यांगगे हमेशा बात कर रहे थे और हंस रहे थे। हालांकि ये चेन ने अपने चेहरे को ढकने के लिए एक विशेष मुखौटा पहन रखा था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि वह एक नज़र में ये चेन के गठन को देख पा रहे थे। वरिष्ठ ने उपहास किया। ये जानते हुए कि यांगगे छिपा नहीं था, ये चेन ने अपना भेड़िया सिर हटा दिया। मुखौटा और उसकी नाक की नोक को छूने से खुद को नहीं रोक सका। स्पिरिट स्टोन सौंपने और तियान की क्लब उठाने के बाद वह मुड़ा और चला गया, लेकिन यांगगे ने उसे रोक दिया। वरिष्ठ, क्या कुछ और है? ये चेन ने यांगगे लाजी को संदेह से देखा। छोटे लड़के, क्या तुम मेरे साथ तियानजुवान मेन में शामिल होना चाहते हो? उसने मुस्कुराते हुए ये चेन की ओर देखा और यांग जी अपनी सफेद दाढ़ी खुजा रहा था। द्वारा यह सुनकर ये चेन चौंक गया। तियान जुवान मेन किस तरह का अस्तित्व, रहस्यमय और शक्तिशाली दाचू यीदियान के तीन पूर्वजों ने उसे उकसाने की हिम्मत नहीं की। इस समय वह एक तनावपूर्ण स्थिति का निमंत्रण भेजेगा जिसके बारे में उसने कभी नहीं सोचा था। जुशी बहुत अचानक आया, जिससे उसका सिर थोड़ा चक्कर में आ गया।
वह डी हितियान जुआनमेन द्वारा देखा जा सकता था। क्या ये वास्तविक आग के कारण है? जू चेन ने अपने दिल में सोचा। इसके अलावा, वह किसी अन्य प्रशंसा के बारे में सोच भी नहीं सकता था जो तियान जुआनमेन को जगा सके। ये कैसा है? क्या आप रुचि रखते हैं? ये चेन को बेहोश देखकर यांग गे लाओ फिर मुस्कुराए। ये चेन ने फिर हँसते हुए प्रतिक्रिया व्यक्त की, बूढ़े लोगों को छोटे का मज़ाक उड़ाना चाहिए। मैं एक संकुचित भावना वाला युवा हूँ, मैं आपकी बूढ़ी आँखों में कैसे प्रवेश कर सकता हूँ? खेती करना कोई समस्या नहीं है, तियान जुआनमेन जो देखता है वह प्रतिभा है। यांग जी की बूढ़ी उपपत्नी एक दयालु बूढ़े दादा की तरह हँसी, बेशक, जो हम देखते हैं वह आपकी असली आग है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आपकी क्षमता है। जब इस बच्चे की बात आती है तो तियान जुवान मेन ने अपना चेहरा दिया और ये चेन ने स्वाभाविक रूप से उसका अनुसरण किया। वरिष्ठ, अगर मैं तियानिक्सुआनमेन में शामिल होता हूँ तो क्या इसका मतलब यह है कि मैं दाचू से पूरी तरह से अलग हो जाऊँगा और भविष्य में दाचू के मामलों में भाग नहीं ले पाऊँगा? ये चेन ने अपना रुख यथासंभव कम रखा और युवा पीढ़ी की विनम्रता रखी। तियानिक सुआनमेन के लोग दाचू की मुख्य सेनाओं के बीच विवादों में भाग नहीं लेंगे। ये सभी उम्र के द्वारपालों द्वारा निर्धारित नियम है। ये है। शेन चेन कराह उठा और ये चेन ने उसकी ठुड्डी को छुआ। यद्यपि तियान जुवान मेन रहस्यमय और शक्तिशाली है, उसके पास मज़बूत बंधन शक्ति है। उनका जन्म दाचू में हुआ और उनका पालन पोषण दाचू में हुआ। यदि वह दाचू से पूरी तरह बच जाता है तो हमेशा एक अजीब और जटिल भावना रहेगी। इसके अलावा, वह झेंगयांग में फिर से लड़ेंगे। जोग, उस दिन पहाड़ से नीचे गिराए जाने के लिए तुम्हें शर्मानी चाहिए। जल्दबाजी में जवाब मत दो, वापस जाओ और इसके बारे में सोचो, मेरे शब्द हमेशा मायने रखेंगे। ये चेन को कराहते देख यांग जी थोड़ा मुस्कुराई। इस तरह, मैंने अपने बड़ों को धन्यवाद दिया और रोंग इसके बारे में सोचने लगा। ये चेन ने एक उपहार दिया, फिर घूमा और छिपे हुए मंडप से बाहर चला गया। उसके जाने के बाद बैंगनी कपड़े पहने बूढ़ा व्यक्ति प्रकट हुआ जिसने उसे कल मंत्र तोड़ने के लिए आमंत्रित किया। पहली सीट पर दाचू की नई पीढ़ी में उनसे अधिक प्रतिभा है तो केवल उन्हें ही क्यों आमंत्रित किया जाए? यांगगे ने बैंगनी रंग के कपड़े पहने बूढ़े व्यक्ति की ओर देखा, संदेह करो, क्या इसलिए कि वह सचमुच अग्नि है? बिल्कुल नहीं। बैंगनी रंग पहने बुज़ुर्ग ने अपनी ठुड्डी खींची, जिसमें उनके भाषण में गहरे अर्थ थे, ये लड़का सथी तो र पर उतना सरल नहीं है। हालाँकि उसकी प्रतिभा उच्चतम नहीं है, वह एक विकल्प है और उसकी असली आग सामान्य प्रभुत्व नहीं है। उसका खून मायने रखता है। इस मामले के लिए भगवान से पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है। बूढ़े ने बैंगनी बूढ़े आदमी की ओर देखा। मैं उसे ढूंढना चाहता हूँ। बैंगनी रंग वाले बुज़ुर्ग ने गुस्से से कहा। वह शांत हो गई, तियानिक्सुआनमेन को मेरी ओर फेंक दिया और वह व्यर्थ ही गिर गई। कौन जानता है कि वह अब कहाँ पागल हो रही है। जैसे ही ये चेन मास्क के साथ तिब्बती ड्रैगन मंडप से बाहर निकले, उन्होंने दो परिचित साँसें ली।
पूर्व में हुआयुन है और पश्चिम में जी निंगशुंग है। एक पल के लिए मुझे एहसास हुआ कि वह व्यक्ति किसे घूर रहा था, लेकिन सतह पर वह अनजान होने का नाटक कर रहा था, और मैं शोरगुल वाली सड़क पर भीड़ के पीछे चल दिया। रास्ते में वह रुकता और रुकता, कभी कभी सड़क के किनारे चुनता और चुनता। हुआ यू और जी निंगशून का अंधेरे में छिपा हुआ प्रयास काफी अच्छा है, और उन्होंने दर्जनों सड़कों पर ये चेन का पीछा किया है। क्या तुम मेरा पालन कर सकते हो? सड़क पर एक दुकान पर ये चेन रुकी और उसने नीचे की ओर देखा। वह अपने मुंह के कोने में हंसने के अलावा कुछ नहीं कर सकता। मैं अपनी उत्पत्ति के बारे में नहीं सोचना चाहता। ऐसा कहने के बाद ये चेन को एक और पहचान का उल्लेख करना पड़ा। झेंगयांगजोग में वह न केवल एक शिष्य थे, बल्कि झेंगयांगजोग के सूचना मंत्रिमंडल के सदस्य भी थे। वे बचपन से ही शिक्षित थे। वह अक्सर जानकारी इकट्ठा करने के लिए पहाड़ से नीचे आते थे। उनका सबसे अच्छा कौशल ट्रैकिंग था। ट्रैकिंग में एक विशेषज्ञ के रूप में उनका ज्ञान किसी से कम नहीं है। दूसरों पर नजर रखने से कैसे निपटे ये भी उनके आवश्यक पाठ्यक्रमों में से एक है। हालांकि वह हुआयू और जी निंगशुन जितना अच्छा नहीं है, लेकिन जब इस ट्रैकिंग की बात आती है तो हुआयू और जी निंगशुन अभी भी बहुत पीछे हैं। पूर्व इंटेलिजेंस पवेलियन के एक सदस्य के बाद उनका व्यवहार और भी खराब है। फिर भी न जानने का नाटक करते हुए ये चेन हुआ यू और जी निंगशुन को एक दर्जन रास्तों पर ले गया। जब रात हुई, हुआ यू और जी निंगशुन पूर्व और पश्चिम से मिले, लेकिन ये चेन गायब हो गए। ये बच्चा आसान नहीं है, हुआयू ने ठंडे स्वर में कहा, लोगों को खो दिया और उसे बहुत गुस्सा आया। उनकी खेती हमसे बेहतर हो सकती है। जी निंगशुन, जो हमेशा शांत रहते थे, कराह उठे। लेकिन यह एक संभावना से इनकार नहीं करता है न्य, अर्थात वह बुद्धि केंद्रित वर्ग का सदस्य है और अधिकांश लोग उसका अनुसरण नहीं कर सकते। अध्याय छप्पन, वुजियान ये चेन सराय में लौट आया। जियोंगेर पहले से ही कमरे में था। पूरी चीज बिस्तर पर पड़ी हुई थी और बिस्तर स्पिरिट पत्थरों से भरा हुआ था, हर एक चमक रहा था। नहीं, ये देखकर ये चेन जानबूझकर बिस्तर के पास बैठ गई। मोटे छोटे आदमी, वहां बहुत सारे स्पिरिट स्टोन हैं, ये चेन ने कहा, और उसने कुछ टुकड़े अपने हाथ में ले लिए और जानबूझकर उन्हें अपनी बाहों में धकेल लिया। ये देखकर जियोंगेर का छोटा मोटा चेहरा अचानक काला पड़ गया। मुझे लगता है कि आपका भालू परिवार बहुत अमीर है। दूसरी ओर ये चेन को आगे बढ़ना था और कुछ स्पिरिट पत्थरों को फिर से पॉलिश करना था, लेकिन जियोंगेर ने पहले ही तैयारी कर ली थी और स्टोरेज बैग में स्पिरिट पत्थरों का एक बिस्तर रखने के लिए अपने हाथ लहराए थे। ये वही है जो आप मेरे दूसरे चाचा से तलाश रहे थे। आपके पास कम विचार हैं। जियोंगेर ने शाप दिया और अपना भंडारण बैग वापस अपने क्रॉच में डाल दिया। ये सुनकर ये चेन मदद नहीं कर सका, लेकिन उसकी नाक की नोक पर खांसी हुई। जियोंगेर ने वास्तव में इस दो दिवसीय नीलामी में बहुत मदद की। अन्यथा लोहे की चाबुक और टेंटिकल स्टिक विधि को गोली नहीं मारी जा सकती थी, और जियोंगेर उसकी मदद कर सकता था, और इसने उसे स्थानांतरित कर दिया। चिंता मत करो, मैं तुम्हें भविष्य में बहुत अधिक भुगतान करूंगा।
बेशक, आपको इसका भुगतान करना होगा, हमारे पास अभी भी आयु है। कट। ये चेन ने असहमति जताई, फिर जियोंगेर के खिलाफ झुक गए, अपनी उंगलियाँ जियोंगेर के खिलाफ रख दी और भौहें चढ़ाते हुए पूछा, मैंने सुना है कि आपका भालू परिवार हर साल उस प्राकृतिक स्पिरिट स्टोन खदान में कई आत्माओं को इकट्ठा करेगा। शी, क्या ये सच है? जब उसने ये सुना, जियोंग एर्क्सियाओ का चेहरा गुस्से से भर गया, आत्मा पत्थर की खदान का ज़िक्र मत करो, इसकी वजह से मेरा जियोन परिवार बहुत चिंतित नहीं है, और मैंने जो आत्मा पत्थर एकत्र किए हैं, वे कबीले के लोगों के लिए चिकित्सा उपचार के लिए उपयोग करने के लिए पर्याप्त नहीं है। मैं नहीं कर सकता। ये चेन का चेहरा अविश्वासी था। दाचू नानजियांग में क्यूई परिवार को छोड़कर कौन आपके भालू परिवार के साथ भ्रमित होने की हिम्मत कर रहा है? यह अधिक है। चलो और अधिक दें। मेरा भालू परिवार इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। चलो मेरा दुर्भाग्य कम था। संलग्न कर लिया गया होगा। हर परिवार का एक परिवार होता है, पवित्र मुझे पढ़ना कठिन है। ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन आह भर सकता है। परिवार के सती विचारों को मत देखो। धीरे आओ। ये चेन ने असहाय रूप से सिर हिलाया, मुड़ गया और जियोनगेर के कमरे से बाहर चला गया। अपने कमरे में ये चेन बिस्तर पर क्रॉस लेग करके बैठ गया। पवित्र आत्मा संघनित हुई और वाइल्ड रिफाइनिंग बॉडी विधि ने तुरंत काम किया। इसे क्लिक करें, इसे क्लिक करें। जल्द ही उसके शरीर में कंकाल के टकराव की आवाज़ फूट पड़ी। आग। सच्चे युवा ने अपने पूरे शरीर पर मेरिडियन हड्डियों को लपेट लिया और फाड़ने के दर्द ने उसे मदद करने में असमर्थ बना दिया, लेकिन घुरघुराने लगा, लेकिन वह कुमाई को डराने से डरता था और उसके पास था। नीचे आओ। बंजर परिष्कृत शरीर से तीन घंटे और फिर तीन घंटे की आत्मा के रस ने हड्डियों और हड्डियों को पोषण दिया। पूरे छह घंटे तक उसने एक लंबा थूक दिया। निमकी की आठ गुना खेती पूरी तरह से समेकित हो गई है। ये चेन को केवल ठंडक महसूस हुई क्योंकि उसने अपने कठोर शरीर को मोड़ दिया। जल्द ही वह मुड़ा और क्लब को बाहर निकाला। सैकड़ों हज़ारों स्पिरिट स्टोन्स। क्लब को मारने की कीमत के बारे में सोचते हुए ये चेन मदद नहीं कर सका, लेकिन थोड़ा दर्द महसूस हुआ। लेकिन बच्चे बाघ के लिए एक अच्छा छड़ी रहस्य रखने के लिए उसने सोचा कि यह अतिरिक्त पैसे के लायक होगा। टेंटेकल रॉड के प्राचीन स्क्रॉल एक सील के साथ उसके द्वारा थोड़े से तोड़ दिए गए थे। फिर उसने मंद मोमबत्ती की रोशनी में अस्थायी क्लब के रहस्य को ध्यान से समझा। मुझे नहीं पता, इससे उसे बहुत फ़ायदा होता है। छड़ी बंदूक की तरह होती है, लेकिन उनकी मरम्मत करना सबसे कठिन होता है। उनमें से तियानक्सुआन छड़ी समूह ने न केवल छड़ी के रहस्य को विस्तार से पेश किया, बल्कि कई तरीकों को भी समझाया। तियान्यू स्टिक का गठन हमले और बचाव में विभाजित, हमले और बचाव का एक संयोजन है। अंत तक अभ्यास करें, आप गठन को खेलने के लिए स्टिक की आभासी छाया का उपयोग कर सकते हैं। ये निश्चित रूप से स्टिक के रहस्य में कुछ रहस्यों में से एक है।
ये चेन अलग अलग रंगों को देख रही थी और गुप्त रूप से पांच लाख स्पिरिट पत्थरों में कोई सफेद फूल नहीं थे। कई घंटों की रोशनी के बाद वह उस छड़ी के रहस्य को सुझाने में भी सक्षम हो गया। हालांकि कर्मचारियों की मरम्मत करना कठिन है, एक बार जब इसे अंत तक विकसित कर लिया जाता है तो ये किसी भी तरह से किसी भी आध्यात्मिक अभ्यास से कमतर नहीं होता है। वास्तव में अच्छा, मन ही मन सोचते हुए वह घूमा और बाहर कूद गया, फिर अपने भंडारण बैग से एक डंडा निकाला। गुंजन, गुंजन। जल्द ही कमरे में एक शोर सुनाई दिया और हवा में लंबी छड़ियों के टकराने की गंध आती रही। उनके दिमाग में तियानगान क्लब की पद्धतियां उससे प्रवाहित होती हैं और वह क्लब के रहस्य में भी डूबा हुआ है। मैं नहीं जानता कि आप कब तेजी से नृत्य करते हैं, लेकिन इस समय उसके शरीर के बीच में छड़ी वाले भूत थे। हालांकि ये छड़ियां अव्यवस्थित थीं, लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए तो वे स्पष्ट रूप से छड़ी की छलांग के प्रक्षेप पथ का अनुसरण करती थीं। न जाने कितनी देर में एक से बढ़कर एक आकृतियां सामने आती जाती हैं और ऐसा लगता है कि उसके चारों ओर गैस मास्क की तरह एक कमजोर छड़ी का निर्माण हो गया है। इस समय उसने दरवाजा बंद कर दिया और एक गहरी सांस ली। रहस्यमय छड़ी विधि को सामान्य रूप से ठीक करना वास्तव में कठिन नहीं है। ये चेनफा ने अपने कर्मचारियों के साथ छड़ी के अभ्यास की खोज की और ये चेनफा ने पाया कि उनके अनुयायी कड़वे और समझ से बाहर थे और यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कई भिक्षु लाठी की मरम्मत करने के लिए तैयार नहीं थे। हालांकि कुछ खेती के बाद ये लाभ के बिना नहीं है। हेवनली वैन क्लब, आप आक्रामक और रक्षात्मक छड़ियों का एक समूह बनाने के लिए डांसिंग स्टिक की छाया का उपयोग कर सकते हैं। फिर यदि आप तलवार का उपयोग करते हैं तो क्या आप आक्रामक और रक्षात्मक तलवारों का एक समूह बनाने के लिए डांसिंग तलवार की छाया का भी उपयोग कर सकते हैं? वह बिस्तर पर बैठ गया और ध्यान से सोचने लगा, यह उम्मीद करते हुए कि छड़ी और तलवार के बीच समानता टेंटेकल छड़ी में पाई जा सकती है। यदि ऐसा है तो उसने सोचा कि उसकी रक्षा और आक्रमण बहुत बढ़ जाएगा। एक घंटे के कठिन विचार के बाद उन्हें और अधिक महसूस हुआ कि यह विधि संभव है। बस करो, वो पीछे कूदा और दहाड़ते हुए चिक्सिया शार्प तलवार खींच ली। तलवार बाहर, तलवार बंद, पैतरेबाजी, तिरछा स्लैश, रिवर्स कट। वह जो चालें उपयोग करता है वे सभी तियानिया क्लब विधियों पर आधारित हैं, जो तेज या धीमी नहीं है। आंदोलनों के एक समूह ने आंदोलनों की एक श्रृंखला का पालन किया और उसकी भौहें समय समय पर खींचती और कड़ी होती गईं। उन्होंने पाया कि हालांकि छड़ी और तलवार में कुछ समानताएं हैं, लेकिन कई अंतर भी हैं। जाहिर है, छड़ी वाली तलवारों की मरम्मत करना मुश्किल है और वह ऐसी छड़ियों और तलवारों की तलाश में है जो उसी तरह काम करें। तियानजियान तलवार संरचना के बारे में जानें जो तियानइन क्लब के समान है। हूँ।
हूँ। चिक्सियाओ की तलवार बीप करती रही और हर बार जब वह लहराता, तलवार की छाया दिखाई देती। समय के साथ उनकी तलवार उछालने की गति भी तेज हो गई है। इसके केंद्र में तलवार की परछाइयां धीरे धीरे बढ़ी हैं, लेकिन यह अव्यवस्थित दिखती है। हालांकि अभी टी समूह का प्रोटोटाइप ही है तलवारों के मामले में उसकी रक्षात्मक और आक्रामक ताकत बहुत मजबूत है। नीचा, आसानी से टूटा हुआ और अवरुद्ध। भोर में ये चेन ने चिक्सियाओ तलवार को बंद कर दिया। पुकारना। एक और गंदी सांस छोड़ी गई और वह मुड़ा और खुद को बिस्तर पर गिरा दिया। अपने सिर के पिछले हिस्से को दोनों हाथों से पकड़ लिया और अपनी आंखें धीरे से बंद कर ली। उसके दिमाग में छड़ी और रहस्यमय तलवार की पुनरावृत्ति हो रही थी। तियानजियान क्लब से तियानजियान तलवार निर्माण को साकार करना स्पष्ट रूप से दिन और रात की बात नहीं है। ये बात वह अच्छी तरह जानता था। मिस्ट्री पॉट शो रातों रात नहीं हुआ। धार तेज करने में समय और अभ्यास लगता है, जैसे एक लोहार तलवार को तेज करता है। एक अच्छी तलवार बनाने में हजारों हथौड़े लगते हैं। दुनिया के हथियारों के अपने फायदे हैं, लेकिन उन सभी का लक्ष्य एक ही है। मुझे आश्चर्य है कि जब ये चेन ने अपनी आंखें खोली और उसकी आंखों में एक आभास हुआ। तलवारें तलवारें, हेबर्दा और हथौड़ों और कुल्हाड़ियों में समानताएं हैं। चूंकि पूर्वज तियानजियान क्लब को समझ सकते हैं, मैं भी तियानजियान क्लब को समझ सकता हूँ। समय कोई समस्या नहीं है। जरूरत है धारणा की। अध्याय सत्तावन, तियानजी दान एक नया दिन आ रहा है और डच ब्लैक मार्केट नीलामी का आखिरी दिन आ रहा है। ऐसा लगता है कि आज नीलामी में पिछले दो दिनों की तुलना में अधिक प्रतिभागी हैं। भीड़ गंभीर दिखने वाले लोगों से भरी हुई है। पहले दिन जादुई हथियार की नीलामी हुई, दूसरे दिन रहस्यमय विधि की नीलामी हुई और तीसरे दिन अमृत की नीलामी हुई। दृष्टिकोण को देखते हुए आज जिस अमृत की नीलामी हुई वह असाधारण है। भीड़ को देखकर ये चेन कराहने के अलावा कुछ नहीं कर सका। एक वाक्य, बिल्कुल। जियोंग एरी की उत्सुक अधीरता मुर्गे के खून में थी। आज की नवीनतम कृति दाचू के भविष्य के मॉडल को बदलने की संभावना है। ऐसा गाय का कांटा, क्या आप आकाश को जानते हैं? जियोंग एर ने ये चेन की ओर देखा। चटाई, ये चेन ने शाप दिया, छह गुना भिक्षु क्षेत्र, लेकिन ये स्वर्गीय क्षेत्र उच्चतम खेती है और एक स्वर्गीय क्षेत्र हजारों वर्षों तक रह सकता है। यह उचित है। जियोंग एर रहस्यमय ढंग से बाहर आया और फुसफुसाया, क्या आप जानते हैं कि अंतिम नीलामी अमृत यहाँ क्या है? ये सुनकर ये चेन ने धीरे से सिर हिलाया। तियानजी दान, तियानजी दान। ये चेन जम गया। क्या इस समझ को सुनने से लोगों को स्वर्ग तक पहुंचने में मदद मिल सकती है? तो मैंने सुना है। जियोंगेर का उत्तर अस्पष्ट था। दचू में बहुत सारे लोग हैं और आकाश में काम करने वाले बहुत से लोग हैं और आकाश के शीर्ष पर कुछ लोग नहीं हैं और बहुत सारे भिक्षु हैं लगभग स्वर्ग में। उस दिन यदि आप लगभग स्वर्ग में भिक्षुओं को इसे लेने दें तो शायद इससे उन्हें स्वर्ग की ओर बढ़ने में मदद मिलेगी। आप कहते हैं कि मवेशी नहीं है। जियोंगेर के शब्दों को सुनकर ये चेन की भौहें मदद नहीं कर सकी। यदि जिंगदान का उस दिन वास्तव में इतना बड़ा प्रभाव था तो यह आज डच ब्लैक मार्केट नीलामी का मुख्य आकर्षण होगा।
ये कल्पना की जा सकती है कि यदि एक गुट का कोई व्यक्ति स्वर्ग क्षेत्र में टूट जाता है तो यह निश्चित रूप से दाचू के पैटर्न को प्रभावित करेगा। जियोंगेर के शब्द निश्चित रूप से अतिरंजित नहीं है, सिर्फ इसलिए कि उस दिन खेती करने वाले लोग बहुत शक्तिशाली थे। देखो, आज की नीलामी बिल्कुल बेहद भयंकर है। जियोंगेर ने आगे कहा, मेरे जियोन परिवार के पूर्वजों सहित मुख्य बलों के पूर्वज बहुत अधिक नहीं हैं, और वे सभी इस दिन का उपयोग सोने के लिए करना चाहते हैं। गिरे हुए स्वर्ग में प्रवेश करें। आपको पता होना चाहिए कि जो लोग शून्य क्षेत्र में खेती करते हैं वे 500 साल तक जीवित रह सकते हैं, और जो लोग इस क्षेत्र में खेती करते हैं वे 1000 साल की आयु निर्धारित कर सकते हैं, जो मर जाएंगे। ये कहते हुए जियोंगेर ने ये चेन को दूसरी मंजिल पर कई खूबसूरत कमरे देखने का संकेत भी दिया जो मुख्य बलों का प्रतिनिधित्व करते थे। देखो, आज की नीलामी, इन खूबसूरत कमरों में कोई लोग नहीं है और हर कोई ईरोन के पीछे तिब्बती ड्रैगन में छिपा हुआ है। कोर्ट की पहली मंजिल पर भीड़ है। आपका क्या मतलब है? तियानजी दान का रिश्ता बहुत बड़ा है, जो इतना मूर्ख होगा कि लोग देख सके कि इसे किसने लिया। जियोंगेर ने कहा, मैं ये कहने की हिम्मत करता हूँ, अगर आज लोगों को पता चलता है कि तियानजी दान ने जो बल लिया वह रक्त मंदिर है, नीलामी के बाद रक्त प्यासे मंदिर के लोगों का कई ताकतों द्वारा पीछा किया जाएगा और मार दिया जाएगा। भले ही वे मारे न जाएं, दाचू की मुख्य सेनाएं जल्द ही एकजुट हो जाएंगी और रक्तपिपासु मंदिर पर हमला करने के लिए अपने सैनिकों को उत्तर की ओर भेज देंगी। बेशक, अगर सैन जोग और सभी महान परिवारों के लोग तियानजी डैन को लेते हैं तो वही परिणाम होंगे। तो आज नीलामी के बाद अनिवार्य रूप से काले बाजार के बाहर एक तारांकन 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 लड़ाई होगी। ये चेन कराह उठे, यही सिद्धांत है। जियोंगेर ने सिर हिलाया। तो नीलामी में भाग लेने के लिए आने वाले सभी लोग पहचाने जाने के डर से अपनी उपस्थिति और भावना को छिपाने की पूरी कोशिश करेंगे। क्या तियानजी डैन जुआनमिन उस दिन नीलामी कर रहे हैं? क्या वह स्पष्ट रूप से दाचू बलों को लड़ने के लिए नहीं कह रहे हैं? मुझे एन पर संदेह होने लगा है ए तियान जुआनमिन के इस कदम के पीछे की प्रेरणा। लोग तियान जी डैन की नीलामी करने को तैयार हैं। ये देखना अच्छा है कि क्या आप इसे खरीद सकते हैं, यदि आप इसे सुरक्षित रूप से वापस ला सकते हैं, और यदि आप इसे ले सकते हैं तो आप इसे खरीदने के लिए मजबूर नहीं हैं, ठीक है। नीलामी के बाद हम में से अधिकांश तोप के लिए मांस बन जाएंगे। हर कोई तियानजी डैन का अपहरण कर लेगा जो हमारी देखभाल करेगा। जियोंगेर ने इसे हल्के में नहीं लिया और ये चेन का गंभीर रूप देखा। उन्होंने राहत में ये चेन के कंधों को भी थपथपाया। आश्वस्त रहे कि मैं यहाँ एक से अधिक बार आया हूँ। बच्चा, बातचीत के दौरान हिडन ड्रैगन पवेलियन का दरवाजा बंद हो गया। इस समय चाय पीने वाले और भाभी सभी मेज पर बैठे हैं। जैसा कि जियोंगेर ने कहा, दूसरी मंजिल पर मुख्य बलों का प्रतिनिधित्व करने वाले सुंदर कमरे खाली हैं और इस समय कोई नहीं है।
ये चेन ने लोगों की भीड़ के चारों ओर देखा, ज़्यादातर चेहरे, ज़्यादातर येरोन के पीछे। ये सोचते हुए वह अपने बगल में काले बालों वाले बूढ़े आदमी पर नज़र डालने से खुद को रोक नहीं सका। उसने ऊपर से नीचे देखा, एमबीए की उसके बगल में जेड है हेंग्यांगजो वू चांग किंग, या शायद ये बूढ़ा आदमी हेंगेजो व्यू जियानफेग है। ट्रैकलेस हवा का दृश्य दृश्य बदल देता है। मुझे कैसा लगता है कि हर जगह गड्ढे हैं। ये चेन ने आह भरी। यह मज़बूत लोगों के लिए एक मामला है, हम सिर्फ़ कुछ छोटे झींगा हैं। जियोंग एर उसे स्पष्ट रूप से देख सकता था और उसके बाद वह फिर भी फुसफुसाया, अगर मेरा जियोन परिवार इसे बर्दाश्त कर सकता है तो ये सबसे अच्छा है। जल्द ही सामने मंच पर यांगगे धीरे धीरे ऊपर चढ़ गया। उसने पहले एक नज़र नीचे फेंकी। उसने अपना गला साफ़ किया, अकड़, शुरू करो। फिर उसने अपनी बाहों से एक जेड बॉक्स निकाला। भले ही जेड बॉक्स बंद है, फिर भी उपस्थित लोग शून्य से निकलने वाले अमृत की गंध को महसूस कर सकते हैं। जुगुदान, मुझे नहीं लगता कि मुझे इसके औषधीय प्रभावों के बारे में ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत है। आधार मूल्य पचास हज़ार युआन है और मूल्य वृद्धि हर बार एक हज़ार स्पिरिट स्टोन से कम नहीं होनी चाहिए। अब नीलामी शुरू होगी। पाँच हज़ार, जैसे ही यांगगे के पुराने शब्द गिरे, किसी ने नीचे एक चिन्ह उठाया। साठ हज़ार, मेरे पास अस्सी हज़ार हैं। जैसे ही पहला अमृत निकाला गया, यह उत्पन्न हो गया लूटपाट। आज का अमृत पूरे जोरों पर होना चाहिए। कई दौर की नीलामी के बाद तसिंगी में एक बूढ़े व्यक्ति ने जुगे डैन की तस्वीर 150 000 में खींची। यांगगे के अंतिम निर्णय के बाद उसने फिर से एक सीलबंद जेड बॉक्स निकाला। She सुई डैन नीलामी शुरू करते हुए शुरुआती कीमत पचास हज़ार युआन है। साठ हज़ार। ये चेन को आश्चर्य की बात ये थी कि पहला प्रस्ताव उनके बगल में जियोंगेर का था। हाथों की इस जोड़ी ने चिन्ह को पकड़कर ऊपर उठाया, लेकिन ये जितना ऊँचा था, उतना ही ऊँचा था। क्या तुम्हारे पिता ने अपना गला नहीं धोया? ये चेन ने एक पल के लिए जियोंगेर की ओर देखा। मैंने इसे अपनी दुल्हन के लिए शूट किया, हे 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 हे। वाह, की कीमत एक लाख भेज दी गई। ग्यारह हज़ार। जियोंगेर ने मेज पटक दी और उछल पड़ा, उसकी आवाज़ इतनी तेज थी। पंद्रह हज़ार। दूसरी आवाज़ ने सीधे तौर पर इसे चिढ़ाया। आप अद्भुत हैं, मैं इसे अब और नहीं चाहता। जियोंगेर इतना हताश था कि वह बोली जारी रखना चाहता था, लेकिन वह इतना शर्मीला था। शायद क्योंकि जियोन परिवार को भी उस दिन बोली लगानी पड़ी, उसके दूसरे चाचा ने उसे ज़्यादा स्पिरिट स्टोन नहीं दिया। जियोंग एरी को हताश देखकर ये चेन को उसके लिए थोड़ा खेद हुआ। यदि उसने तीन सौ शून्य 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 युआन उधार लिया होता तो जियोनगेर इतना निष्क्रिय नहीं होता। स्वाभाविक रूप से यदि जियोनगेर शियु एरदान की तस्वीर लेने में असफल रहा तो वह स्वाभाविक रूप से जियोनगेर को मुआवजा देगा। मेरिडियन को ठीक करना एकमात्र चीज नहीं है जो जियू डैन कर सकता है। वह भी ऐसा कर सकता है। मेरिडियन उससे कहीं बेहतर है। यदि आप इसे नहीं ले सकते तो आप इसे नहीं ले सकते। दुल्हन को शिरोबिंदु से धोने से मैं ढक गया हूँ।
ये चेन हंसे, आप ये कर सकते हैं। यह अवश्य किया जाना चाहिए। ये चेन ने अपनी छाती थपथपाई और अन्य लोगों के लिए जंगली शरीर का उपयोग करना असंभव नहीं है। दोनों के बीच एक और अमृत की नीलामी नीचे की गई। यह एक ऐसा अमृत था जो महिलाओं को हमेशा जवान रखता था। मुझे लगा कि सभी महिलाएँ बोली लगा रही हैं। मैंने कभी नहीं सोचा था कि महान गुरुओं और कई दुष्ट बूढ़ों का एक समूह शर्माए हुए और मोटी गर्दन वाला होगा। दृष्टिगत रूप से महिलाओं के इस समूह के आधे से अधिक भाग को महिलाओं के लिए देखना आसान है। ये चेन ने अर्थपूर्ण ढंग से कहा, नीलामी जारी है। जब भी यांगगे अमृत बाहर लाएगा तो यह नीचे बहुत उत्साह पैदा करेगा, इसलिए मंडप महान तिब्बती ड्रैगन गुजरता हुआ प्रतीत हो रहा है। जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, नीलामी खत्म होती जा रही है। इस अवधि के दौरान जियोंगेर ने फिर से गोली मारी और कामोत्तेजक अमृत खरीदा। इस अवधि के दौरान ये चेन ने अपना अधिकांश समय सोने में बिताया और वह केवल पैसे के बिना ही सो सकता था। इस बीच एक चमत्कार हुआ, जिसे आठ सौ हजार युआन का पुरस्कार मिला और अंततः एक अज्ञात मजबूत आदमी ने उसकी तस्वीर खींची। अध्याय अट्ठावन, सात में जैसे ही रात होने वाली थी, पुराने मंडप ने भंडारण बैग से एक जेड बॉक्स निकाला जो शांत और स्पष्ट था। कहने का मतलब यह है कि यह जेड बॉक्स वाकई काफी कीमती है। इसे लिंग्यू ने बनाया था। ये चमकदार और रून्स से भरा हुआ है। इस पर तीन मोहरे भी हैं जिससे आप अंदर देख सकते हैं। एक बैंगनी अमृत चुपचाप पड़ा हुआ है। तियानजी दान, ये तियानदान है। अंततः प्रतीक्षा करें। जैसे ही जेड बॉक्स बाहर निकाला गया, कमरे में मौजूद सभी लोगों की आंखें चमक उठी और हर कोई सीधे बैठ गया और जेड बॉक्स को घूर घूर कर देखने लगा। कई लोगों की सांसें पहले से ही उखड़ रही थीं। आपको पता होना चाहिए कि जेड बॉक्स में मौजूद अमृत दाचू के अगले मॉडल को बदलने की दवा हो सकता है। जल्दी करो, ये तियान जी डैन है। कोने में जियोंगेर ने जेड बॉक्स को देखा और ये चेन को फिर से धक्का दिया। क्या आप यहाँ हैं? ये चेन जी लिंग ने अपना सिर उठाया, अपनी नींद भरी आंखों को मलने में बहुत देर कर दी। नायांग मंडप के पुराने हाथों में जेड बॉक्स को देखा और जेड बॉक्स में बैंगनी लिंगदान को स्पष्ट रूप से देख सकता था। क्या वह तियान जी डैन है? ये चेन ने अपने होंठ चाटे। उत्कृष्ट। ऐसा लगता है कि हमारे पास आधा सेंट भी नहीं है। मैं तुम्हें बेचने का जोखिम नहीं उठा सकता। ध्यान के केंद्र में यांग जिदान के अनुग हुई पुराने जेड बॉक्स को हवा में लटका दिया गया था। तियान जी डैन ये स्वर्ग में लोगों को स्वर्ग में प्रवेश करने की अनुमति दे सकता है। बेशक ये संभव है कि यदि आप स्वर्ग में प्रवेश कर सकते हैं तो ये सिर्फ आपके अच्छे भाग्य पर निर्भर करता है। संक्षेप में परिचय देते हुए यांगगे ने बेहोश होकर कहा, तियान जी डैन आरक्षित मूल्य पाँच सौ शून्य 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 युआन है और मूल्य वृद्धि दस हजार स्पिरिट स्टोन से कम नहीं होनी चाहिए। अब नीलामी शुरू होगी। पाँच दशमलव पाँच शून्य शून्य हजार स्पिरिट पत्थर। इस कीमत पर बहुत से लोग अनजाने में इसे निगलने से बच नहीं सकते।
यदि यह एक मार्शल आर्ट या एक परिवार नहीं है, जिसमें इतने सारे आध्यात्मिक पत्थर हैं, तो बहुत से लोग ये समझ चुके हैं कि शुरू से ही जी डैन का उनके साथ आधा प्रतिशत भी कोई संबंध नहीं है। इस आरक्षित मूल्य ने ही कई लोगों की जान ले ली है। पाँच सौ पचास हजार। हालाँकि अभी भी हैं बहुत से लोग जो अमीर हैं और कोई तुरंत इसके लिए बोली लगाएगा, और उस व्यक्ति का परिचय देने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वह येरोव के पीछे है, ये कहने की कोई आवश्यकता नहीं है कि उसकी गहरी नींव है। छह सौ हजार, आठ लाख, आठ सौ, शून्य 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 तियानजी डैन को गोली मारना चाहते हैं। मेरे पास दस लाख हैं। एक दशमलव एक मिलियन, एक दशमलव तीन मिलियन। जब पहले व्यक्ति ने प्रस्ताव पर बोली लगाई तो ऐसा लगा मानो एक श्रृंखलाबद्ध प्रतिक्रिया शुरू हो गई हो। ऐसा लग रहा था कि पूरा तिब्बती ड्रैगन मंडप फट गया था, और जब भी कोई पुरस्कार के लिए चिल्लाता था तो कमरे में हर कोई उत्साहित हो जाता था। एक मिनट से भी कम समय में तियानजी डैन की कीमत पाँच सौ शून्य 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 के आधार मूल्य से बढ़कर दो मिलियन से अधिक हो गई। एक छोटी सी पहाड़ी पर बीस लाख स्पिरिट पत्थरों का ढेर लगाया जा सकता है, किसी ने कहा, और वह ऊपर देखना नहीं भूला, मानो वह उस आध्यात्मिक पत्थर के पहाड़ को देख सकता हो जिसकी उसने कल्पना की थी। अस्सी मिलियन स्पिरिट स्टोन के बिना आप इस दिन की खामोशी को सहन नहीं कर सकते। ये चेन कोने में करा उठी। हालाँकि बोली लगाने वालों को समायोजित करना आसान है, लेकिन उन्हें लगता है कि न तो बड़ा परिवार और न ही मार्शल आर्ट के दिग्गज अभी तक नीलामी में शामिल हुए हैं। अंतिम विश्लेषण में वे मुख्य प्रतिस्पर्धी शक्ति हैं। जैसा कि जियोंग एर ने कहा, तियानजी डैन का रिश्ता बहुत मजबूत है, जो एक गुट की मदद करने के लिए पर्याप्त है और एक गुट पर कहर बरपाने के लिए पर्याप्त है। दो दशमलव तीन मिलियन, ढाई मिलियन। नीचे तियानजी डैन की नीलामी अभी भी भयंकर है और उसकी कीमत भी तेजी से बढ़ रही है। कई दौर की नीलामी के बाद अधिकांश लोगों की समुद्र तट पर गोली मारकर हत्या कर दी गई। वे जिन लाखों स्पिरिट पत्थरों का दावा करते हैं, वे इस नीलामी में पर्याप्त नहीं हैं। दूसरे शब्दों में, तियानजी डैन नीलामी वास्तव में अभी शुरू हुई है। पाँच लाख। बेशक अंधेरे में एक बड़ी ताकत थी और सीधे कीमत बढ़ाकर पाँच मिलियन कर दी गई, लेकिन जिन लोगों ने पहले ही बेतहाशा बोली लगा दी थी, उनकी अचानक मृत्यु हो गई। गोपनीयता में बड़ी ताकतें बहुत पारदर्शी प्रतीत होती हैं। तियानजी दान का मूल्य बहुत महान है। इसे तीन या चार मिलियन स्पिरिट पत्थरों द्वारा नहीं पकड़ा जा सकता। ये बस निर्णायक लड़ाई को आगे आने की अनुमति देता है। मैं देख सकता हूं कि किस सेना को अनुमति नहीं है। पाँच मिलियन, ये पाँच मिलियन है। जियोंगेर ने स्वर्ग जाने के लिए उत्साहित होकर ये चेन को पकड़ लिया। शायद ये पेशकश आपके भालू परिवार द्वारा की गई थी, शायद।
जैसा कि उन्होंने कहा, ये चेन का हाथ भी जानबूझकर जियोंगेर के पैर पर रखा गया था, जिसमें वसा का एक टुकड़ा था, और तब ये बहुत खुरदरा था। बाद चारों ओर घूम गया, शायद जियोंगेर इतना उत्साहित था कि उसे कभी दर्द महसूस नहीं हुआ। पाँच मिलियन युआन की ऊँची कीमत ने इस समय लगभग सभी को हरा दिया है। पाँच दशमलव पाँच मिलियन, किसी ने नीचे कीमत बढ़ा दी। छह लाख, छह दशमलव पाँच मिलियन। जैसा कि ये चेन ने कहा, आठ मिलियन स्पिरिट स्टोन के बिना तियानजी डैन को पकड़ना बहुत मुश्किल है। कीमत बढ़कर छह दशमलव पाँच मिलियन हो गई है, जो पहले से ही दाशिजिया की क्षमता से परे है। मत पूछो, बड़ा परिवार लगभग खत्म हो गया है। ठीक है, मेरा जियोन परिवार खेल से बाहर हो गया है। जियोनगेर ने सिर हिलाया। छह दशमलव पाँच मिलियन आपके भालू परिवार को भुगतान करना होगा। ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन अपना सिर घुमाया। बेशक मैंने भुगतान किया। जियोनगेर ने इसे टाला नहीं। लेकिन इसका मतलब यह है कि मेरी जियोन परिवार की संपत्ति लगभग खाली है। हालाँकि तियानजी दान कीमती है, इसे अपने साधनों के भीतर किया जाना चाहिए। अगर इसे ले भी लिया जाता है तो इसे दोबारा लौटाना सुरक्षित नहीं हो सकता है। भले ही सुरक्षा बेल्ट वापस कर दी जाए, मेरे पूर्वजों को आकाश में मानचित्र बनाना मुश्किल हो सकता है। ये बोलते हुए जियोंगेर ने असहाय रूप से अपना सिर हिलाया, ऐसे अमृत के लिए वह दिवालिया हो गया। यह एक बड़ा दांव है और मेरा जियोन परिवार जुआ नहीं खेल सकता। ये सच है, ये चेन कराह उठे। अगर उन्हें महँगे चाय चावल के बारे में पता नहीं था तो जियोंगेर के पिता ने इसे अच्छा माना। वे इस जुआ को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। एक बार जब वे हार जाते हैं तो परिणाम अकल्पनीय होते हैं। सात मिलियन तियान जिदान की नीलामी नहीं रुकी। इसमें मार्शल आर्ट शामिल था, जो सैन जोंग और ब्लडलस्ट पैलेस के आंकड़ों को दर्शाता था। सात दशमलव पाँच मिलियन, आठ मिलियन। हालाँकि तियानजी डैन की कीमत निश्चित रूप से अभी भी बढ़ रही है, और यही ये चेन की अपेक्षा से अधिक है। नीलामी समाप्त हो रही है। तियानजी डैन की कीमत पहले ही लगभग 10 मिलियन स्पिरिट स्टोन तक पहुँच चुकी है। नौ दशमलव पाँच मिलियन, लेकिन कीमत अभी भी बढ़ रही है। हिडन ड्रैगन पवेलियन में लंबे समय तक छिपने के बाद अनुभवी यांगगे ने चारों ओर देखा, उनकी आँखें तेज थीं, वह संरचना के माध्यम से देखने में सक्षम लग रहे थे और उन यादृच्छिक मरम्मत को नजरअंदाज कर दिया और कुछ लोगों के लिए रुक गए। सौ लाख। जल्द ही कोने से एक आवाज आई और ये चेन और जियोंग एर मदद नहीं कर सके लेकिन अपना सिर झुकाया क्योंकि जिस व्यक्ति ने पुरस्कार के लिए चिल्लाया वह काले बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति था जो उनके बगल की सीट पर बैठा था। इसी तरह हॉल में मौजूद सभी लोगों ने ऊपर देखा। दस मिलियन की पेशकश करने का साहस करें, ये बिल्कुल भी धन नहीं है जो भिक्षुओं और परिवार महल के पास हो सकता है। खून के प्यासे और तीन मामले जिन्होंने कीमत दस मिलियन लगाने की हिम्मत की। एक मंदिर में तीन, वो किस तरफ है? ये चेन ने काले बालों वाले बूढ़े आदमी की ओर देखा। अपने दृष्टिकोण से निस्संदेह वह मनुष्य की उत्पत्ति को नहीं देख सका।
एकमात्र बात जो निश्चित थी वह ये थी कि वह महल के तीन संप्रदायों में से एक से संबंधित था। वह और जियोंगेर अब उम्मीद करते हैं कि उनके बगल में काले बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति हिंग्यू जो व्यू जियानफे की गंध है। यदि ऐसा है तो तियानजी डेनरो वास्तव में सुरक्षा बेल्ट से लौट आए हैं और पहचाने नहीं गए हैं। हिंग यूएजोव शायद मौन का दिन मनाना संभव है। इस तरह वे हिंग यूएजोव से संबंधित हैं, लेकिन उन्होंने एक विशाल पेड़ पकड़ रखा है जो हजारों वर्षों तक नहीं गिरेगा। लेकिन जियोंग एर और ये चेन को भी पता था कि यह काले बालों वाला बूढ़ा आदमी शायद क्विंडियोनेजोव, झेंग्यांगजोग और ब्लड थर्स्टी टेम्पल भी है। यदि ऐसा है तो यह उनके हिंग यूएजोव के लिए अच्छी बात नहीं है। काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने 10 मिलियन की पेशकश की, जिसने स्वाभाविक रूप से सभी का ध्यान आकर्षित किया और कई मजबूत लोगों ने गुप्त रूप से उसे देखा। 10 मिलियन स्पिरिट पत्थर, लेकिन कीमत में अभी भी वृद्धि हुई है। यांगे की पुरानी आवाज ने तिब्बती ड्रैगन मंडप में सन्नाटा तोड़ दिया। बस बहुत देर तक कोई नहीं बोला। पाउंड यांगगे के अंतिम दृढ़ संकल्प के साथ तियानजी डैन की नीलामी समाप्त हो गई और नौवें ब्लैक मार्केट की तीन साल की नीलामी का भी मतलब था कि यह समाप्त हो गया था। नीचे भीड़ अभी भी विचारों से भरी हुई थी। जल्द ही दो दो व्यक्ति उठकर जाने लगे। ये तभी हुआ जब कोने में काले बालों वाला बूढ़ा आदमी खड़ा हुआ। उसने वास्तव में पूरे हिडन ड्रैगन पवेलियन को छुआ। एक से अधिक लोगों ने गुप्त रूप से काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति को देखा। हर कोई उसकी पहचान जानना चाहता था और यहाँ तक कि उस दिन चोरी करने के लिए अधिक लोगों को मारना और अधिक सामान प्राप्त करना चाहता था। रवैये को देखते हुए वह तियानजी डैन को सुरक्षित बाहर निकालना चाहता था। ये थोड़ा मुश्किल था। उस आकृति को चारों ओर देखते हुए जो निकल रही थी, ये चेन चुपचाप करा हो थी। वहां इसका उत्तर देने के लिए कोई तो होगा। जियोंगेर ने धीरे से बुदबुदाया, मुझे लगता है कि वह एक ऐसा व्यक्ति है जो रक्त महल है। इस महान चू शक्ति में केवल तीन रक्त महल हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कौन है, चलो चलें। अध्याय उनसठ, चौकड़ी संघर्ष तिब्बती ड्रैगन मंडप से ये चेन और जियोंग एर ने जानबूझकर भीड़ का पीछा किया और बाहर चले गए। यहाँ ले लो। जियोंगेर ने 2000 के साथ ताबीज सौंपे। चेन ने कहा, खतरे में पहले स्वर्ग जादू का प्रयोग करें, फिर हजार शब्दों वाले मंत्रों के साथ छोड़ दें। वे क्रूर लोग चुप्पी चुरा लेंगे। डैन, सामान्य तौर पर कुछ लोग हमें लूटते हैं। बुरा एहसास होने पर मुझे कैसा महसूस होता है? ये चेन ने हजार लाइन वाले आकर्षण प्राप्त करते हुए कहा। ठीक है, मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हें सुरक्षित रखूंगा। जियोंगेर ने आत्मविश्वास से ये चेन को खींचा और सीधे बाहर चला गया। आगे ये भूतिया काले बाजार का निकास है और भीड़ एक लहर की तरह उमड़ रही है। इसके अलावा जो कोई भी नीलामी में भाग लेने के लिए डच ब्लैक मार्केट में आता है उसकी अपनी तैयारी भी होती है। उनमें से अधिकांश हजार रेखा प्रतीकों के समान मंत्रों का उपयोग करते हैं। जैसे ही वे डच ब्लैक मार्केट से बाहर आते हैं, उनमें से हर एक दौड़ता है और गति वास्तव में कवर नहीं होती है।
सचमुच मत कहो, ये निम्न स्तर के भिक्षु समाप्त हो गए और इसमें कुछ भी गलत नहीं था। हाँ, तियानजी डैन को फिल्माया गया है, लेकिन जो भी मजबूत है वह अपनी किस्मत आजमाना चाहता है। इस वक्त किसे फुर्सत है कि तुम्हारे लिए दो अखरोट और बेर ले आऊं। जाना। निचली दुनिया से बाहर निकलने के तुरंत बाद ये चेन और जियोंगेर ने आकर्षण की एक हजार लाइनें पोस्ट की और सीधे हिंग युएजोग की ओर चल पड़े। कुंग फू प्रयास के साथ दोनों दस मील से अधिक समय तक बेतहाशा दौड़ चुके हैं। देखो, मेरी बात सुनो, ये सही है। जियोंगेर अपने सीने से मुर्गे की टांग निकालना भूले बिना भाग गया। मुझे आशा है कि आप सुरक्षित लौट सकेंगे। ये चेन सतर्क थी, पूरे रास्ते करीब से देख रही थी। उछाल, इसे खोजें। जल्द ही उनके पीछे एक शोर सुनाई दिया। एक त्वरित नजर में उन्होंने देखा कि एक पहाड़ी की चोटी एक ही हथेली से ढह गई थी। ये बंद हो गया। दोनों ने गति और दिशा पकड़ते हुए पीछे देखा। इस शर्मिंदगी ने ये चेन को अपनी जीभ फिसलाने पर मजबूर कर दिया। दूर से देखने पर भूतिया काले बाजार की दिशा, शून्य में झिलमिलाती आकृतियां, आकाश का अद्भुत रहस्य और महिमा बहुत सजीव दिखाई देती है। क्या हम मनोरंजन देखने चले? जियोंगेर ने ये चेन पर नजर डाली। बकवास मत करो, ये चेन ने डांटा। वे सभी निर्दयी लोग हैं जो सूखी रेक बना रहे हैं और बॉल मीट में बदल रहे हैं। मैं अभी बात करूंगा। उछाल, खोदना। जैसे ही जियोंगेर के शब्द गिरे, दूर एक और पहाड़ी ढह गई और उसकी आवाज पहले से भी तेज हो गई। यह अजीब था जब वे दोनों आश्चर्यचकित थे, क्योंकि एक जंगली समूह शून्य में लड़ रहा था। वे लड़ने की दिशा में उनके पास आए और संख्या कम नहीं थी। उन्होंने सभी तरह से हमला किया। शून्य लगातार गरज रहा था। जहां भी वे गुजरे वहां कई पहाड़ ढह गए, खून के छींटे पड़े और चमकदार चंद्रमा को तारांकन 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 घूंघट से ढक दिया गया। मैं सचमुच डर गया हूं कि क्या होने वाला है। जियोंगेर चिल्लाया, सीधे मुर्गे की टांग फेंकी और जमकर चढ़ गया। ये चेन पीछे नहीं हटे। हालांकि कियानिक्सिनफू की गति तेज थी, लेकिन लड़ाई के बाद जंगली लोगों का गिरोह खाली था। यदि ये तेज था तो यह उनसे दस गुना अधिक तेज था। अगर कोई सच में उन्हें घूर कर देखे तो ये और भी बेमतलब है। निश्चित रूप से पलक झपकते ही एक इंद्रधनुष आकाश को पार कर गया। उसका शरीर खून से लथपथ था और उसके रवैये पर कोई चोट नहीं आई। जल्दी करो। ये देखकर ये चेन और जियोंगेर पूरे जोश में थे और उन्माद में भाग गए। मैं तुम्हें कहाँ बचा सकता हूँ? पीछे से एक कोल्ड ड्रिंक आई और एक दर्जन से अधिक आकृतियां एक दूसरे के पीछे चली गईं। शुरुआत में एक व्यक्ति के पास एक जानलेवा बैंगनी तलवार थी और एक तलवार ने एक तलवार को काट दिया, जिससे पिछले जीवन को दो भागों में विभाजित कर दिया गया। आसमान खून से सना हुआ था, लेकिन एक भंडारण बैग खाली जगह से गिर गया, जिसे आदमी ने इशारा किया। क्यों, मैं अब भी इसे अकेले निगलना चाहता हूँ। ताना तुरंत सुना गया। जैसे ही उसने उस आदमी का सिर काटा, वो तुरंत हमले का निशाना बन गया।
क्या शोर उन्मादपूर्ण था और आदमी शक्तिशाली था, लेकिन दर्जनों खाली हमलों को रोकना मुश्किल था। उछाल, खोदना, इस भूमि को तुरंत अव्यवस्थित कर दिया गया। आइए ये चेन और जियोंगेर को फिर से देखें। लड़ाई फैलने के कारण वे चौंक गए और उड़ गए। जियोंगेर पूर्व की ओर गिर गया और उसका मोटा शरीर जमीन पर गिरने से पहले एक दर्जन बड़े पेड़ों को तोड़ गया। ये चेन और भी अधिक दुखी थी। उसका पलटा हुआ शरीर एक पत्थर के टुकड़े टुकड़े हो गया और लगभग वहीं पर मर गया। उड़ा दिया। जैसे ही वह उठा, ये चेन ने खून उगल दिया। लड़ाई अव्यवस्थित थी, उसकी आंखें धुंधली थीं, या शायद बहुत दूर तक उसे जियोंगेर का चित्र नहीं मिल सका। धत्तेरी की, ये चेन चिल्लाया, एक पत्थर के पीछे छुपते हुए वह लड़खड़ाता हुआ शून्य में देखता रहा। उस अंतराल में एक दर्जन से अधिक खाली नीदरलैंड एक भंडारण बैग से टकराए। इतना ही नहीं, जू के भंडारण बैग में जो खजाना है वह बहुत ही असाधारण है। भगवान के इंद्रधनुष सभी दिशाओं में उड़ते हैं। बिना कुछ कहे वे सभी लड़ाई में शामिल हो गए। लड़ाई बढ़ती गई और लड़ाई भयानक हो गई। ये जानवरों का झुंड है। ये चेन को फिर से खांसी के साथ खून आया, लेकिन उसने खड़े होने की हिम्मत नहीं की और अपनी चोटों से जल्दी ठीक हो रहा था। उड़ा दिया, उड़ा दिया। एक के बाद एक शून्य में रक्त के फूल खिले, मारकाट बहुत हुई, भयंकर युद्ध हुआ और दो खाली राज्य हाथापाई में मारे गए। उछाल, खोदना, शून्य में लगातार गर्जना हो रही है, न केवल यहाँ बल्कि अन्य दिशाओं में भी, और युद्ध हो रहे हैं। जो लोग कुछ समय पहले तिब्बती ड्रैगन मंडप में नीलामी में बैठे थे, इस वक्त युद्ध की गर्मी भरी हुई है। ये सब गड़बड़ है। लड़का, क्या तुम अभी भी जीवित हो? पत्थर के पीछे ये चेन की कमर से लटका हुआ वॉयस नोट चमक रहा है और जियोंगेर की आवाज अंदर गूंज रही है। जियोंगेर की आवाज सुनकर ये चेन ने हल्की आह भरी और उसे यह साबित करने के लिए एक संदेश दिया कि जियोंगेर अभी भी जीवित है। आप स्तब्ध रह गए, लगभग आपको मार डाला। ये चेन ने नोट पर शाप दिया। दुर्घटनाएं तो दुर्घटनाएं हैं। जियोंगेर ने नोट में खांसते हुए कहा, जल्दी करो, तुम्हें यहाँ ज्यादा देर रुकने की जरूरत नहीं है। तुम पश्चिम जाओ, मैं पूर्व जाता हूँ। चलो हेंग्यूजोग से मिलते हैं, सावधान रहें। आप वही हैं। शून्य पर आखिरी नजर डालकर ये चेन ने अपने घायल शरीर को खींच लिया और पश्चिम की ओर भाग गया। उसके पैरों पर दूसरा हजार रेखा वाला आकर्षण रखा गया और उसकी गति काफी बढ़ गई। हालांकि स्वर्ग को कोई परवाह नहीं थी। अभी वह तीन पांच मील ही चला था कि अंतराल से एक आवाज आई। जब आप दूर देखते हैं तो यह एक गपशप की थाली है। ये निश्चित ही बहुत बड़ा हत्यारा है। सारा शरीर चकाचौंध आंखों से भरा हुआ है। मजबूत पकड़ दुनिया के एक तरफ को कवर करती है। ये चेन, जिसने अभी अभी हजार लाइन आकर्षण का उपयोग किया था, को दबाव से रोक दिया गया था। यह एक बड़ा खेल है। ये चेन कठोरता से खड़ा हुआ और एक पहाड़ की ओर भागा। उछाल। जैसे ही उसने प्रवेश किया, शून्य में एक गर्जना हुई और एक तारांकन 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 शरीर शाही हवा में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। वह काले बालों वाला बूढ़ा आदमी था जिसने उस दिन जी डैन की तस्वीर ली थी।
ये चेन ने उस आदमी को एक नज़र में पहचान लिया और उसकी शक्ल बेहद गरिमापूर्ण हो गई। काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने तियानजी डैन की तस्वीर खींची है और कई मज़बूत लोगों ने उसका अनुसरण किया होगा। यह अच्छी खबर नहीं है, जिसका मतलब है कि पहाड़ जल्द ही कई ताकतवर लोगों का युद्ध क्षेत्र बन जाएँगे। निश्चित रूप से काले बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति पूरी तरह से विनाश के आकाश में उड़ गया और उसके पीछे तियानहोंगहोंग ने पीछा किया। चीख। पूर्व में आत्मिक जानवरों की दहाड़ सुनाई दी और एक दर्जन से अधिक लोग जानवरों को नियंत्रित करने के लिए आए। हूँ। पश्चिम की ओर एक उड़ती तलवार ने शून्य को छेद दिया और प्रत्येक उड़ती तलवार पर एक आकृति खड़ी थी। निशाना ज़ाहिर तौर पर काले बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति था। उछाल। दक्षिण की ओर बादल घुमड़ रहे थे और आकाश फट रहा था और हज़ारों शव गिरते प्रतीत हो रहे थे। गुंजन। उत्तर में देवताओं का एक निरंतर इंद्रधनुष भी है, जो बेहद तेज है, जिस पर विभिन्न जादुई शक्तियाँ और भयानक हत्यारे लटके हुए हैं। ठीक है, पूर्व, पश्चिम, दक्षिण और उत्तर चारों दिशाओं में बहुत से बलवान मारे गए हैं। कहने की ज़रूरत नहीं है, हर कोई एक आरामदायक दिन के लिए आया था। अध्याय साठ, शिट बूम। खोदना। मज़बूत चौकड़ी बिना किसी टिप्पणी के पहाड़ों में भाग गई। मौके पर दो ऊँचे ऊँचे पहाड़ टूटकर गिर गए। ये चेन, जो पहाड़ों के बीच था, ने खुद को फिर से लगाया। अरे, क्या वही ईमानदार है? ये चेन मदद नहीं कर सका, लेकिन बजरी के ढेर से शाप दिया, काले बालों वाले बूढ़े आदमी को डांटा जो पहाड़ों पर भाग गया, ताकि वह भी दुर्भाग्य का सामना करे। तियान जी डैन को छोड़ दो। ली शून्य से चिल्लाया, ये चेन जी लिंग को एक चट्टान की दीवार के नीचे छिपने दो। मुझमें इसे लेने की क्षमता है। काले बालों वाला बूढ़ा आदमी आकाश की ओर चिल्लाया। आकाश की गति चरम पर पहुँच गई और उसके सिर के ऊपर अफवाह की प्लेट फिर से खिल उठी। यह एक शक्तिशाली व्यक्ति है जो पहले ही लगभग स्वर्गीय राज्य के करीब पहुँच चुका है। यदि आप अकेले लड़ते हैं तो आपको यहाँ किसी का डर नहीं है, लेकिन आपको खाली राज्य का सामना नहीं करना पड़ेगा। यदि वह इस तरह से लड़ता है तो परिणामों की कल्पना करना कठिन नहीं है। मौत की तलाश करो। सभी दिशाओं में ताकतवर लोग और आकाश में तलवारों की छाया, ताड़ के पेड़ों के निशान और जादुई वस्तुओं को बुलाया गया। ये देखकर काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति ने गपशप की थाली हटा दी और खुद को बचाने के लिए जल्दी से बड़ा हो गया। उछाल उछाल। गॉसिप बोर्ड पर चौकड़ी ने एक के बाद एक हमले किए। क्लिक करें। उछाल। एक के बाद एक दो आवाज़ें आई और गपशप की थाली फट गई और काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति की पीठ पर भी चोट लग गई और उसके शरीर से खून बहने लगा। वापस आएँगे। शराबी कराह उठा और काले बालों वाले बूढ़े आदमी ने शून्य की ओर इशारा किया। तुरंत एक बवंडर आया और उसे निगल गया। क्या आप जाना चाहते हैं? एक बड़े जंगली आदमी ने गुर्राया, अपनी तलवार घुमाई, पाँच फुट लंबी तलवार से वार किया और बूढ़े आदमी के पीछे हटने का रास्ता काट दिया। काले बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति घायल हो गया और भावर से गिर गया।
इससे पहले कि वह अपनी आकृति को स्थिर कर पाता, स्वर्गीय हमला पहले ही आ चुका था। क्या शोर बढ़ गया और काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति के शब्द द्वेष से भरे हुए थे, लेकिन वह फिर भी अंत से बच नहीं सका। उसे मरने देने के बाद वह जो भंडारण बैग ले जा रहा था वह भी फट गया और सारी सामग्री शून्य में बिखर गई, प्रत्येक चमकती हुई और गिरती गई। तियानजी दान। किसी ने जेड बॉक्स देखा जिसमें तियानजी डैन डी एच था और तुरंत अपना बड़ा हाथ प्रकट किया। गुंजन। इससे पहले कि वह आदमी जेड बॉक्स को छूता, तलवार चलाने वाले ने उसकी बांह को तिरछी तरफ से काट दिया। जेड बॉक्स एक निस्वार्थ चीज बन गया, तियानजी दान से भरा, जिसने सभी को पागल कर दिया। लड़ाई बेहद भयंकर हो गई, खून और बारिश से आकाश भर गया और खाली क्षेत्र में मजबूत अक्सर शून्य में गिर गया और गिरावट में बदल गया। रक्त पुष्प। नीचे ये चेन का दिल धड़क रहा था। वे सभी खाली राज्य के क्रूर लोग हैं। लड़ाई के दृश्य ने वास्तव में पहाड़ को धक्का दे दिया और एक पल में जमीन टूट गई, और आप गलती से किसी को थप्पड़ मार सकते हैं। आप इसे पीकर खत्म कर सकते हैं। इस समय एक रोशनी शून्य में गिरी और ये चेन के सामने पत्थर में एक बड़ा चाकू धंसा हुआ था, जिस पर खून के धब्बे थे और ऐसा लग रहा था जैसे ये काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति के भंडारण बैग में था। चीज। इस समय शून्य स्वर्ग और स्वर्ग की लड़ाई है और लड़ाई भयंकर है। उन बिखरे हुए खजानों की किसे परवाह है। ये चेन ने इधर उधर देखा और बड़ा चाकू निकाल लिया। तलवार की गुणवत्ता कम नहीं है और शून्य क्षेत्र में एकत्र की गई आध्यात्मिक कलाकृतियां निश्चित रूप से कमजोर नहीं हैं। वहां एक जैक प्लग दिखाई देता है जिसमें कोई वास्तविक पावर इनपुट नहीं है। एक शक्तिशाली शक्ति है जो हर चीज को विभाजित करती है और यह निश्चित रूप से एक अत्यधिक शक्तिशाली और अभिभूत करने वाली भावना है। एक सुखद आश्चर्य। ये चेन मुस्कुराए और तलवार को स्टोरेज बैग में रख दिया। हालांकि इस समय उसकी नज़र बड़े चाकू पर पड़ी और वह एक बड़ी हुई कील के आकार की स्पिरिट बीड से सजी हुई थी। ये चेन ने करीब से देखा और स्तब्ध रह गया क्योंकि आत्मा के मनके में अभी भी एक अर्ध बैंगनी अमृत था। भले ही यह आत्मा के मोती में सील कर दिया गया था, फिर भी उसे अमृत की एक छोटी सी गंध महसूस हुई। तियान जी दान अनजाने में कहा, ये चेन की सांसें अचानक तेज हो गईं क्योंकि उसने तिब्बती ड्रैगन मंडप में तियानजी दान को देखा और उसने उसे एक नज़र में पहचान लिया। एक पल के लिए उसे कुछ समझ में आने लगा। यानी काले बालों वाले बूढ़े ने तियानजीदान को दो हिस्सों में बांट दिया, जिसके आधे हिस्से को स्पिरिट मोतियों से सील कर इस चाकू में डाल दिया। जहां तक दूसरे आधे हिस्से की बात है, शायद केवल काले बालों वाला बूढ़ा आदमी ही जानता था, या ये काले बालों वाला बूढ़ा आदमी हो सकता था। शायद उसके साथियों को सुरक्षित निकाल लिया गया हो। जूचेन काले बालों वाले बूढ़े व्यक्ति की देखभाल की प्रशंसा करने से खुद को रोक नहीं सका। बात सिर्फ इतनी है कि उसने कभी नहीं सोचा था कि उसे फिर से घूरा जाएगा, यहाँ फंसाया जाएगा और खून बहाया जाएगा। खालीपन। तियानजी डैन का आधा हिस्सा यहाँ है। क्या जिस जेड बॉक्स का उन्होंने अपहरण किया है उसमें तियानजी डैन का आधा हिस्सा भी है?
फुसफुसाते हुए ये चेन मदद नहीं कर सका लेकिन शून्य को घूर रहा था। आकाश में ताकतवर आदमी अभी भी जेड बॉक्स के लिए खून से लड़ता है और खून बारिश की तरह बह रहा है और कभी कभी एक खाली क्षेत्र होता है। मज़बूत आदमी शून्य में गिर जाता है, दुखद दृश्य और तारांकन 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 तस्वीर ये चेन के चेहरे को फिर से पीला कर देती है। जल्दबाजी में तलवार उठाकर ये चेन लड़खड़ाते हुए पहाड़ की ओर चला गया। तियानजी डैन का आधा हिस्सा पाना ईश्वर की कृपा थी और दूसरे आधे हिस्से के लिए लड़ने की उसकी कोई महत्वाकांक्षा नहीं थी। उनके जाने से कई ताकतवर लोगों का ध्यान आकर्षित नहीं हुआ। मानसिक स्थिति तनावपूर्ण थी, उनकी आँखों में चींटियाँ थीं। उनका लक्ष्य तियान जी डैन था। भले ही ये चेन किसी खजाने से गर्भवती थी, फिर भी वे उसका अपहरण करने में बहुत आलसी थे। पहाड़ से भागने के बाद ये चेन ने जल्दी से तियानिक्सिंग श्राप को बाहर निकाला और उसे अपने शरीर से जोड़ लिया। उछाल, इसे खोजें। उनके जाने के तुरंत बाद पूरा पहाड़ एक शोर से हिल गया और दर्जनों पहाड़ तुरंत ढह गए। उसके बाद कई भेड़िए की आकृतियाँ उड़कर आईं, सभी भूरे चेहरे वाले। धिक्कार है, जेड बॉक्स में नौ दिन की बिजली क्यों है? एक बूढ़े तारांकन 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 ने उदासीनता से कहा। जेड बॉक्स बिल्कुल भी तियानजी डैन नहीं है। बुरी नज़र वाले किसी व्यक्ति को कुछ सुराग नज़र आ रहे थे। हम सब खेल चुके हैं और असली तियानजी डैन चला गया होगा। आधी रात में खेलने के बाद वहाँ कुछ भी नहीं था। ये ठीक है, तियानजी डैन को किसी का हाथ नहीं पता, अब उसे ढूंढना भूसे के ढेर में सुई ढूँढने जैसा है। यह एक अच्छी गणना है। अनेक बलवानों ने दांत पीस लिए। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि काले बालों वाला बूढ़ा व्यक्ति बीन चुरा लेगा और खंभे बदल देगा और तियानजी डैन को ले जाएगा, लेकिन उसने नौ दिन की विस्फोटक बिजली गिरा दी। डॉट डॉट, क्या तियानजी डैन का दूसरा भाग गायब है? रात को एक हॉल में ठंडी आवाज़ सुनाई दी। खुफिया जानकारी ने यही कहा है। तीन बुज़ुर्गों को पहाड़ों में लोगों ने फंसा लिया था और सभी देवता नष्ट हो गए थे और तियानजी दान का आधा हिस्सा जो उन्होंने पहुँचाया था को भी नहीं पता था कि वे कहाँ जा रहे थे। ब्राका, जांचें, मेरी जाँच करें, पूरे दाचू को खोजें और तियानजी डैन का आधा हिस्सा भी ढूंढ लें, मैं उन्हें अपने खूनी महल के अंत के बारे में बता दूँगा। डॉट, देर रात, ये चेन उसके घायल शरीर को एक गुफा में खींच ले गया। स्पिरिट तरल को तुरंत हटा दिया गया और हिंसक रूप से बाहर निकलने के बाद बंजर रिफाइनिंग बॉडी ने तुरंत काम किया, शरीर में टूटी हुई हड्डियों और मेरिडियन की मरम्मत की। ये कम करता है और ये दिन और रात है। अगले दिन देर रात हो गई और उसने हांफते हुए अपनी आँखें खोली। इस समय उसके शरीर पर घाव गायब हो गए थे, उसका पीला रंग गुलाबी हो गया था और उसकी आत्मा ताज़ा थी। थोड़ा कठोर शरीर मोड़ने के बाद उसने बड़ा चाकू निकाल लिया। यह नहीं कहा जा सकता कि उसने डाले गए स्पिरिट बीड को काटा, लेकिन कुचला नहीं। इस स्पिरिट बीड का उपयोग तियानजिदान के आधे हिस्से को सील करने के लिए किया गया था।
एक बार जब ये दब गया तो इसे ठीक होने में काफी समय लग गया। खो जाना चाहिए। गंदगी से दूर रहना वास्तव में भाग्यशाली है। ये चेन की आंखें चमक उठी। तियानजी डैन के आधे हिस्से को स्पिरिट मोतियों में बंद देखकर उसकी सांसें रुक गईं। तियानजी दान, यह असली तियानजी दान है। नीलामी में महान शक्तियों ने इसके लिए लड़ाई लड़ी और इसे 10 मिलियन डॉलर में भी बेचा गया। नीलामी के बाद मजबूत चौकड़ी ने उसके लिए फिर से लड़ाई लड़ी और कई मजबूत लोग उसकी वजह से मर गए। इस समय तियानजी डैन का आधा हिस्सा इसे अपने हाथ में पकड़ रहा था, जिससे ये चेन को एक अवास्तविक एहसास हो रहा था। तियानजी डैन का मूल्य जानने के लिए दाचू के भविष्य के पैटर्न को बदलने की संभावना है। हालांकि तियानजी डैन उनके हाथ में आधा ही है, लेकिन ये कई लोगों की किस्मत बदलने के लिए काफी है। मुझे कैसा लगता है कि मेरे पास मौजूद तियानजी डैन का आधा हिस्सा दाचू के भविष्य से जुड़ा है। ये चेन उसकी ठुड्डी को छूने के बाद धीरे से बुदबुदाया। ठीक है। इसी समय गुफा के बाहर से एक शोर आया, जिससे वह जल्दी से तियानजी डैन को इकट्ठा करने लगा और देखने के लिए छेद के पास गया। ये देखकर वह खुद को शेव करने से नहीं रोक सका। गुफा से दूर उसे हल्की सी एक सुंदर आकृति दिखाई दी, जो अपने बाएं कंधे को अपने दाहिने हाथ से ढक रही थी, जो लड़खड़ाकर दूर चली गई। वह आसानी से आहत नहीं होती थी और अपने रवैये से प्रभावित होती थी। वह महिला, ध्यान से देखो, क्या वह हेंग यूयजो की जी निंगशुन नहीं है?